Hey guys, welcome to the study with Mayank. मैं हूं आपका मयंक और आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं भारतीय अर्थव्यवस्था की पुस्तक जो कि Ramesh Singh जी के द्वारा लिखी हुई है। यहाँ पर आपका जो है नवीनतम संस्करण, जो आपका बारहवां संस्करण है अभी, तो ये लिया गया है। वैसे तो यह पुस्तक यूपीएससी की तैयारी के लिए संपूर्ण है, फिर भी एक शिक्षक होने के नाते मैंने विषय वस्तु की समझ को आसान बनाने के लिए कुछ अन्य तथ्यों को भी इसमें जोड़ दिया है। आप सभी अभ्यर्थियों को अर्थशास्त्र का अध्ययन करते समय यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण बातों का ध्यान भी रखना है। जैसे यह विषय जो है अपनी विषय वस्तु के मामले में स्टैटिक और डायनामिक दोनों प्रकार के गुणों को समेटे हुए है। यानी कि यहाँ पर इस विषय की कुछ कॉन्सेप्ट वगैरह, कुछ अवधारणाएं, कुछ सिद्धांत जो है स्थिर हैं, वहीं उन सिद्धांतों का प्रयोग करके जो आपके आंकड़े निकाले जाते हैं अर्थशास्त्र के, तो वो वहाँ पर आपके गत्यात्मक हैं। तो जब भी आप इसका अध्ययन करेंगे तो ये दोनों बातों का ध्यान में रखते हुए करेंगे। यानी आपकी जो पुस्तक है Ramesh Singh जी वाली, ये स्टैटिक पोर्शन को यहाँ पर आपको दर्शाएगी, क्योंकि यहाँ पर जो आंकड़े दिए हुए हैं वो पुराने हो चुके हैं। और ये आप ये बात तो जानते होंगे, चूंकि इकोनॉमी है, एक करंट का विषय है, तो आपको करंट अफेयर्स में इससे संबंधित जो भी आंकड़े आएंगे उनका भी अध्ययन साथ में करना पड़ेगा, तभी आपकी जो है यहाँ पर बुनियादी अवधारणा का जो है आपकी बहुत बहुत अच्छे से क्लियर हो पाएगी, आप बुनियादी अवधारणा को समझ पाएंगे और आप आर्थिक परिदृश्य की आपको जो है विस्तृत जानकारी यहाँ पर आपको मिल पाएगी। तो आप लोग जब भी अध्ययन करें, आपको मतलब ये दोनों को समाहित करके अध्ययन करना है और ये बात आपको विशेष रूप से ध्यान भी रखनी है। तो यहाँ पर आज हमारा जो है पहला चैप्टर है, यहाँ पर प्रस्तावना के बारे में देखेंगे कि चैप्टर क्या है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो, देखते हैं हमें क्या क्या डिस्कस करना है। देखिए, चैप्टर की स्टार्टिंग जो हुई है वो अर्थशास्त्र की परिभाषा से हुई है, यानी डेफिनेशन ऑफ ECONOMICS. यहाँ लिखा हुआ है अर्थशास्त्र मानव की आर्थिक गतिविधियों का अध्ययन करता है। अब यहाँ पर बताया गया कि मानव की कौन-कौन सी गतिविधियां आर्थिक होती हैं, यानी मानव की हर गतिविधि जिसमें मुद्रा सम्मिलित है आर्थिक गतिविधि है, और जहां मुद्रा का प्रवेश होता है वहां आर्थिक प्रयोजन भी होता है। यानी, यानी कि मान लीजिए जिस जगह मुद्रा आ गई है तो वहां कुछ प्रयोजन भी होगा, कुछ मोटिव भी होगा कि हमें पैसे का करना क्या है। और जो लाभ अर्जित करना होता है, यानी प्रयोजन लगभग लाभ अर्जित करना ही होता है, हर व्यक्ति यही चाहता है हमको लाभ मिले, इसलिए लोग पैसा कमाते हैं। ध्यान देने वाली बात यह है कि अर्थशास्त्र में जो आर्थिक गतिविधियां हैं, यहाँ पे मुद्रा की बात की गई है। अगर पहले के समय का आपने अगर अध्ययन किया है, पहले के समय में क्या आपने देखा होगा, वस्तु विनिमय प्रणाली चलती थी, यानी बाजार में एक प्रणाली चलती थी वस्तु विनिमय। वस्तु विनिमय का मतलब आप जानते होंगे बहुत अच्छे से, यानी जहां पर मुद्रा की जगह हम वस्तुओं का प्रयोग करते थे। यानी मान लीजिए किसी व्यक्ति को एक किलो चीनी चाहिए है, तो चीनी के बदले क्या करेगा वो, एक किलो आटा लेकर गया, उसके बदले में उसको, उसको जो है चीनी मिल गई। तो इसे वस्तु विनिमय बोलते हैं। वस्तु विनिमय में तमाम कठिनाइयाँ आती थी। कठिनाइयाँ ये आती थी, मान लीजिए उस समय किसी को आटे की आवश्यकता ना हो और आपको चीनी की आवश्यकता ना हो, आपको किसी और चीज़ की आवश्यकता हो, तो आपको वो बायर ढूंढना पड़ेगा। पूरे दिन आपको यही ढूंढना पड़ेगा कि भाई कोई हमारा आटा ले ले और उसके बदले में चीनी दे दे। यानी मान लीजिए चीनी बेचने वाला है और उसको ये लग रहा हो कि आज हमें इसके बदले में घी चाहिए या दूध चाहिए, तो वो इसी चक्कर में बैठा रहेगा। तो मुद्रा जब से आई है तो मुद्रा ने क्या किया है, जो बाजार की प्रणाली है, खरीद बिक्री जिसमें होती है, उस प्रक्रिया को और ज़्यादा आसान बना दिया है।
तो ध्यान देने वाली बात यह है, जो आपका मॉडर्न इकोनॉमी है, मॉडर्न इकोनॉमिक्स है, वहां पर वस्तु विनिमय प्रणाली को ऐड नहीं किया गया है। वहां पर केवल आपका वो प्रणाली जिसके जरिए आपका मुद्रा शामिल होती है, यहाँ पर मुद्रा का विनिमय होता है, यानी मुद्रा आती जाती है, तो वो आपकी आर्थिक गतिविधियों में शामिल की गई है। अब आपके माइंड में एक बात और उभर कर आई होगी कि भाई जो हम धार्मिक स्थलों पर हम चंदा चढ़ाते हैं, दान देते हैं, या फिर जो भीख मांगने वाले होते हैं उनको हम पैसे देते हैं, क्या वो भी आर्थिक गतिविधि है? हम तो अखबारों में ये पढ़ते हैं कि फलाने भिखारी पर दो करोड़ रुपए का फ्लैट है, ये है वो है। आप लोग ये भी अपने माइंड में आ रहा होगा आपके। तो ध्यान देने वाली बात ये, एक अपवाद है। यहाँ पर धार्मिक स्थलों पर की गई प्रार्थना के अतिरिक्त सभी आर्थिक गतिविधियां हैं। धार्मिक स्थलों पर आप जो प्रार्थना करते हैं और चंदा देते हैं, दान देते हैं, या फिर मंदिर के बाहर किसी व्यक्ति को पैसे आप बांटते हैं, तो ये चीज़ें आर्थिक गतिविधि में नहीं आती हैं। ये अर्थशास्त्र में इन चीज़ों को ऐड नहीं किया जाता है। अब अर्थशास्त्र की अगली परिभाषा है कि अर्थशास्त्र समाज द्वारा दुर्लभ संसाधनों के उपयोग से मूल्यवान उत्पादों के उत्पादन और उनके वितरण का अध्ययन करता है। जैसे कि आपने देखा है, जब से औद्योगिकरण हुआ है, यानी जब से औद्योगिकरण की प्रक्रिया स्टार्ट हुई है, तब से पृथ्वी पर मौजूद लगभग पृथ्वी के जितने भी संसाधन हैं उनका अधिकतम उपयोग करने की बात कही जा रही है। लगातार जो दुर्लभ संसाधन है वो बहुमूल्य हो गए हैं। तो यहाँ पर अर्थशास्त्र क्या है, समाज के द्वारा जो दुर्लभ संसाधन है इनका उपयोग हो रहा है और उनसे उत्पादन वगैरह जो उनके जरिए हो रहा है, उन सभी का अध्ययन ये करता है, उनके वितरण का भी अध्ययन यही करता है। तो ये अर्थशास्त्र की दूसरी परिभाषा है। एक अर्थशास्त्र की तीसरी परिभाषा भी है कि व्यक्ति, फर्म, सरकारें, अन्य संगठनों द्वारा किए गए चयनों के द्वारा समाज में संसाधनों का उपयोग कैसे तय होता है, अर्थशास्त्र इसका भी अध्ययन करता है। यानी अर्थशास्त्र वास्तव में ये देखता है कि एक कोई बहुमूल्य संसाधन है वो किसी व्यक्ति को, फर्म को या सरकार उसका कैसे लाभ उठा रही है, उसको कैसे प्रयोग कर रही हैं, कैसे उसे और ज़्यादा मीनिंगफुल बना रही हैं, कैसे उससे और ज़्यादा आय का सृजन कर रही हैं, तो वो सब चीज़ें भी यहाँ पर अर्थशास्त्र अध्ययन करता है। तो ये अर्थशास्त्र की तीन परिभाषाएं हो गई। तो तीन परिभाषाओं के जरिए जो अर्थशास्त्र का बेसिक कॉन्सेप्ट है वो आपके माइंड में क्लियर हो गया होगा। यहाँ पर अर्थशास्त्र के दो प्रकार बताए हैं, व्यष्टि और समष्टि, यानी माइक्रो और मैक्रो, दो प्रकार के अर्थशास्त्र के प्रकार बताए हैं। अब ये माइक्रो मैक्रो जो थे आपके पहले के समय में नहीं थे, यानी कि ये जो निकल कर आए हैं वो 1930 की महान मंदी, यानी अमेरिका में 1930 में आपको पता होगा जो महान मंदी का दौर स्टार्ट हुआ था, उसके उपरांत ये माइक्रो मैक्रो कॉन्सेप्ट का उदय हुआ है। उससे पहले तो इकोनॉमी को एक समग्र रूप में ही देखा जाता था। तो जब महान मंदी आई 1930 के उपरांत, तो अर्थशास्त्र यहाँ पर दो बड़ी शाखाओं में बट गया है। देखिए, अगर आप मेरे एक रेगुलर स्टूडेंट हैं और आप मुझे रेगुलर रूप से फॉलो कर रहे हैं तो आपने पाया होगा क्लास नाइन्थ की जो मैंने NCERT हिस्ट्री पढ़ाई थी तो वहाँ पर एक अमेरिका वाला चैप्टर था। तो वहाँ पर अमेरिका वाले चैप्टर में हमने आपने देखा था कि अमेरिका में महान मंदी आने के क्या कारण थे। पहली बात तो वहाँ पर यह थी, पूंजीवादी प्रणाली थी, बाजार प्रणाली थी, राज्य का हस्तक्षेप बहुत ज़्यादा कम था वहाँ पे, तो वहाँ पर उत्पादन अपने हिसाब से लोग कर रहे थे।
और लोगों को मन में ये लग रहा था कि एक प्रकार के उत्पाद जो है हम उपजाते जाएंगे तो हमें इसमें बहुत ज़्यादा लाभ मिलेगा। एक स्थिति ये क्रिएट हुई कि सभी ने वही एक प्रकार के उत्पाद जो है उन्हीं पर फोकस कर लिया। तो ऐसे क्या हुआ कि बहुत ज़्यादा उत्पाद का उत्पादन हो गया, एक ही उत्पाद का, अब उसके खरीदार मिल नहीं रहे थे। तो ऐसे में महान मंदी तो आना तय हुआ कि भाई महान मंदी तो ऐसे में आएगी आएगी। मान लीजिए सबने गेहूं ही उपजा लिया, अब गेहूं की खरीद करने वाली ही नहीं है। अब मान लीजिए गेहूं, हमें मान लीजिए एक, एक मोटा मोटा एक एग्जाम्पल मैं यहाँ पर दे रहा हूँ कि हमें एक ज़रूरत है समाज के लिए सौ टन गेहूँ की, सौ टन गेहूँ की हमें ज़रूरत है। अब यहाँ पर आपने उपजा दिया एक हज़ार टन, अब यहाँ पर ये अभी बाद बाकी नौ सौ टन गेहूँ कहाँ जाएगा? ऑब्वियसली बात है कीमतें गिर जाएंगी, खरीदने वाला कोई नहीं होगा। तो यही यहाँ पर हुआ है। अमेरिका के संदर्भ में अगर आप इतिहास उठाकर देखें तो अमेरिका में भी कुछ ऐसा हुआ। तब फिर वहां पर ये सोचने को मजबूर हुए तमाम लोग कि अब कुछ ऐसा किया जाए ताकि भविष्य में इस तरह की स्थिति क्रिएट ना हो, यानी कि हमें एक बताने वाला व्यक्ति हो कि हमें क्या उपजाना है, कितना उपजाना है, और ये नियंत्रित करने वाली यहाँ पर एक इकाई हो। तो ऐसे करके राज्य का हस्तक्षेप यानी कि एक देश का हस्तक्षेप अर्थव्यवस्था में कितना होना चाहिए, ये सब बातें यहाँ पर निकल कर आई हैं। यहाँ पर एक बहुत फेमस अर्थशास्त्री हुए हैं, बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध हैं, जिनका नाम है जॉन मेनार्ड कीन्स। इनको समष्टि अर्थशास्त्र का जनक भी कहा जाता है, यानी कि मैक्रो इकोनॉमिक्स का इनको जनक भी कहा जाता है। और जो आपकी जो मैक्रो इकोनॉमिक्स वाली शाखा है, इसका जन्म जो है कीन्स की पुस्तक आई थी the general theory of employment interest and money 1936 में आई थी। इसी से इसका जन्म माना जाता है, यानी इसी से जो हमें लगता है, इसी से लोग मानते हैं जो अर्थशास्त्री हैं कि इसी से आपका जो है समष्टि अर्थशास्त्र यानी मैक्रो इकोनॉमिक्स का जन्म हुआ है। अब सबसे पहले अपने माइंड में क्लियर कर लीजिए माइक्रो और मैक्रो होता क्या है। देखिए माइक्रो के संदर्भ में हम जहां पर एक व्यक्ति या एक परिवार का अध्ययन करते हैं, वहीं मैक्रो के संदर्भ में क्या होता है, हम संपूर्ण देश का अध्ययन करते हैं कि संपूर्ण देश की इकोनॉमी कैसे चल रही है, संपूर्ण देश की इकोनॉमी में रोजगार की स्थिति क्या है, यहाँ पर महंगाई कितनी है, महंगाई का संपूर्ण देश में क्या प्रभाव पड़ रहा है, राष्ट्रीय आय कितनी है। हम सब ये सब चीज़ें देश के फेवर में देखते हैं, पूरा देश के समग्र अध्ययन करके चलते हैं। वहीं माइक्रो में क्या है, हम किसी एक इकाई को लेकर चलते हैं। मान लीजिए इकाई वो परिवार भी हो सकती है, एक छोटी सी फर्म भी हो सकती है, एक छोटी सी कंपनी भी हो सकती है, एक इंडिविजुअल व्यक्ति भी हो सकता है कि भाई हम ये देखें कि भाई इस पर जो प्राइस बढ़ा है, प्राइस उसका असर क्या पड़ा है, क्या खपत में उसके असर पड़ा है। तो माइक्रो में हम ये छोटी छोटी बारीक बातें देखते हैं। वहीं मैक्रो में क्या है, हम संपूर्ण रूप में यानी हमारी अर्थव्यवस्था जो चल रही है उसका संपूर्ण रूप में क्या प्रभाव पड़ा है, अर्थशास्त्र अर्थव्यवस्था कैसे काम कर रही है, कैसे ये रोजगार सृजित कर रही है, कैसे यहाँ पर मंदी आ रही है, ये सब चीज़ें हम इसमें विस्तृत रूप में देखते हैं। तो आपके माइंड में माइक्रो और मैक्रो के बारे में बातें क्लियर हो गई होंगी। तो बताया गया है कि आर्थिक विश्लेषण में जहां माइक्रो का दृष्टिकोण नीचे से ऊपर, नीचे से ऊपर है, मैं यहाँ पर एक पिरामिड बनाता हूं छोटा सा। तो पिरामिड आप जब नीचे से ऊपर इस तरह से बनेगा तो आप क्या पाएंगे, नीचे की ओर इसका साइज जो है छोटा होता जा रहा है। तो यहाँ पर नीचे की ओर होने का, छोटा होने का मतलब क्या है कि यहाँ पर कोई एक इंडिविजुअल व्यक्ति या फर्म को इशारा किया गया है कि यानी कि यहाँ पर जो माइक्रो है वो निचले लेवल पर मौजूद एक व्यक्ति या परिवार का अध्ययन कर रहा है कि भाई मान लीजिए कीमतें बढ़ेंगी तो कीमतें बढ़ने का परिवार पर क्या असर पड़ेगा, परिवार के द्वारा जो उपभोग की जाने वाली सामग्री है उस पर क्या असर पड़ेगा, क्या इसमें कमी आएगी या बढ़ोतरी आएगी, ये सब अध्ययन करेगा।
तो वहीं आपका जो मैक्रो कॉन्सेप्ट है ये ऊपर से नीचे, ऊपर से नीचे का मतलब क्या है, ये समग्र रूप में करता है। ये समग्र रूप में देखेगा कि भाई हमारे यहाँ जो अर्थव्यवस्था लगातार जीडीपी हमारी बढ़ रही है, जीडीपी हमारी घट रही है, तो इसका रोजगार पर क्या असर पड़ेगा, आर्थिक समृद्धि दर पर क्या असर पड़ेगा, ये सब अध्ययन यहाँ पर इसमें किया जाएगा। यानी कि हम यहाँ पर एक आसान शब्दों में समझ सकते हैं कि माइक्रो का अध्ययन जो होता है आसान होता है। क्यों आसान होता है? क्योंकि आपको अगर मान लीजिए किसी एक फैमिली का, एक व्यक्ति का अध्ययन करना हो तो आप आसानी से कर लेंगे। वहीं आप अगर पूरे देश की अर्थव्यवस्था का अध्ययन करना हो और आप तो यहाँ पर आपको क्या विभिन्न सेक्टरों का अध्ययन करना पड़ेगा कि हर सेक्टर की ग्रोथ कितनी हुई, उन सभी के आंकड़ों को समाहित करना पड़ेगा, तभी तो आप बाद में एक फाइनल डिसीजन पे पहुंचेंगे। तो कहीं ना कहीं मैक्रो का अध्ययन जो है एक कॉम्प्लेक्स हो जाता है, वहीं माइक्रो का अध्ययन सिंपल रहता है। जहां माइक्रो सिद्धांत का उद्भव मूल्यों के निर्धारण से हुआ है, वहीं मैक्रो का प्रयोग सिद्धि अवलोकनों से हुआ है। यानी कि साफ साफ कहा गया है कि माइक्रो सिद्धांत में मूल्य निर्धारण यानी प्राइस जो है, प्राइस किस तरह से लोगों की जो जेब है उस पर असर डालता है, उसके परिवार के खपत पर असर डालता है, ये प्राइस को लेकर हुआ है। मैक्रो जो है प्रयोग सिद्धि, मैक्रो का मतलब क्या है कि एक विस्तृत लेवल पर हम देश की अर्थव्यवस्था को देख के चल रहे हैं और अर्थव्यवस्था कैसे कार्य कर रही है, अपने नागरिकों के लिए कल्याणकारी योजना बनाने में कैसे कार्य कर रही है, क्या अर्थव्यवस्था की जो हालत है वो देश के नागरिकों की नागरिकों की जो मूल अवस्था है या नागरिकों की जो भी अवस्था है उसको बदलने के लिए कारगर है या नहीं है, हम इस फेवर में इसका अध्ययन करते हैं। तो यहाँ पर वही लिखा हुआ है, वही मैक्रो का प्रयोग सिद्धि अवलोकनों से हुआ है। तो ये आपने व्यष्टि और समष्टि के बारे में अंतर आपने जान लिया है। अब यहाँ पर एक शब्द है अर्थमिति, जिसका नाम है, जिसको हम इकोनोमेट्रिक्स कहते हैं। देखिए, मैं आप लोगों से एक आग्रह और करना चाहूँगा, मैंने यहाँ पर जितने भी आपके ये नोट्स बनवाए हैं, ये वाले जितना भी आपके यहाँ स्लाइडें बनी हुई हैं, इन सभी में अंग्रेजी लिख दी है, क्योंकि अर्थशास्त्र हिंदी में नहीं पढ़ा जा सकता है। अर्थशास्त्र के बहुत सारे कॉन्सेप्ट आपको अंग्रेजी में भी याद रखने होंगे कि इनको क्या कहते हैं, क्योंकि करंट अफेयर्स में क्या होता है, शुद्ध हिंदी यानी जिसे हम प्योर हिंदी बोलते हैं वो कभी-कभी लिखी हुई नहीं मिलती है, तब आप कंफ्यूज होंगे सर ये क्या लिख दिया है। तो आप साथ के साथ ये भी अपने माइंड में चीज़ें रखें कि इसका अंग्रेजी रूप क्या है, अंग्रेजी में इसे क्या कहते हैं। तो जो अर्थमिति है यानी इकोनोमेट्रिक्स है, इस विधा में आर्थिक विश्लेषण में सांख्यिकी और गणितीय विधियों का उपयोग होता है। तो ये आपकी अर्थमिति है, ठीक है। अब बात करते हैं अर्थव्यवस्था है क्या, यानी कि अब what is economy, economy क्या है। अर्थव्यवस्था जो है, इकोनॉमी जो है, अर्थशास्त्र का क्रियाशील रूप है। यानी अर्थव्यवस्था का मतलब क्या है कि एक हम अगर एक देश का एग्जाम्पल ले लें तो देश भर में, देश के में एक साल के भीतर जो भी आर्थिक गतिविधियां हुई हैं, जो भी सृजन हुआ है, वस्तुओं का सृजन हुआ है, उससे जो वस्तुओं से हमें लाभ हुआ है या उससे हानि हुई है, तो वो सब हमारी इकोनॉमी के तहत आएगा, यानी क्रियाशील रूप हमें पता चलेगा। यानी कि हम एक साफ साफ ये कह सकते हैं कि आर्थिक गतिविधियों का एक रुका हुआ चित्र हम जो प्राप्त करते हैं वो हमारी अर्थव्यवस्था होती है। खास करके अर्थव्यवस्था को हम देखें तो ये इसे देशों के संदर्भ में देखें तो भारतीय अर्थव्यवस्था, जापानी अर्थव्यवस्था, अमेरिकन अर्थव्यवस्था इस तरह से। और वहीं इसके अलावा देशों के संदर्भ में देख सकते हैं, कंपनियों के संदर्भ में देख सकते हैं, परिवारों के, सबकी अपनी अर्थव्यवस्थाएं होती हैं। यानी परिवार भी अपनी एक अर्थव्यवस्था बना के चलता है कि भाई मान लीजिए एक व्यक्ति कमाने वाला है घर में और वो चालीस हज़ार रुपये महीने कमा रहा है, तो महीने पर वो कितना खर्च करेगा, कितना अपनी बीमारी बीमारी वगैरह के लिए बचा के रखेगा, फ्यूचर के लिए क्या क्या सेविंग करेगा, वो अपनी पूरी इकोनॉमी तैयार करता है। इकोनॉमी का पूरा मॉडल तैयार करता है कि कितना हमें घर में खर्च करना है, कितना हमें जो है बीमा वगैरह में डालना है, कितना हमें बीमारी के लिए बचा के रखना है, कितना हमें भविष्य में शादी ब्याह होंगे उसके लिए रखना है। तो आप एक अपना पूरा बना के चलते हैं। तो यहाँ पर वही बताया गया है कि अर्थव्यवस्था जो है, इकोनॉमी जो है, ये देश, कंपनी, परिवार, इन सभी की अर्थव्यवस्थाएं होती हैं वास्तव में। तो यहाँ पर हम ये भी देख पा रहे हैं। आगे बढ़ेंगे, यहाँ पर ये आपके अर्थव्यवस्थाओं के क्षेत्रक हैं और इनके प्रकार हैं, sectors and types of economies. Sector कौन कौन से होते हैं? वैसे तो हम ये क्लास नाइन्थ से पढ़ चुके हैं इनके सेक्टरों के बारे में, आपकी जियोग्राफी में भी सेक्टर के बारे में चर्चा हुई थी। तो सबसे पहला सेक्टर आपका जो आता है वो आता है प्राथमिक क्षेत्र, यानी जिसे हम प्राइमरी सेक्टर कहते हैं। प्राइमरी सेक्टर जो फोकस करता है मेनली वो आपके प्राकृतिक संसाधनों पर करता है, यानी प्राकृतिक संसाधनों के दोहन से जुड़ी हुई गतिविधियां इसमें आती हैं, जैसे उत्खनन का कार्य है, कृषि कार्य है, क्रूड ऑयल वगैरह निकालना है। तो ये सब चीज़ें आपकी जो है, यानी कि हम एक सिंपल शब्द में, एक लाइन में अगर हम कहें कि ज़मीन से जुड़े हुए जो भी कार्य हैं आपके, ज़मीन यानी आप जिस धरती पर रह रहे हैं उससे जुड़े हुए जो भी कार्य हैं आपके, वो सारे प्राथमिक सेक्टर में आएंगे। एक बहुत आसान शब्द है, यानी प्राकृतिक संसाधन भी मत बोलिए, आप बोल दीजिए ज़मीन से जुड़े हुए कार्य, ज़मीन से जुड़े हुए, यानी खेती भी आपकी ज़मीन से जुड़ी हुई है, आपका उत्खनन जो कर रहे हैं वो भी ज़मीन से जुड़ा हुआ है, कच्चा तेल निकालने वो भी ज़मीन से जुड़ा हुआ है। तो ये क्या है, प्राथमिक क्षेत्र में आ रहे हैं, यानी कि प्राइमरी सेक्टर में आ रहे हैं। अब यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि किसी भी देश की जीडीपी और जीवन यापन में अगर कृषि क्षेत्र का योगदान 50, कम से कम 50% है, तो इसे हम क्या कहेंगे, एग्रीकल्चरल इकोनॉमी इसे बोला जाएगा। यानी मान लीजिए किसी देश की, किसी देश में रहने वाले लोग जो हैं, लगभग 50% लोग जो हैं, यानी 50% लोग इकोनॉमी में कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। इसके अलावा लगभग उसकी जीडीपी में, किसी देश की जीडीपी में 50% आपका जो है एग्रीकल्चर सेक्टर से आ रहा है, तो ऐसी इकोनॉमी को हम एग्रीकल्चर इकोनॉमी हम कहेंगे। अब अगला क्षेत्र आ जाता है द्वितीय क्षेत्र, यानी सेकेंडरी सेक्टर। इसमें जो है प्राथमिक क्षेत्र के उत्पादों को प्रसंस्कृत किया जाता है। यानी हमने जो प्राथमिक क्षेत्र में उत्पाद निकाले थे, जैसे उत्खनन किया, जमीन से हमने अयस्क वगैरह निकाले, अब अयस्कों से हमने लोहा बना लिया, कोई और धातुएं बना ली, तो ये क्या हुआ, ये हमारा द्वितीय क्षेत्र में आ गई। यानी आपने जमीन से जो भी आपने अयस्क निकाले, सोने के अयस्क जो है, चांदी का अयस्क या लोह धातुएं निकाली, कुछ और भी निकाला आपने, और उन्हें को प्रसंस्कृत करके आपने उनसे विभिन्न उत्पाद बनाए, तो वो द्वितीय क्षेत्र में बनाए माने जाएंगे। जैसे आपने क्रूड ऑयल निकालते हैं, कच्चा तेल निकालते हैं, कच्चे तेल का निष्कर्षण करने के बाद क्या मिलता है आपको, कच्चा तेल को रिफाइन करते हैं, रिफाइन के बाद आपको पेट्रोलियम मिलता है, पेट्रोल मिलता है, डीजल मिलता है, मिट्टी का तेल मिलता है, अन्य प्रकार के और भी तेल मिलते हैं। जैसे आपने जो फ्यूल एरोप्लेन वगैरह में पड़ता है, उच्च क्वालिटी का फ्यूल फ्यूल होता है, वो भी वहाँ पर नहीं मिलता है। तो ये सब चीज़ें आप देखेंगे तो यहाँ पर ये सब चीज़ें जो है ये द्वितीय क्षेत्र में आपकी होती हैं, ये गतिविधियाँ द्वितीय क्षेत्र में होती हैं। तो इसका एक उप क्षेत्र भी है जिसका नाम है विनिर्माण उद्योग, यानी मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर जिसे हम बोलते हैं, जिसमें आपकी प्राथमिक क्षेत्र की जो भी वस्तुएं होती हैं उनका प्रयोग करके आप उत्पाद बनाते हैं, तो इसलिए हम इसे विनिर्माण उद्योग बोलते हैं, यानी मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर बोलते हैं।
तो इसके बारे में बताया गया है कि जब इस क्षेत्र की किसी देश की राष्ट्रीय आय एवं जीवन यापन में कम से कम आधे की हिस्सेदारी हो तो इसे हम औद्योगिक अर्थव्यवस्था कहा जाता है। यानी कहीं भी किसी भी क्षेत्र के में अगर यहाँ पर इसकी जो है 50 परसेंट की भागीदारी हो और कम से कम जीडीपी में भी 50 परसेंट इसका योगदान हो, तो यहाँ पर इसकी अर्थव्यवस्था को हम क्या कहेंगे, औद्योगिक अर्थव्यवस्था इसको हम कहेंगे। आपका थर्ड इसमें आ जाता है तृतीयक क्षेत्र है, टर्शियरी सेक्टर। सभी गतिविधियां जिनके अंतर्गत आपका सेवाओं का उत्पादन होता है, या शिक्षा हुआ, स्वास्थ्य हुआ, परिवहन, वो यहाँ पर आपके तृतीयक में आ जाएंगे। यानी कि हम यहाँ पर इनके जरिए हम सेवाओं का उत्पादन करते हैं और सेवाओं सेवाएं सेवाएं जो आपकी प्राथमिक सेक्टर को गति देती हैं, द्वितीयक सेक्टर को गति देती हैं, आपस में जोड़ती हैं। यानी खास करके सेवाओं का रोल यही होता है, प्राथमिक द्वितीयक को जोड़ना और उनको गति प्रदान करना सेवा सेक्टर का। तो इन सेक्टरों में आपका शिक्षा आ जाती है, स्वास्थ्य, परिवहन, ट्रांसपोर्टेशन, खास करके ट्रांसपोर्टेशन का तो प्राथमिक सेक्टर में भी महत्व है, द्वितीय सेक्टर में भी महत्व है। तो यहाँ पर ये गतिविधियां इसमें आ जाती हैं। अगर हम इसकी बात करें तृतीयक क्षेत्र की, तो जब इस क्षेत्र का किसी देश की राष्ट्रीय आय में और लोगों के जीवन यापन में कम से कम आधे का योगदान हो जाता है तो उसे हम सेवा अर्थव्यवस्था यहाँ पर कहा जाता है। यानी कि सर्विस इकोनॉमी जिसे हम बोलते हैं, सेवा सेक्टर जिसे हम बोलते हैं, तो सर्विस इकोनॉमी से कहा जाता है। एक आपका चतुष्क क्षेत्र या फिर इसे ज्ञान क्षेत्र भी कहा जाता है, क्वाटरनरी सेक्टर, इसके बारे में बताया गया है। क्वाटरनरी सेक्टर का जन्म जो हुआ है खास करके आपके तृतीयक सेक्टर से ही हुआ है। तृतीयक सेक्टर में ही आप उच्च लेवल के जो लोग होते हैं, उच्च लेवल के जो क्रियाकलाप होते हैं, तो उन्हीं से इसका जन्म हुआ है। खास करके आप देखेंगे यहाँ पर हम ये जो आपका सेक्टर है, ये आपका सेक्टर मानव संसाधन की जो गुणवत्ता है, यानी ह्यूमन रिसोर्स कितना पढ़ा लिखा है, कैसे कार्य कर रहा है, तो इनकी गुणवत्ता पर ये डिपेंड करता है। यानी खास करके हम इसे कह सकते हैं ये ज्ञान क्षेत्र है, यानी कि ये नॉलेज का एक क्षेत्र हम इसे बोल सकते हैं, नॉलेज सेक्टर के रूप में देख सकते हैं। यानी शिक्षा, खोज, अनुसंधान, ये सब जो है ये गतिविधियां इसी में आ जाती हैं। यानी कि अगर हम साफ साफ कहें, जो तृतीयक क्षेत्र की जो गतिविधियां, तृतीयक क्षेत्र को और ज़्यादा गति प्रदान करने के लिए जो गतिविधियां की जाती हैं, यानी एजुकेशन पर बहुत ज़्यादा बल दिया जाता है, अच्छी एजुकेशन पर, एजुकेशन में नए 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 प्रयोग किए जाते हैं, लगातार रिसर्च वगैरह होती है, इन्वेंशन वगैरह होते हैं, तो वो सब यहाँ पर गतिविधियाँ जो होती हैं वो आपके क्वाटरनरी सेक्टर में आ जाती हैं। तो आपने चतुष्क क्षेत्र भी यहाँ पर देख लिया है। अगला क्षेत्र यहाँ पर बताया गया है, ये आपका जो है पंचक क्षेत्र है, यानी पांचवा क्षेत्र है। इसे क्यूनरी सेक्टर कहते हैं। यानी किसी अर्थव्यवस्था में जो टॉप लेवल पर निर्णय लेने वाली गतिविधियां होती हैं, यानी अर्थव्यवस्था में मौजूद टॉप लेवल पर आपने देखा होगा सीईओ यानी चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बोलते हैं आप, या फिर आप देखते हैं ब्यूरोक्रेट्स वगैरह होते हैं जो कि हाई लेवल पर बैठे होते हैं, टॉप लेवल पर बैठे डिसीजन लेते हैं कि हमें क्या करना है क्या नहीं करना है। यानी मान लीजिए एक फैक्ट्री के संदर्भ में, एक इकोनॉमी के संदर्भ में कुछ टॉप लेवल पर बैठे हुए लोग होते हैं, तो उन्हें पंचक क्षेत्र से जुड़ी हुई गतिविधियां कहते हैं। इनके अंतर्गत सरकारों और निजी क्षेत्र के उच्च नीति निर्णायक लोग यहाँ पर इसमें पंचक क्षेत्र में रखे जाते हैं।
अगली हेडिंग आपकी जो है ये है वृद्धि के चरण, यानी स्टेजेस ऑफ ग्रोथ। देखिए अमूमन ये माना जाता है, ये एक मतलब एक सिद्धांत रहा है कि जो अर्थव्यवस्थाएं हैं उनका विकास एक क्रमिक चरण में होता है। यानी मान लीजिए पहले अर्थव्यवस्थाएं प्राइमरी सेक्टर का जो है प्राइमरी सेक्टर पे फोकस करती हैं और प्राइमरी के बाद फिर सेकेंडरी पे पहुंचती हैं और ऐसे करके फिर टर्शियरी पे पहुंचती हैं, तृतीयक पे पहुंचती हैं। ये ऐसा करके विश्वास है कुछ लोगों का। ये लोगों का मानना यही है कि अर्थव्यवस्थाएं क्रम में आगे बढ़ती हैं, यानी पहले प्राथमिक सेक्टर से स्टार्ट करती हैं अपनी, फिर द्वितीयक सेक्टर पे बल देती हैं, फिर तीसरे में पहुंचती हैं। इस तरह की बात यहाँ पर कही गई है। तो ये जो सिद्धांत था 1960 में डब्ल्यू डब्ल्यू रोस्तोव करके एक व्यक्ति हुए हैं, इनके द्वारा ये यहाँ पर सिद्धांत दिया गया है। तो यहाँ पर इन्हें इन्होंने यही बताया है कि अर्थव्यवस्थाएं अपने कृषि, उद्योग एवं शिक्षा सेवा क्षेत्रों के निष्पादन द्वारा वृद्धि के पांच एक रेखीय चरणों का अनुसरण करती हैं। अब देखिए इन्होंने ये बात तो कही है कि भाई अर्थव्यवस्थाएं पांच रेखा पांच रेखी एक चरण है, इसका फॉलो करती हैं। पहले नंबर पर कृषि आएगा, कृषि से जुड़े हुए उत्पाद होंगे, तो ऐसे करके इन्होंने पांच सेक्टर बनाए कि ऐसे करके लास्ट में ये पहुंच पाती हैं। इन्होंने ये ऐसे करके यहाँ पर बताया है। लेकिन इनके सिद्धांत के तमाम अपवाद भी हैं। आपके सामने दक्षिण एशिया के तमाम ऐसे देश हैं जहां पर, यानी कि खास करके जो विकासशील देश हैं, वहां पर क्या आपने ये देखा है कि प्राइमरी सेक्टर के बाद डायरेक्ट टर्सरी सेक्टर का रोल बढ़ गया है। हमारे यहाँ मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर इतना डेवलप नहीं हो पाया जितना टर्सरी का रोल बढ़ गया है। अगर हम भारत की इकोनॉमी की बात करें तो भारत की इकोनॉमी में आप देखेंगे 1990 के दशक में आपका तृतीयक सेक्टर सबसे बड़ा सेक्टर बन गया है, यानी पचास परसेंट का योगदान करने वाला सेक्टर ये बन गया है। तृतीयक सेक्टर का योगदान पचास परसेंट का उन्नीस सौ नब्बे के दशक में हमारे यहाँ हो गया है। इतना हमारे यहाँ द्वितीयक सेक्टर का योगदान नहीं हो पाया है। तो ये सिद्धांत अपवाद हो गया, यानी एक सिद्धांत इन्होंने अपना सिद्धांत तो निकाला, हर अर्थशास्त्री अपना कुछ ना कुछ सिद्धांत देता है, लेकिन ये अर्थशा ये, ये इनका जो सिद्धांत था भारत के संदर्भ में या दक्षिण एशिया के अन्य देश हैं जैसे इंडोनेशिया वगैरह हुआ है, फिलीपींस वगैरह, थाईलैंड वगैरह, वियतनाम वगैरह, तो यहाँ पर हमने देखा है कि यहाँ पर ये अर्थव्यवस्थाएं कृषक अर्थव्यवस्था के बाद सीधी सेवा अर्थव्यवस्था में पहुंच गई हैं। तो ये सिद्धांत यहाँ पर गलत साबित हुआ, अपवाद साबित हुआ। तो ये इन्होंने अपने वृद्धि के चरण बताए हैं जो कि आपके सामने मैंने दिया है यहाँ पर। आगे बढ़ते हैं, अगली हेडिंग आपकी जो है आर्थिक प्रणालियां यानी इकोनॉमिक सिस्टम। हम देखेंगे कि आर्थिक प्रणालियां किस तरह से कार्य करती हैं। आप सभी ये बात तो हम लोग जानते हैं कि मानव जीवन उपभोग पर निर्भर करता है, कंजम्पशन पर निर्भर करता है, यानी हम सभी की कुछ ना कुछ आवश्यकताएं हैं जिनमें बुनियादी आवश्यकताएं हमारी रोटी, कपड़ा और मकान की होती हैं। ये बात आप सब लोग जानते होंगे, पढ़ी भी होगी, मूवी भी देखी होगी आपने कि हमारी कुछ बुनियादी आवश्यकताएं होती हैं। यानी मानव जीवन वास्तव में कुछ उपभोग पर निर्भर करता है, यानी कि कुछ चीज़ें हैं जैसी आपकी वस्तुएं हैं, सेवाएं हैं, इनका इस्तेमाल करते हैं। तो ऐसे करके बताया गया है, यानी हमें जीवित रहने के लिए, अपनी उत्तरजीविता के लिए आवश्यक वस्तुएं हमें चाहिए होती हैं, जैसे आहार, जल, आवास, कपड़े। यानी कि एक सिंपल लाइन है जो आप बचपन से बोलते आ रहे हैं कि रोटी, कपड़ा और मकान। यानी हमें जीवित रहने के लिए, हमारी उत्तरजीविता के लिए जो बुनियादी हमारी चीज़ें हैं यही हैं, रोटी, कपड़ा और मकान।
अब रोटी कपड़ा और मकान की तो बात हमने कर ली कि हमें चाहिए, लेकिन ये आएगा कहाँ से, इसे कौन प्रोवाइड करवाएगा, कौन इसका तैयार करेगा, कैसे हम तक पहुंचेगा। यानी मान लीजिए ये तो सबको पता है कि रोटी कपड़ा और मकान हमारी ज़रूरतें हैं। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात ये आएगी कि भाई रोटी के लिए गेहूं कौन उपजाएगा, भाई गेहूं भी तो चाहिए। अब आप सब लोग, जैसे आज के समय में मैं लगातार अपने स्टूडेंट वगैरह को, अपने नियर बाई जो लोग हैं उनके माइंड में ये बात कहता हूँ, उनसे भी कहता हूँ, लोग कहते नहीं है कि खेती तो बेकार चीज़ है, खेती करनी नहीं चाहिए, नौकरी कर लेते हैं। तो मैं यही बात बार बार उनसे कहता हूँ कि सब लोग नौकरी करने लग जाएंगे तो ये खाने के लिए अनाज कहाँ से, मंगल ग्रह से आएगा, बताइए। तो यहाँ पर वही सब चीज़ें हैं। जब भी हम इकोनॉमिक सिस्टम की बात करते हैं तो हमें इन सब पर फोकस करना पड़ता है कि जो लोग ये उपभोग कर रहे हैं, यानी रोटी भी खा रहे हैं, ये कहाँ से आएगी, इसके लिए जो गेहूं चाहिए वो कहाँ से आएगा, और गेहूं जो उपजाएगा वो आप लोगों तक कैसे पहुंचेगा, ये सब चीज़ें यहाँ पर इसमें फोकस में लाई जाती हैं। यानी कि यहाँ पर आर्थिक प्रणालियों में हम ये देखते हैं कि चीज़ों का सृजन कैसे होगा और लोगों का वितरण कैसे हुआ। इसमें ये दो प्रमुख चुनौतियाँ यहाँ पर रहती हैं कि चीज़ें कौन सृजन करेगा और वितरण कैसे हुआ, लोगों तक पहुँचेंगी कैसे। तो यहाँ पर इनका जवाब देने के लिए यहाँ पर प्रणालियाँ बताई गई हैं। जैसे आपकी एक बाजार अर्थव्यवस्था प्रणाली है इन आर्थिक प्रणालियों में कि भाई यहाँ पर कैसे आप बाजार अर्थव्यवस्था काम करती है वो आप यहाँ पर आप देखेंगे। देखिए बाजार अर्थव्यवस्था जो है यहाँ ये जो है परंपरागत आर्थिक व्यवस्था से निकली हुई है बाजार अर्थव्यवस्था। वैसे इसका उद्भव जो है स्कॉटलैंड के एक दार्शनिक हैं जिनका नाम है एडम स्मिथ। इनकी पुस्तक है an inquiry into the nature and causes of the wealth of the nations. इससे बाजार अर्थव्यवस्था का यानी मार्केट इकोनॉमी का उद्भव माना जाता है। यहाँ पर ये पुस्तक इन्होंने लिखी थी 1776 में, 1776 में इन्होंने ये पुस्तक लिखी थी, इससे इसका उद्भव माना जाता है। यहाँ पर इस पुस्तक में यानी एडम स्मिथ ने इस पुस्तक में कुछ विचार सुझाए थे और बताया था कि कैसे जो बाजार प्रणाली है काम करती है, ये बताया था यहाँ पर। तो यहाँ इन्होंने कहा है कि लोग या उपक्रम अपने निजी स्वार्थ के लिए विभिन्न आर्थिक गतिविधियां करते हैं। देखिए ये बात बिल्कुल सही है कि लोग हैं, यानी कि आप समाज में आप जीवित हुए हो, आपको जन्म मिला है तो कुछ ना कुछ कर्म तो करोगे ही। कर्म ही यानी कर्म जीवन का, जीवन में कर्म तो करना ही पड़ेगा, कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा। ऐसा थोड़ी ना है कि आप बैठे बैठे खा लो। तो यहाँ पर क्या है कि बाजार प्रणाली में ही होता है कि लोग या कोई उपक्रम है, कोई फैक्ट्री वगैरह है, अपना इनका निजी स्वार्थ होता है और ऐसे करके ये इस निजी स्वार्थ की पूर्ति करने के लिए विभिन्न आर्थिक गतिविधियां करते हैं, ठीक है, जिससे समाज का उपयोग और उपभोग टिका रहता है। चीज़ों के उपयोग पर समाज टिका है और ये अपनी निज स्वार्थ के लिए वो चीज़ें बनाते हैं। दूसरी बात यहाँ बताई इन्होंने, व्यक्तियों एवं उपक्रमों के स्वार्थी प्रेरणादायक कार्य को इन्होंने अदृश्य हाथ कहा है, यानी इनविजिबल हैंड। देखिए इनविजिबल हैंड वाला कॉन्सेप्ट जो है एडम स्मिथ का दिया हुआ है, ये कॉन्सेप्ट कई बार आएगा। आप पूरी जो किताब पढ़ेंगे, पूरा किताब मैं पूरा करवाऊंगा तो वहां पर इनविजिबल हैंड कई बार पढ़ने को मिलेगा कि अदृश्य हाथ क्या है। तो मैं ये बार बार वहां पर रिपीट नहीं करूंगा, ये बात ध्यान रखना, मैं ये बार बार रिपीट नहीं करूंगा किसने दिया था, किसने अदृश्य हाथ की बात कही थी। यहाँ पर आप अच्छे से समझ लीजिए।
तो इनका मानना यह है, एडम स्मिथ ने ये बात कही है कि व्यक्तियों और उपक्रमों की जो स्वार्थी प्रेरणादायक कारक है ये अदृश्य हाथ है। यानी कि यहाँ पर ये उत्पादनकारी जो परिसंपत्तियाँ होती हैं वो ये तय करती हैं कि कौन और क्यों यहाँ पे धन लगाएगा। यहाँ पर सबसे पहला इंपॉर्टेंट रोल निकल कर आता है कि कौन धन लगाएगा, क्यों धन लगाएगा। तो यहाँ पर इसे अदृश्य हाथ माना गया है मार्केट इकोनॉमी के संदर्भ में कि भाई सबसे इंपॉर्टेंट बात यह आ जाती है कि हम कौन धन लगाएगा, यानी हमें मान लीजिए किसी चीज़ का उत्पादन करना है तो उसके लिए कौन आगे आएगा, कौन उत्पादन करेगा और हम क्यों करेंगे, भाई हमारा भी तो कुछ उद्देश्य हो। तो यहाँ पर वही उद्देश्य जो है यहाँ पर निजी स्वार्थ बोला गया है। तो इसलिए इन्होंने इस, इन चीज़ों को यहाँ पे अदृश्य हाथ की संज्ञा दी है, इनविजिबल हैंड की संज्ञा दी है। आगे बढ़ते हैं, उच्च स्तरीय समृद्धि के लिए श्रम विभाजन आवश्यक है। यानी इन्होंने लगातार ये बात मानी है कि अगर हमें उच्च स्तरीय समृद्धि प्राप्त करनी है तो श्रम विभाजन करना होगा। श्रम विभाजन का मतलब क्या होता है कि आप जिस काम को कर रहे हैं उसमें आप परफेक्ट हो, निपुण हो, समझ रहे हैं आप। नहीं, श्रम विभाजन तभी हो सकता है जब हर सेक्टर के, यानी कि पहले आपने देखा होगा जो परंपरागत हमारा उत्पादन होता था तो परंपरागत उत्पादन में सारे कार्य जो होते थे एक ही छत के नीचे होते थे। परंपरागत उत्पादन में हमने ये देखते थे कि सारे जो कार्य होते थे उत्पादन के वो एक ही छत के नीचे होते थे, यानी एक ही व्यक्ति जो है, मान लीजिए हम एक कुम्हार की बात कर ले रहे हैं तो कुम्हार क्या है, वही मिट्टी लेकर आ रहा है, वही मिट्टी को यहाँ पर मिट्टी से बर्तन बना रहा है, उनको पका भी रहा है, उन पर जो है पेंटिंग भी कर रहा है और उनको बाजार में बेच भी रहा है। लेकिन वर्तमान प्रक्रिया में अगर आप देखें, वर्तमान जो औद्योगिकरण की प्रक्रिया में हमें देखने को मिला है कि श्रम विभाजन हुआ है, हर स्तर पर लोग बट गए हैं। यानी कि मिट्टी लाने वाला कोई और है, मिट्टी को जो है गीला करके उसको बर्तन बनाने वाला कोई और है, उस पर पेंटिंग करने वाला कोई और है। लेकिन यहाँ पर ये जो है इन सबके जब कार्य बटे हैं तो यहाँ पर उनमें गुणवत्ता में सुधार आया है, लोगों की जो उत्पादन का गुणवत्ता है उसमें सुधार आया है, लोगों ने अब उसी काम को और बेहतरी से किया है। तो ऐसे करके हम यहाँ पर उच्च स्तरीय समृद्धि हमें देखने को मिलेगी। तो इन्होंने उच्च स्तरीय समृद्धि के लिए श्रम विभाजन बहुत आवश्यक माना है कि हमें गुणवत्तापूर्ण सामान अगर यहाँ पर निकालना है, गुणवत्तापूर्ण सामान हमें उत्पादन करना है तो श्रम विभाजन यहाँ पर होना ही चाहिए। इसके अलावा यहाँ पर कहा है अदृश्य हाथ के लिए परिचालन के लिए उचित वातावरण हो, यानी जो इनविजिबल हैंड है कि कौन धन लगाएगा और क्यों धन लगाएगा और ये कैसे उत्पादन करेगा, इन सब के लिए यहाँ पर एक उचित वातावरण हो। ऐसा ना हो कि लोग पहले से किसी को रोक दें कि आप बाजार में आप नहीं उतरेंगे, आप बाजार में अपना सामान नहीं बेचेंगे, तो ऑब्वियस सी बात है ये अदृश्य हाथ यहाँ पे काम कर ही नहीं पाएंगे। तो इनके लिए एक यहाँ पर खुला वातावरण हो जहाँ पर ये अपना जो है काम कर सकें, अपनी वस्तुओं को बेच सकें और नई वस्तुओं को बना सकें। आर्थिक व्यवस्था का नियमन बाजार में विद्यमान प्रतिस्पर्धा करती है, यानी कि ये मार्केट इकोनॉमी की सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर यही है कि यहाँ पर जो इनकी आर्थिक व्यवस्था होती है उसका यहाँ पर जो भी नियमन करेगा, रेगुलेशन जो भी होता है वो बाजार के थ्रू होता है। यानी बाजार तय करता है कि कीमत क्या होगी इसकी, यानी कोई भी वस्तु है उसकी कीमत राज्य तय नहीं करता है, राज्य से अभिप्राय देश में मौजूद जो सरकारें हैं वो तय नहीं करती हैं, यहाँ पे बाजार तय करता है कि वास्तव में वो कीमत उस किसी वस्तु की क्या होगी।
सरकार की तरफ से यहाँ पर लेसेज फेयर नीति अपनाई जाती है। लेसेज फेयर का नाम ध्यान रखना, बहुत बार पूछा गया है लेसेज फेयर होता क्या है। लेसेज फेयर जो शब्द है एक फ्रांसीसी शब्द है, इसका मतलब होता है अकेला छोड़ देना, यानी कि हम कह सकते हैं अहस्तक्षेप की नीति, नॉन इंटरफेरेंस की नीति जो होती है, अहस्तक्षेप की नीति जो होती है उसको लेसेज फेयर कहा जाता है। यानी बाजार प्रणाली ये कहती है कि यहाँ पर सरकार का कोई हस्तक्षेप नहीं होना चाहिए, हम जो करना चाह रहे हैं, जैसा करना चाह रहे हैं, जैसा उत्पादन करना चाह रहे हैं, उस पर जितनी कीमत हम लेना चाह रहे हैं वो हम लेके रहेंगे। राज्य यहाँ पर बार बार हमें डिस्टर्ब नहीं करेगा, इंटरफियर नहीं करेगा। और यहाँ पर अब राज्य का रोल तो उन्होंने नगण्य कर दिया। अब यहाँ पर निकल कर आया कि करों की अनुपस्थिति हो, यानी बाजार प्रणाली में सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है, कर जो है ना के बराबर, या फिर हो भी तो बहुत ना के बराबर हो, यानी कर इतना ज़्यादा भारी ना हो कि यहाँ पर जो निर्माता है या विक्रेता है इनको दिक्कत हो, ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर दो तीन की पॉइंट्स आपने देखे हैं। एक तो ओपन मार्केट हो, दूसरी बात सरकार यहाँ पर अनुपस्थित हो, सरकार यहाँ पर इंटरफियर ना करे, या आपकी इसकी जो है मार्केट प्रणाली है इसकी खास बात यही है, और कर अनुपस्थित हों और या फिर न्यून कर लगाए जाएँ। तो यानी यहाँ पर एडम स्मिथ ने इस सिस्टम को द नेचुरल लिबर्टी का नाम दिया है, the system of natural liberty का नाम दिया है, यानी प्राकृतिक स्वच्छंदता की प्रणाली का नाम दिया है कि ये जो सिस्टम है प्राकृतिक रूप से स्वच्छंद है, ऐसा इन्होंने इसको नाम दिया है मार्केट प्रणाली को। मार्केट प्रणाली ने ही यहाँ पर कुछ चीज़ों का और भी उदय किया है, यानी मार्केट प्रणाली का विचार जैसे जैसे आगे बढ़ा है और औद्योगिकरण हुआ है, उसके बाद यहाँ पर देखेंगे स्मिथ के विचारों से दो प्रकार की आर्थिक व्यवस्थाओं का जन्म भी हुआ है। इसमें एक तो है पूंजीवाद और दूसरा है मुक्त बाजार, यानी कैपिटलिज्म और मुक्त बाजार वाली जो संकल्पना है यहाँ पर आप देखेंगे फ्री मार्केट इकोनॉमी वाली, वो इसी से जन्म हुआ है। यानी कि आपकी मार्केट इकोनॉमी से ही इन दो संकल्पनाओं का, यानी कैपिटलिज्म का और फ्री इकोनॉमी वाली जो संकल्पना है, इसका जन्म हुआ है। अब पूंजीवाद क्या होता है, मुक्त बाजार क्या होता है, ये भी हम देखेंगे। पूंजीवादी का ध्यान जो होता है वो संपदा और उत्पादनकारी परिसंपत्तियों के स्वामित्व पर होता है। वहीं मुक्त बाजार का ध्यान जो होता है वो संपदा के विनिमय पर होता है, यानी एक्सचेंज पर होता है। यानी कहने का मतलब क्या है कि पूंजीवादी जो लोग होते हैं या पूंजीवादी जो भी उत्पादन करता होते हैं वो लगातार यही सोचते हैं कि हमारी संपत्ति लगातार बढ़ती जाए, यानी हमारे हाथ में पूरी बाजार की पहुंच हमारे हाथ में ही आ जाए, यानी बाजार में जो भी गतिविधियां हो रही हैं उन पर हम हम अच्छी तरह से नियंत्रण जमा लें, यानी हमारा ही अधिकार हो केवल। और ऐसे इसी उद्देश्य को लेकर वो क्या करते रहते हैं, अपनी संपत्तियों को बढ़ाते जाते हैं। मुक्त बाजार में ऐसा नहीं होता है। मुक्त बाजार में क्या होता है, छोटे छोटे यहाँ उत्पादन करता है, यानी उत्पादन करता लगातार जो परंपरागत हस्तशिल्प वाले उत्पादन करता होते हैं, तो उनका उद्देश्य केवल यही है कि हमारा उत्पाद मार्केट में बिक जाए और उत्पाद बिकने के बाद जो हमें कीमत मिले उससे हमारी ज़रूरत का जो सामान है वो हम खरीद पाएँ और हमें जो नया उत्पाद बनाना है उससे उससे जुड़ा हुआ जो सामान है वो खरीद पाएँ। यहाँ पर इनका उद्देश्य ये नहीं है कि हमारे हाथ में बहुत ज़्यादा पैसा आ जाएगा, हम उस पैसे से लेकर एक साम्राज्य खड़ा करेंगे, इस तरह की सोच इनकी नहीं होती है। जबकि पूंजीवाद वालों की सोच यही होती है कि लगातार हमारे हाथ में पैसा आएगा, लगातार हम ग्रो करते जाएंगे तो हम पूरे का पूरा मार्केट क्या पूरा पूरा देश की इकोनॉमी पर कब्जा जमा लेंगे। ये यहाँ पे पूंजीवादियों की सोच यही होती है।
पूंजीवाद में सरकार की उपस्थिति हो सकती है, लेकिन निजी उत्पादकों को एकाधिकार प्राप्त है। यानी कि यहाँ पर मानते हैं सरकार तो हो सकती है, लेकिन जो भी उत्पादक हैं उनको अधिकार दिया हुआ है मार्केट में कि केवल उत्पादन वही करेंगे, कोई नया यहाँ पर नहीं आएगा, इस तरह के अधिकार दे रखे हैं, मोनोपोली उनकी चल रही है। यहाँ पर हम देखते हैं इस तरह की जो व्यवस्थाएं हैं या आपकी प्राचीन व्यवस्थाएं हम कह सकते हैं, तो यहाँ पर सरकारें नहीं होती हैं, यहाँ पर बाजार की शक्तियां ही जो होती हैं यही नियमन करती हैं, यही रेगुलेशन करती हैं कि कोई चीज़ कितना दाम पर बिकेगी, कितने मूल्य इसका लगाया जाएगा, कौन कितने मूल्य पर इसे खरीदेगा, ये लोग यही तय करते हैं, ये कोई बाहरी व्यक्ति तैयार नहीं करता है। इसमें आयकर को न्यून रखा जाता है या कोई आयकर नहीं लगाया जाता है। यानी कि यहाँ पर हम देख सकते हैं पूंजीवादी में आयकर लगाया भी जा सकता है, वो भी बहुत कम, या फिर आयकर नहीं भी लगाया जा सकता है। जबकि यहाँ पर आयकर तो लगाया जाता है इस वाली प्रणाली में, लेकिन उत्पादनकर्ताओं को प्रोत्साहित करने के लिए जो है इनकी दरें निम्न रखी जाती हैं। जैसे आपने मिडाइवल अगर हिस्ट्री पढ़ी हो तो वो आपने देखा होगा वहाँ पर आयकर वगैरह लगाया जाता था, इनसे जो है कर वसूला जाता था, लेकिन कर की जो राशि होती थी बहुत ज़्यादा नहीं होती थी, कर की राशि न्यून रखी जाती थी। जबकि इसमें क्या है, आयकर हो भी सकता है या फिर नहीं भी। बात करें पूंजीवादी वाली प्रणाली, देखिए आधुनिक औद्योगिकरण वाले युग में पूंजीवादी प्रणाली जो है ये बहुत ज़्यादा पनपी है। औद्योगिकरण के परिणाम स्वरूप ये वाली प्रणाली जो है इसने अपने पांव पसारे हैं। तो ये सबसे पहले इस प्रणाली का प्रयोग कहाँ से हुआ है? विश्व में पहली बार यूएसए में हुआ है और वहां पर 1777 से लेकर उन्नीस सौ उनतीस की महान आर्थिक महामंदी तक ये वहां पर रही है। यहीं से निकलकर ये यूरोप के तमाम देशों में पहुंची है, यहीं से ये निकलकर यूरोप के तमाम तमाम देशों में पहुंची है। और जब उन्नीस सौ उनतीस की महामंदी का दौर आया है तब यहाँ पर ऐसी जरूरत महसूस की जाने लगी है कि अब राज्य का हस्तक्षेप होना चाहिए ताकि ये पूंजीपति लोग हैं, पूंजीवादी लोग हैं, ये मैनिपुलेट ना कर पाए, मार्केट को अपने हिसाब से घुमा ना पाए, मोड़ ना पाए। तो ऐसे करके आप देखेंगे कि यहाँ पर ये इसकी खामी निकल कर आई है पूंजीवाद और मुक्त बाजार, ये भी देख लिया, और पूंजीवाद का पतन कैसे हुआ है वो भी यहाँ पर आपने देख लिया। उन्नीस सौ उनतीस के करीब में पतन भी हुआ है, लेकिन हालांकि पूंजीवाद पूरी तरह से खत्म नहीं हो पाया है। आज के समय में भी आपको पूंजीवाद देखने को मिल जाएगा, लेकिन हाँ अब यहाँ पर राज्य की जो भूमिका है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ा दी गई है और पूंजीवाद को एक बैलेंस में कर दिया गया है। यानी आज भी आप देखते होंगे देश में कुछ आपके ऐसे लोग मौजूद हैं जो पूंजीपति वर्ग माना जाता है, जिनके संपत्तियों का जो परिसंपत्तियां लगातार बढ़ती चली जा रही हैं। अब उनका नाम मैं नहीं लूंगा, नाम लेने से क्या हो जाएगा, यहाँ पर अखाड़ा बन जाएगा राजनीति का, उनका नाम नहीं लेना चाहूँगा। तो ऐसा है, हर देश में ऐसा है, लेकिन हाँ फिर भी सरकार जो है कहीं ना कहीं जहाँ पर हस्तक्षेप करना हो रहा है वहाँ पर हस्तक्षेप भी कर रही है। पूरी तरह से व्यवस्था को पूंजीपतियों के अधीन नहीं कर दिया है। ये हमारे यहाँ मिश्रित अर्थव्यवस्था में यही हो रहा है। अब यहाँ पर जो ये कॉन्सेप्ट है बाजार प्रणाली वाला, इसके ऋणात्मक तत्व क्या है? पहली बात यह है कि जिनके पास बाजार आधारित क्रय शक्ति नहीं थी उनकी देखभाल के लिए इसमें कोई उपाय नहीं था। बाजार आधारित क्रय शक्ति का मतलब क्या है कि यानी जिनके जेब में पैसे नहीं है वो देखते रह जाएंगे, कोई उनको पूछने वाला नहीं है। यानी मान लीजिए जैसे आपके यहाँ अभी कोरोना लॉकडाउन लगा, तो कोरोना लॉकडाउन में गवर्नमेंट ने साफ साफ गाइडलाइन जारी कर दी कि जो भी आपकी बुनियादी आवश्यकता वाली वस्तुएं हैं उन पर अगर कोई दुकानदार पैसे डबल करके आपसे मांगता है, यानी मान लीजिए आटा है, अब आटा वो बीस रुपये किलो आटा बिक रहा है जनरली, अब वो ऐसे कहे कि भाई कोरोना लॉकडाउन है हम तो अस्सी रुपये किलो आटा देंगे, अगर ऐसा करता है तो उसके ऊपर कार्रवाई की जाएगी। जबकि यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं है। यहाँ पर क्या था, बाजार प्रणाली में जो विक्रेता है स्वतंत्र है, यानी कि यहाँ पर वो ही करेगा निर्धारित हमें अपने उत्पाद कितने में बेचना है। अब जिसकी जेब में दाम हो वही खरीद पाएगा, नहीं है तो नहीं कर पाएगा। यानी खास करके जो गरीब वगैरह हैं उनके लिए यहाँ पर कोई जगह ही नहीं है। यानी आपके पास अगर पैसा है तो, तो आप सेवाओं का लाभ उठा पाएंगे, नहीं है तो आप देखते रह जाएंगे। सरकार द्वारा नगण्य कल्याणकारी कार्य किया जाता था, यानी सरकार यहाँ पे हस्तक्षेप ही नहीं करती थी और सरकार जो गरीब तबका है उसकी तो बिल्कुल भी देखभाल यहाँ पर नहीं करती थी। पूरी तरह से बाजार ही यहाँ पर अपनी मनमर्जी चलाता था, बाजार ही तय करता था कि भाई हमें क्या कीमत रखनी है, किस तरह से हमें कीमत को रखना है और कीमत किस कीमत पर हमारी वस्तु बिक्री होगी, तो ये बाजार ही तय करता था, सरकार नहीं। जबकि सरकारों के ने अभी जो आपकी मिश्रित अर्थव्यवस्था है इसमें क्या किया है, जो बुनियादी आवश्यकता वाली वस्तुएं हैं उनकी कीमतों को एक नियंत्रित दायरे में रखा है, उससे ज़्यादा कीमतें अगर बढ़ती हैं तो गवर्नमेंट वहां पर एक्शन लेती है। आपने देखा होगा। वितरणकारी उपायों को लागू करने यथा प्रगामी कर प्रणाली को अपनाने के बावजूद भी आर्थिक असमानता बढ़ती गई। देखिए ऐसा नहीं है जो पूंजीवादी प्रणाली है ये अमेरिका में जो रही है, इसके वजह से जो वहाँ पर इम्पैक्ट पड़ा है, वहाँ पर लगातार पूंजीपति वर्ग स्ट्रांग होता गया है, उनको रोकने की कोशिश भी की गई है। अमेरिकी सरकार जो वहाँ पर रही है उन्होंने उनको रोकने की कोशिश भी की है। उन्होंने यहाँ पर क्या है, एक प्रगामी जो कर प्रणाली है जिसे हम प्रोग्रेसिव इन, जो इनकम टैक्स बोलते हैं, यानी कि आपकी आय जितनी ज़्यादा होगी उसी के अकॉर्डिंग आप पर कर लिया जाएगा। जैसे हम एक एग्जांपल देते हैं यहाँ पर कि एक व्यक्ति की आय जो है एक लाख रुपए है, एक लाख रुपए तक आपको क्या है एक परसेंट टैक्स देना होगा सालाना। अब मान लीजिए आपकी आय सालाना जो है दस लाख है तो दस लाख पर आपको क्या है दस परसेंट टैक्स देना होगा। यानी ये इस तरह की क्यों व्यवस्था की जाती है ताकि जो पूंजीपति वर्ग है उसको पूंजी संकेंद्रण के लिए उसको हतोत्साहित किया जाए। लेकिन इससे ऐसा कुछ होता नहीं है। यहाँ पर यह होता है कि गवर्नमेंट की तो आमदनी बढ़ती रहती है, लगातार पूंजीपति वर्ग भी यहाँ पर बढ़ता रहता है। तो ऐसे में हम यहाँ पर यह देखने को मिलता है जो आर्थिक असमानता है वो लगातार बढ़ती चली जाती है। इन सब ये सब उपाय अपनाने के बावजूद भी आर्थिक असमानता लगातार बढ़ती चली जाती है। जैसे भारत में भी यही है, प्रगामी कर प्रणाली अपनाई गई है, लेकिन आप जानते होंगे प्रगामी कर प्रणाली अपनाने से जनता को कोई लाभ नहीं होता है, जनता को कोई लाभ नहीं होता है, सरकार की जेब में पैसा पहुंचता है वो, क्योंकि वो सरकार ने तो स्लैब तय कर दिए हैं कि भाई आपकी एक करोड़ रुपये आमदनी है तो सालाना इतना टैक्स लगेगा, एक करोड़ से ज़्यादा है तो इतना देना पड़ेगा, सरकार ने स्लैब तय कर दिए हैं। ये फ़ायदा सरकार को हो रहा है, जनता को इसका फ़ायदा नहीं मिल रहा है। लेकिन हाँ, आपके यहाँ जो है मिश्रित अर्थव्यवस्था का मॉडल अपनाया गया है तो सरकार यहाँ पे कल्याणकारी योजनाएं भी चलाती है आपके लिए, तो ऐसे करके उस टैक्स का फायदा आपको मिल जाता है इनडायरेक्ट रूप में। अगली प्रणाली जो है आपकी गैर बाजार अर्थव्यवस्था यानी नॉन मार्केट इकोनॉमी। यहाँ पर मार्केट की उपस्थिति नहीं होती है। खास करके इसको अन्य नाम भी दिए गए हैं, राज व्यवस्था, कमांड अर्थव्यवस्था, केंद्रीकृत नियोजित अर्थव्यवस्था। यानी कहने का मतलब क्या है, यहाँ पर पूरी सारी प्रक्रिया जो होती है वो राज्य के जो है अधीन होती है, यानी राज्य ही यहाँ पर तय करता है कि किस तरह से वस्तुओं का वितरण होगा, किस तरह से वस्तुओं को उपजाया जाएगा, यानी कि यहाँ पर सृजन कौन करेगा वस्तु का और वस्तुओं का वितरण कैसे होगा, ये सारा काम किसका है, राज्य का है, राज्य तय करता है, कोई और तय नहीं करता है। ये जो गैर बाजार व्यवस्था जो है ये कार्ल मार्क्स के विचारों पर आधारित है, यानी समतामूलक समाजवादी जो परिकल्पना है कार्ल मार्क्स की, उनके विचारों पर आधारित है। यहाँ पर हमें ये गैर बाजार व्यवस्था के दो स्वरूप देखने को मिलेंगे, एक तो स्वरूप है समाजवादी मॉडल और दूसरा है साम्यवादी मॉडल। समाजवादी मॉडल जो है आपका पूर्व जो सोवियत संघ रहा है उन्नीस सौ इकहत्तर से नवासी तक, तो सोवियत संघ में ये व्यवस्था यहाँ पर रही है। यहाँ पर आप देखेंगे कि देश के प्राकृतिक संसाधनों पर पूरी तरह से राज्य का स्वामित्व था, राष्ट्रीय सरकार का स्वामित्व था, आपको ये देखने को मिलेगा। साम्यवादी मॉडल जो है चाइना में अपनाया गया है उन्नीस सौ उनचास से लेकर पचासी तक, तो यहाँ पर आप देखेंगे इसके स्वामित्व के अंतर्गत श्रम को भी यहाँ पर रखा गया था। अब यहाँ पर ये दोनों जो कॉन्सेप्ट है, समाजवादी या साम्यवादी कॉन्सेप्ट, चूंकि सोशियोलॉजी के कॉन्सेप्ट हैं, तो मैंने यहाँ पर इनके बारे में बताया है ताकि आपके माइंड में चीज़ें क्लियर हो जाएं कि समाजवादी मॉडल क्या होता है, साम्यवादी मॉडल क्या होता है। देखिए समाजवाद में अगर हम सोशियोलॉजी में थोड़ा पहुंच गए हैं, यहाँ पर समाजवाद में वर्गहीन समाज की कल्पना करता है। ये समाजवाद में माना जाता है कोई वर्ग है ही नहीं, यानी गरीब अमीर वाला कोई वर्ग है ही नहीं। पूंजी और उत्पादन के साधनों पर खास करके समाज यानी राज्य का स्वामित्व होता है। यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि यहाँ पर सारी जो भूमिका है वो राज्य निभाता है, और राज्य के निभाने की वजह से यहाँ पर अमीर गरीब वाला या मध्यम वर्ग वाला कोई कॉन्सेप्ट होता ही नहीं है। साम्यवादी व्यवस्था में क्या है, पूंजी और उत्पादन के साधनों पर जनता का नियंत्रण होता है, यानी कि यहाँ पर हमने जो पूंजी है, जो भी व्यवस्था है, वो जनता को पकड़ा दी है, जनता अपने हिसाब से अपने अकॉर्डिंग उन्हें बांट लेगी। यहाँ पर क्या है, राज्य तय करता है। जैसे मान लीजिए एक एग्जांपल ले लेते हैं कि भाई आपके घर में आपके पिताजी हैं और आपके पिताजी ने कोई चीज़ है आपके बहन भाइयों में बांट दी, तो यहाँ पर आपके पिताजी क्या हो गए, राज्य हो गए, और आप लोग जो है आप उनके जो उनके लिए समान है एकदम, उनके लिए एकदम वर्गहीन समाज है। वर्गहीन का मतलब क्या है, आप उनके लिए बिल्कुल इक्वल हैं, बेटा बेटी हैं बिल्कुल इक्वल हैं, आप, आपको उन्होंने जो चीज़ थी जो वस्तु थी वो बराबर बराबर बांट दी, तो ये वो वहाँ पर राज्य हो गए और आप लोग क्या हो गए, एक समाजवाद के में वर्गहीन समाज हो गए आप लोग। समाजवादी व्यवस्था में पारिश्रमिक योग्यता और काम के आधार पर दिया जाता है, यानी आपकी जो योग्यता है, आप क्या कर सकते हैं, यानी आप क्या कर सकते हैं, किस काम में आप निपुण हैं, तो इस आधार पर आपको काम दिया जाएगा, उसी आधार पर पारिश्रमिक दिया जाएगा। यहाँ पर साम्यवादी व्यवस्था में पारिश्रमिक जो है व्यक्ति की आवश्यकता अनुसार दिया जाता है कि आपको जरूरत कितनी है। मान लेते हैं किसी को जरूरत ही नहीं है, यानी आपका कोई घरबार ही नहीं है, आपकी फैमिली नहीं है, तो आपको पारिश्रमिक की जरूरत ही नहीं है, यानी आपको खाने खाने भर के लिए दे दिया हमने, तो ये यहाँ पर ऐसा होता है। समाजवाद में राज्य को महत्वपूर्ण और आवश्यक माना जाता है। वहीं साम्यवाद में राज्य की कोई भूमिका या परिकल्पना ही नहीं होती, क्योंकि यहाँ पर सीधा सीधा सब कुछ जनता के हाथ में सौंप दिया जाता है। समाजवाद में राज्य के सहयोग से समानता लाने का परिकल्पना की गई है।
यानी समाजवाद में यही कॉन्सेप्ट है कि राज्य हस्तक्षेप करेगा तभी समाज जो है समान बनेगा, समतामूलक बनेगा। जैसे आपने रसिया के संदर्भ में देखा था कि समता रोटी खाएंगे, इस तरह के विचार किए गए थे, तो ये आपको पता होगा। साम्यवाद में क्या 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 है, इसका लक्ष्य है राज्य को खत्म करना है, यानी कि ये कह सकते हैं प्योर रूप में कार्ल मार्क्स के विचारों पर आधारित इसको लक्ष्य यही है कि भाई समाज जो राज्य है, राज्य नाम की इकाई खत्म कर दी जाए और जैसे पहले के समाज हुआ करते थे, प्राचीन समाज हुआ करते थे, उसी तरह के समाज बना दिए जाएं जहां पर कोई ऊंचा नीचा नहीं है, सबके पास बराबर संसाधन है। समाजवादी शांतिपूर्वक समानता के लक्ष्य को प्राप्त करना चाहते हैं, यानी कि समाजवाद में यह है कि राज्य का हस्तक्षेप है तो राज्य यही चाहता है कि कोई हिंसा ना हो, समानता के साथ सब लोग आपस में मिलजुल कर रहे हैं। साम्यवाद में हमें देखने को मिलता है कि संघर्ष और क्रांति का विचार आता है। यहाँ पर यहाँ पर यह निकल कर आता है कि जब भी राज्य हस्तक्षेप करे और राज्य अगर हस्तक्षेप करे तो आप संघर्ष करने लग जाओ, आप वहां पर उनका विरोध करो, विद्रोह करो। ये चीज़ यहाँ साम्यवाद में निकल कर आती है। खास करके आपने नक्सल के बारे में देखी होगी, जो नक्सलवाद की समस्या है वो इसी से प्रेरित है, साम्यवाद से प्रेरित है। तो ये आपने समाजवादी मॉडल और साम्यवादी मॉडल ये आपके माइंड में क्लियर हो गया होगा। हालांकि ये समाजशास्त्र का विषय है, लेकिन मैंने ऐड यहाँ पर इसलिए किया है क्योंकि आप बाद में कमेंट करते हैं कि समाजवादी क्या है, साम्यवादी क्या है, तो ये आपके माइंड में क्लियर हो गया होगा। बात करते हैं यहाँ पर जो आपकी गैर बाजार अर्थव्यवस्था है, इसका उदय बाजार अर्थव्यवस्था की प्रतिक्रिया के फलस्वरूप हुआ और यहाँ पर ये निम्न विचारों पर आधारित थी, यानी कि जो गैर बाजार अर्थव्यवस्था है ये कुछ विचार थे इन पर आधारित थी। जैसा कि आपने देखा होगा यूएसए और यूएसएसआर में हमेशा से ही स्टार्टिंग से ही छिड़ी रही है, जंग छिड़ी रही है, यानी कोल्ड वार भी चला है इनके मध्य कि होड़ मची रही है कि हम आगे हैं, हम आगे हैं। तो यहाँ पर यूएसए उस समय लगातार पूंजीपति वर्गों के अधीन चला गया है, तो ऐसे में यूएसएसआर वाले जो भी यहाँ पर नेता वगैरह रहे हैं उनके मन में ये विचार था कि हम यूएसए वाली प्रणाली को बिल्कुल नहीं अपनाएंगे, कुछ अलग करेंगे जिससे कि हमारे समाज में एक विभेद क्रिएट ना हो। तो ऐसे करके आप देखेंगे इन लोगों ने ये विचार अपनाए हैं। सबसे इंपॉर्टेंट विचार क्या है, देश के संसाधनों का उपयोग सबकी बेहतरी के लिए। सबसे पहला विचार इनके मन में यही था कि देश के भीतर जो भी संसाधन मौजूद हैं वो उनका सबकी बेहतरी के लिए इस्तेमाल हो, किसी एक निज हित के लिए इस्तेमाल ना हो, किसी एक जो है बड़े व्यापारी के लिए या बड़े बिजनेसमैन के लिए इस्तेमाल ना हो, जैसे कोई बहुत बड़ा पूंजीपति है उसके लिए इस्तेमाल ना हो, सबकी बेहतरी के लिए संसाधन इस्तेमाल हो। संसाधनों के उपयोग में सिर्फ राज्य ही आर्थिक भूमिका निभाएगा, यानी कि किसको कितना चाहिए, कौन कौन से समाजों में कितना वितरित करना है, ये राज्य तय करेगा, कोई और व्यक्ति तय नहीं करेगा। यानी कि आपने अभी समाजवाद में पीछे देखा है कि राज्य जो है संसाधनों को बांट देता है लोगों के मध्य, ये लोग कैसे कैसे रहेंगे इसमें, ये सब राज्य ही यहाँ पर भूमिका निभाएगा। निजी व्यक्ति या उपक्रमों को संपत्ति का अधिकार नहीं प्राप्त होगा। यानी सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर निकल कर आती है, यहाँ पर कोई प्राइवेट फर्म को या किसी परिसंपत्ति को अर्जित करने के लिए, अर्जित करना कोई चाहता है, परिसंपत्ति का जो संकेंद्रण करना चाहता है, ऐसे अधिकार यहाँ पर बिल्कुल नहीं है।
अगली बात यहाँ पे इंपॉर्टेंट ये है कि यहाँ पर बाजार उपस्थित नहीं है, बाजार पूरी तरह से अनुपस्थित है और यहाँ पर जो भी उत्पादन होगा उसका वितरण का जिम्मा जो होता है वो राज्य के पास होता है। राज्य तय करता है कि लोगों को किस तरह से हमें वितरण करवाना है लोगों तक, तो यहाँ पे बाजार अनुपस्थित है। प्रतिस्पर्धा का विचार पूर्णतः अनुपस्थित है, क्योंकि बाजार ही नहीं है तो प्रतिस्पर्धा होने का मतलब ही नहीं है, क्योंकि राज्य के अधीन होकर ही आप लोग उत्पादन कर रहे हैं और राज्य के अधीन होकर ही आपको जो उपभोग के लिए भी सामान मिल रहा है, तो प्रतिस्पर्धा तो होनी नहीं है। प्रतिस्पर्धा तो तब होती है जब मार्केट होता है, एक व्यक्ति कहता है कि हमारे सामान की गुणवत्ता बहुत अच्छी है तो हम इसका प्राइस, यानी मान लीजिए हमारे सामने कोई सामान बनाया है, आपका दस रुपये में बिक रहा है, तो हमारे उत्पाद की गुणवत्ता बहुत ज़्यादा अच्छी है तो हम ग्यारह में बेचेंगे, तो ये क्या है, प्रतिस्पर्धा का माहौल बन गया। लेकिन यहाँ पर क्या है, जब राज्य ही सब कुछ उत्पादन कर रहा है, वितरण भी यही कर रहा है, तो प्रतिस्पर्धा होने का मतलब ही नहीं है। तो राज्य यहाँ पे, मैं यहाँ पर आप देखेंगे प्रतिस्पर्धा का विचार जो है पूरी तरह से अनुपस्थित है। नागरिकों की आर्थिक भूमिका सरकारी स्वामित्व वाले उपक्रमों में होगी, जहां वे अपनी योग्यता के अनुसार आर्थिक योगदान करेंगे। यानी नागरिक यहाँ पर कोई भी अपना रोजगार वगैरह जो है सब सरकारी स्वामित्व में या राज्य के अधीन जो भी राज्य ने दायित्व दिया है उसके अधीन कार्य करते हैं। यहाँ पर आप अलग से कोई काम नहीं कर सकते हैं। किस चीज़ का उत्पादन करना है, कितना करना है, लोगों तक कैसे वितरित करना है, ये सब कौन करेगा निर्णय, यहाँ पर राज्य ही निर्णय लेगा, यानी देश की जो गवर्नमेंट है वही निर्णय यहाँ पर लेगी ये सब काम कैसे करना है। देखिए आपने यहाँ पर इसकी अच्छी अच्छी बातें तो सब देख ली, इसकी पॉजिटिव एस्पेक्ट तो देख लिए। अब ऐसा नहीं है पूरी तरह से ये पॉजिटिव ही है, इसमें बहुत सारी बातें नेगेटिव भी हैं। अब यहाँ पर आप गैर बाजार प्रणाली के ऋणात्मक तत्व देखेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि इसमें संपत्ति के सृजन पर बल नहीं दिया गया, इसलिए आने वाले समय में निवेश योग्य पूंजी की कमी महसूस की गई। अब यहाँ पर सबसे बड़ी बात यह निकल कर आई कि इन्वेस्टमेंट कौन करेगा, राज्य के पास पैसा इतना ज़्यादा है नहीं। अब राज्य ने तो सब कुछ कल्याण में ही लगा दिया, लोगों की भलाई के लिए लगा दिया, जो भी अर्जित किया वो लोगों में समानतापूर्वक बांट दिया। अब कोई नए विकास कार्य के लिए पैसा है ही नहीं। अब पैसा तो तब आएगा जब आपने पैसा बचा के रखा होगा, अब है ही नहीं यहाँ पर। दूसरी बात यह है कि संसाधनों के उपयोग की प्राथमिकता सरकारें तय करती थी, यानी सरकारें तय करती थी कि संसाधन कैसे यूज किए जाएंगे। यानी मान लीजिए इंटरनेशनल मार्केट में वही संसाधन जो है बहुमूल्य हो सकते हैं, लेकिन देश के नागरिकों के लिए वो संसाधन जो है इंपॉर्टेंट नहीं है। देश के नागरिक इतने ज़्यादा है ही नहीं जो उतना संसाधनों का इस्तेमाल कर पाएँ। जैसे हम खाड़ी देशों की बात करें, खाड़ी देशों में रहने वाली संख्या क्या है, बहुत कम है, ना के बराबर है। तो वहाँ पर निकलने वाला जो कच्चा तेल है क्या वो उपभोग कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे। अब वहाँ पर ऐसी सरकार को बैठा दी जाए, वो ये कहे कि ये जो कच्चा तेल है वो हम सब लोगों में बांट दे रहे हैं, तो क्या होगा? अब कच्चा तेल क्या वो पियेंगे? नहीं पी सकते हैं। अब वहाँ पर इतने ज़्यादा लोग भी नहीं है, इतने ज़्यादा उन पर संसाधन भी नहीं है, तो यहाँ पर इसकी कीमत कहाँ होगी? इसकी कीमत होगी अंतर्राष्ट्रीय मार्केट में। अब अंतर्राष्ट्रीय मार्केट से ये लोग तो बिल्कुल कट गए हैं, अंतर्राष्ट्रीय मार्केट से इनका कोई संबंध ही नहीं है। तो इस वजह से जो, जो भी रिसोर्सेज हैं देश में मौजूद, इनका अधिकतम या इष्टतम उपयोग नहीं हो पाया, यानी इनकी जो वास्तविक कीमत थी वो इन्हें नहीं मिल पाई, क्योंकि ये यही सोच के चलते रहे जो भी संसाधन है वो समाज समान रूप से हमारे समाज के लिए है। तो इस वजह से यहाँ पर इन संसाधनों का इष्टतम उपयोग नहीं हो पाया।
अगली सबसे इंपॉर्टेंट बात होकर यहाँ पर निकली है कि राजनीतिक प्रणाली गैर लोकतांत्रिक थी, यानी ये वाली जो प्रणाली है आपकी गैर बाजार प्रणाली है, ये गैर लोकतांत्रिक है, लोकतंत्र है ही नहीं यहाँ पर। यानी कि यहाँ पर हो सकता है कोई शासक जो है शोषक बनकर उभरे, यानी शासक समाज सेवी ना बनकर समाज की एक बेहतर परिकल्पना ना करके अपने उद्देश्य के लिए शोषक बन जाए, आप पर अत्याचार करे, तब क्या होगा, ये भी इसका एक डिसएडवांटेज है। तो यहाँ पर आपके सामने ये डिसएडवांटेज यहाँ पर इसके दिए गए हैं। अब गैर बाजार प्रणाली के स्वरूप में परिवर्तन कैसे आया है? देखिए गैर बाजार प्रणाली जो है आप यूएसएसआर में और आप चीन में देखेंगे चल रही थी, तो उससे पहले कुछ दार्शनिक हुए हैं, कुछ चिंतक हुए हैं, उन्होंने इस पर चिंता जाहिर की थी कि भाई आप जो है इस प्रणाली को हटा दीजिए और हटाने में ही भलाई है। तो 1950 के दशक के मध्य में पोलैंड के दार्शनिक एक हुए हैं जिनका नाम है ऑस्कर लेंज। इन्होंने इन अर्थव्यवस्थाओं को बाजार समाजवाद को अपनाने की सलाह दी, यानी इन्होंने कहा कि इन अर्थव्यवस्थाओं की जगह आप बाजार समाजवाद अपना लें। बाजार समाजवाद का मतलब क्या है, एक मोटे अंदाज में आपको मैं बताऊं, बाजार समाजवाद का मतलब यह है कि कुछ चीज़ें तो आप बाजार में कर दें, जैसे मान लीजिए कुछ चीज़ें हैं उनके लिए आप एक बाजार बना दें कि जहाँ पर लोग प्रतिस्पर्धा कर सकें, वो चीज़ें उनकी जो खरीद बिक्री हो सके। दूसरी बात, समाजवादी अगर आपको करना है तो कुछ चीज़ें आप जो है, जैसे जो ज़रूरत की चीज़ें हैं, उत्तरजीविता के लिए हम बहुत ज़्यादा बुनियादी आवश्यक चीज़ें हैं, जैसे रोटी कपड़ा के लिए जो चीज़ें हैं हमारी, जैसे राशन वगैरह प्रणाली है, उसे आप समाजवादी बना दें। जैसे आपने देखा होगा कि हमारे देश में भी पीडीएस अपनाया गया है, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, जिसके तहत सस्ता अनाज दिया जाता है जिन वर्गों को, यानी जो वर्ग उस पर्टिकुलर वर्ग से बिलोंग करते हैं, जो, जो सरकार ने आइडेंटिफाई किया है कि हाँ भाई इस वर्ग को ज़रूरत है। तो ये इन्होंने कहा है कि भाई कुछ चीज़ें तो आप ओपन कर दें मार्केट में कि भाई जिसकी जेब में पैसा हो वो जो, जो लेना चाह रहा है ले ले। इसके अलावा जो वर्ग ऐसा करने में असक्षम है उनके लिए आप जो है कल्याणकारी योजनाएं चला दें। तो ऐसे करके आपकी जो प्रणाली है उसमें साम्य बना रहेगा। आप पूरी तरह से संपत्तिहीन या पूरी तरह से आप देखते हैं निवेश के लिए जो पूंजी चाहिए थी उसकी आपके यहाँ कमी नहीं होगी। तो 1980 के दशक के मध्य में बाजार अर्थव्यवस्था के कुछ तत्वों को इसमें शामिल किया गया और यहाँ पर ऐसे करके देखेंगे समाजवाद का एक यहाँ पर फिर आगमन हुआ है। यानी कि 1980 के दशक में पहुंचते पहुंचते ये जो आपकी गैर बाजार प्रणाली थी, ये समाजवाद और साम्यवाद वाली, ये पूरी तरह से सफल नहीं हुई है। मजबूरी में फिर यहाँ पर इन्हें परिवर्तन करना पड़ा है। तो पूर्व सोवियत संघ के द्वारा 1980 के दशक में यहाँ पर दो नीतियां यहाँ पर लाई गई हैं। एक तो लाई गई है नीति पेरेस्ट्रोइका, इसका मतलब है पुनर्संरचना, और ग्लासनोस्ट करके नीति यानी खुलापन। ये यहाँ पर पेरेस्ट्रोइका और ग्लासनोस्ट करके जो नीति लाई गई है वो इसीलिए लाई गई है ताकि जो इनकी गैर बाजार प्रणाली वाली अर्थव्यवस्था है उसमें परिवर्तन आए, उसके स्वरूप में परिवर्तन आए और यहाँ पर कुछ नया निकल कर आए। वहीं 1980 के दशक में चीन ने भी open door door policy open कर दी है, यानी सभी के लिए जो प्रोडक्शन इकाइयाँ वगैरह हैं वो हमारे यहाँ आई है, हमारे यहाँ प्रोडक्शन इकाइयाँ लगाई है, इन्वेस्टमेंट कीजिए, एक खुला द्वार नीति बना दी। तो ऐसे करके यहाँ पर इनकी जो नीतियों में परिवर्तन आया है, तो ऐसे करके बाजार समाजवाद का यहाँ पर आगमन हुआ है। बाजार समाजवाद जो था आपका, ये मिश्रित अर्थव्यवस्था का प्रमाण था, यानी कि बाजार समाजवाद वास्तव में एक मिश्रित अर्थव्यवस्था को यहाँ पर परिलक्षित कर रहा था। यानी आप देखेंगे कि बाजार समाजवाद की जो परिकल्पना है इसी से ही मिश्रित अर्थव्यवस्था का जन्म हुआ है। तो अब अगली हेडिंग आपकी जो है वो मिश्रित अर्थव्यवस्था यानी मिक्स्ड इकोनॉमी, इसके बारे में आप देखेंगे।
देखिए, मिश्रित अर्थव्यवस्था को अपनाने की सबसे पहले जो औपचारिक घोषणा की है वो फ्रांस के द्वारा की गई है। फ्रांस ने इसे 1944-45 के मध्य में इसे अपनाया है मिश्रित प्रणाली को। वहीं आप देखेंगे जो देश आपके गैर बाजार प्रणाली का अनुसरण कर रहे थे, यानी खास करके यूएसएसआर, चाइना, इन्होंने भी 1980 के दशक में जब देखा है कि गैर बाजार प्रणाली जो है पूरी तरह से असफल हो गई है और कहीं ना कहीं हमें वर्तमान जो बाजार है उससे भी जुड़ना है, तो हमें इस तरह की प्रणाली अपनानी पड़ेगी ताकि हमारे यहाँ समाजवाद भी बना रहे और जो है हम बाजार से भी जुड़ पाएँ, अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं से भी जुड़ पाएँ। तो इन्होंने भी कहीं ना कहीं इस तरह की अर्थव्यवस्था को अपनाना स्टार्ट कर दिया है। यहाँ पर इसके बारे में एक व्यापक सहमति जब बनी है, जब यहाँ पर देखेंगे आप अंतर्राष्ट्रीय स्तर की जो संस्थाएं हैं उन्होंने भी इसकी अनुशंसा करनी स्टार्ट कर दी है, उन्होंने भी इसके बारे में सहमति देना स्टार्ट कर दिया है। उन्हों-, उनका भी मानना यह है अंतर्राष्ट्रीय संस्थानों का कि ये जो अर्थव्यवस्था वाली प्रणाली है वर्तमान समय में सबसे आदर्श प्रणाली या आदर्श स्वरूप उभर कर सामने आ सकता है इसका। यानी अगर विश्व बैंक की बात कर रहे हैं तो विश्व बैंक का भी मानना यह था कि अब तक जो भी प्रणाली अर्थव्यवस्था में रही है, चाहे बाजार प्रणाली हो, गैर बाजार प्रणाली हो, पूंजीवाद वाली प्रणाली हो, तो इन सभी प्रणालियों में कुछ ना कुछ खामियां थी, कुछ ना कुछ यहाँ पर कमियां थी। लेकिन अगर हम मिश्रित अर्थव्यवस्था को अपनाएंगे तो यहाँ पर क्या होगा, जो हम, हमें इनमें खामियां दिख रही थी पिछली वाली प्रणालियों में, वो खामियां हमें यहाँ पर बिल्कुल नहीं दिखेंगी और हम जैसी अर्थव्यवस्था का निर्माण करना चाह रहे हैं वैसी अर्थव्यवस्था का निर्माण हो भी जाएगा। तो यहाँ पर इसे आदर्श प्रणाली बनाने की दिशा में विश्व बैंक की कुछ रिपोर्टों ने एक अहम भूमिका निभाई है। विश्व बैंक ने यह माना है कि इस तरह की जो अर्थव्यवस्था है यानी मिक्स इकोनॉमी है, यहाँ पर बाजार यानी कि यहाँ पर विश्व बैंक द्वारा बाजार अर्थव्यवस्था में राज हस्तक्षेप को उचित बताया गया। यानी कि इनका मानना यह था कि जो इस तरह की जो व्यवस्था है इसमें राज्य का हस्तक्षेप होना चाहिए, यानी यहाँ पे गवर्नमेंट जो है गवर्नमेंट इसे रेगुलेट करे, गवर्नमेंट इसका नियमन करे, ताकि इसमें जो है कहीं ना कहीं पूंजीपति वर्ग जो है वो लगातार हावी ना हो पाए, लगातार जो सारी चीज़ें हैं पूंजीपति वर्ग के नियंत्रण में ना पहुंच जाएं। वहीं जो समाज में मौजूद जो निचला वर्ग है, निचले से अभिप्राय यहाँ पर गरीब वर्ग है, निर्धन वर्ग है, उसकी जरूरतों का भी ध्यान रखा जाए। तो इस तरह की बातें यहाँ पर विश्व बैंक के द्वारा कही गई हैं। लेकिन विश्व बैंक के अनुसार यहाँ पर अर्थव्यवस्था में राज्य के हस्तक्षेप का समय क्या होगा और इसकी प्रगति क्या होगी, इसके बारे में डिटेल में ज़्यादा नहीं बताया गया। इसके बारे में इनका मानना यह था विश्व बैंक का कि ये आपकी देश की प्रगति पर निर्भर करता है कि आपके देश की क्या हालात हैं, आप किस अकॉर्डिंग उसमें वहाँ पर सुधार चाह रहे हैं, तो आप उसी अकॉर्डिंग इसका मॉडल अपना सकते हैं। लेकिन हाँ, राज्य का हस्तक्षेप होना चाहिए। मिश्रित अर्थव्यवस्था का एक नियत मॉडल नहीं हो सकता है। नियत मॉडल इसलिए नहीं हो सकता है, ये बार बार ये बात कही है विश्व बैंक ने। रीजन क्या है कि हर जगह की, हर देश की कुछ ना कुछ भौगोलिक जो विषमताएं हैं, भौगोलिक विषमताएं होने की वजह से वहाँ पर जो समाज है, समाजों में भी विषमताएं हैं। तो समाजों में मौजूद विषमताओं को दूर करने के लिए आप अगर मान लीजिए यूनिवर्सल रूप से एक मॉडल अपना लें, यानी हम मान लेते हैं यूनिवर्सल रूप से एक मॉडल अपना लेते हैं कि भाई इससे हमारी ज़रूरतें पूरी हो जाएंगी, तो वो कैसे हो सकता है। जैसे एग्जाम्पल मैं यहाँ पर एक देता हूँ।
हमारे भारतीय परिप्रेक्ष्य में अगर भारतीय समाज का अगर आप अध्ययन करें तो हमारे यहाँ क्या है, एक जो फ्लैट ब्रेड बोलते हैं जिसे हम रोटी बोलते हैं यार, यानी आमतौर पर हम इसे रोटी के नाम से ही जानते हैं। हमारे यहाँ घरों में रोटी बनाई जाती है और हमारे यहाँ हम क्या करते हैं, जो ताज़ा आटा होता है उसको गूंथ कर रोटियाँ बनाते हैं। हमारे यहाँ एक आम बात है पूरे भारत में। जबकि अगर आप वेस्टर्न कल्चर में जाएँ तो वहाँ पर ऐसा नहीं होता है, वहाँ पर रोटी बनाने की कला आती नहीं है, लोग रोटी बनाना जानते ही नहीं है। वहाँ पर क्या करते हैं, बेकरी से बनी हुई जो रोटियाँ होती हैं, बेकरी से बने हुए उत्पाद होते हैं, उनका प्रयोग करते हैं। अब मान लेते हैं अगर यूनिवर्सल रूप से हम कोई मॉडल बना दें कि भाई जो लोग हैं उनके लिए सरकार जो है ब्रेड का प्रबंध करवाएगी, सस्ते दामों पर ब्रेड की सप्लाई करवाएगी, और ब्रेड तो हमारे यहाँ पसंद भी नहीं करते लोग, ब्रेड हमारे यहाँ ऑब्वियस सी बात है, यानी ब्रेड जो है रोटी का विकल्प नहीं बन सकता भारत में। तो इस वजह से ये यूनिवर्सल रोल है या यूनिवर्सल मॉडल के रूप में इसकी प्रणाली हम नहीं बना सकते हैं। हमने यहाँ पर ये कह दिया है कि जिस देश की जो ज़रूरत हो उसके अकॉर्डिंग आप अपने स्तर से अपना लीजिए। तो हमारे यहाँ क्या किया है, पीडीएस सिस्टम अपनाया गया है, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम जिसे बोलते हैं। इसके तहत हमने देखा होगा गेहूं, चावल और जो आपकी दाल वगैरह हैं या मोटे अनाज वगैरह हैं, वो सस्ते दामों पर जो हाशिए वाले समूह हैं या गरीब समूह हैं, यानी बीपीएल रेखा के नीचे वाले समूह हैं, बिलो पॉवर्टी लाइन के नीचे के समूह हैं, तो उन्हें ये सुविधाएं दी जाती हैं, सस्ते दामों पर ये चीज़ें मुहैया करवाई जाती हैं। तो ये चीज़ें आपने इसी बात से यहाँ पर आप समझ गए होंगे कि मिश्रित अर्थव्यवस्था का एक नियत मॉडल नहीं हो सकता है। जैसा कि हम सोच रहे हैं कि एक यूनिवर्सल रूप में एक यहाँ पर मॉडल हो, ऐसा नहीं हो सकता है। ये डिपेंड करता है कि देश की ज़रूरतें क्या हैं और आप किसी देश की जो वहाँ की आर्थिक प्रणाली है तो ये किस तरह की होगी, ये देश की जो संरचना है वो बताएगी, ना कि कोई संस्थान। मिश्रित अर्थव्यवस्था की प्रमुख विशेषताएं, यानी मिश्रित अर्थव्यवस्था की प्रमुख विशेषताएं कौन कौन सी हैं। पहली विशेषता यहाँ पर यह है, राज्य सरकार या फिर निजी क्षेत्र दोनों की ही आर्थिक भूमिका होती है। दूसरी बात यह है, निजी क्षेत्र यहाँ पर जैसे एडम स्मिथ ने बताया था, सेम उसी तरह काम करते हैं जैसे अदृश्य हाथ काम कर रहे हैं, यानी इनविजिबल हैंड जैसे काम कर रहे थे, तो ठीक उसी प्रकार से यहाँ पे काम करते हैं। यानी इनके निजी जो क्षेत्र हैं इनको पनपने के लिए, इनको आगे बढ़ने के लिए एक अनुकूल वातावरण हो, ऐसा ना हो कि सरकार लगातार इन्हें हतोत्साहित करे, लगातार इनको दबाती जाए, ऐसा भी ना हो। इनको भी यहाँ पर पूरा एक इन्वायरमेंट प्रोवाइड करवाया जाए जहाँ पर ये लोग भी तरक्की करें, ये लोग भी देश की आर्थिक प्रगति में योगदान दे पाएँ। यहाँ पर बताया है कि निजी क्षेत्र द्वारा न निभाई जाने वाली आर्थिक भूमिकाओं का निर्वहन राज्य करता है। देखिए, आपने ये बात तो देखी थी, शुरुआत में देखी थी बाजार प्रणाली में कि निजी क्षेत्र का उद्देश्य क्या होता है, लाभ कमाना, अर्जित, लाभ अर्जित करना। और निजी क्षेत्र कोशिश यही करता है कि हमारा लाभ ज़्यादा से ज़्यादा हो। तो निजी क्षेत्र ऐसी व्यवस्था क्यों अपनाएगा, ऐसे रोजगार क्यों, सॉरी रोजगार बोल रहा हूँ, ऐसी प्रणालियों में क्यों पैसा इन्वेस्ट करेगा जहां पर उसको लाभ ना हो? बिल्कुल नहीं करेगा। यानी कि हर आदमी लाभ के उद्देश्य से कुछ ना कुछ करता है और निजी फर्म तो बिल्कुल नहीं करेगी। तो सरकार ऐसे उपक्रमों की जिम्मेदारी लेती है जिसका उद्देश्य लोगों की भलाई करना हो या लोगों की कल्याण कर, कल्याण करना हो, जैसे पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन हुआ या फिर जनता के लिए और भी सुलभ सेवाएं वगैरह हुई, तो वो सरकार के द्वारा वो दायित्व निभाए जाते हैं। उनके बारे में जो प्राइवेट सेक्टर दायित्व तो नहीं निभाता है। प्राइवेट सेक्टर तो हमेशा यही सोच के चलता है प्रॉफिट हो, और प्राइवेट सेक्टर को कोई ऐसी आर्थिक भूमिकाओं का निर्वहन नहीं करेगा जिसमें उसको प्रॉफिट ना हो। तो ऐसी जो भूमिकाएं जो होती हैं ये वास्तव में लोक वस्तुओं वाली भूमिकाओं में आ जाती हैं, जिसे हम पब्लिक गुड्स कहते हैं, ठीक है। ये वैसी वस्तुएं और सेवाएं हैं जिनका उपभोग तो हम करते हैं लेकिन अपनी आय से इन्हें खरीदते नहीं हैं हम। जैसे रेलवे हुआ, ठीक है, आपका पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन हुआ, तो ये सब लोक वस्तुओं में आ जाती हैं आपकी। राज्य एवं निजी क्षेत्र की आर्थिक भूमिका में समय के अनुसार संशोधन संभव है। देखिए यहाँ पर राज्य की जो भूमिका है या पब्लिक यानी जो गवर्नमेंट की भूमिका है या प्राइवेट सेक्टर की भूमिका ये कितनी रहेगी, ये यहाँ पर संभव है। मिश्रित अर्थव्यवस्था में जरूरत पड़ने पर हम हो सकता है निजी क्षेत्र की भूमिका बढ़ा दें, जैसे वर्तमान परिप्रेक्ष्य में भारत में देख रहे होंगे प्राइवेटलाइजेशन को बढ़ावा दिया जा रहा है, तो यहाँ पर पॉसिबल है। नियमन, देखिए यहाँ पर रेगुलेशन जो होता है वो गवर्नमेंट करती है, गवर्नमेंट कानून बनाती है, प्रतिस्पर्धा तय करती है, कराधान वगैरह यानी टैक्सेशन वगैरह कितना लगेगा तो वो सब यहाँ पर गवर्नमेंट तय करती है। यानी ये सब जिम्मेदारी राज्य की होती है या गवर्नमेंट, साफ साफ कहें तो गवर्नमेंट ये सब तय करती है कि कितना कितना स्लैब होगा टैक्स का, कैसे कैसे ये आगे ग्रो होगी इनकी, वो सब यही तय करते हैं। कौन से कानून होंगे जिन कानूनों का इनको पालन करना होगा कंपनियों को, वो सब गवर्नमेंट तय करेगी। तो ये आपकी मिश्रित अर्थव्यवस्थाओं की प्रमुख विशेषता है। अब यहाँ पर इन विशेषताओं के अतिरिक्त यहाँ पर वितरण प्रणालियों के बारे में कहा गया है, यानी डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के बारे में बताया गया है। खास करके आप देखेंगे डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम कैसे होता है, बताया गया है कि वितरण प्रणालियां वाला टॉपिक यहाँ क्यों दिया गया है, ये इसलिए दिया गया है ताकि पता चल सके जो बाजार में होने उत्पाद होने उत्पादित होने वाला सामान है वो लोगों तक कैसे पहुंचता है, वो बताया गया है। जैसे पूंजीवादी हुआ या बाजार अर्थव्यवस्था हुई तो यहाँ पर वितरण जो होता है वो डायरेक्ट बाजार के माध्यम से होता है। यानी कहने का मतलब क्या है, जिस व्यक्ति के पास पैसे हैं वो बाजार से जाके सामान खरीद सकता है। वहीं राज अर्थव्यवस्था या कमांड अर्थव्यवस्था या केंद्रीकृत नियोजित अर्थव्यवस्था जो होती है उसमें जो वितरण होता है, डिस्ट्रीब्यूशन होता है पब्लिक तक, वो सरकार करवाती है। सरकार अपने सरकार जो अपने सेंटर खुलवाएगी, जैसे राशन की दुकान वगैरह हैं, तो इस तरह की गतिविधियां सरकार करती है। मिश्रित अर्थव्यवस्था में क्या होता है, कुछ वस्तुएं और सेवाएं जो होती हैं इनकी आपूर्ति बाजार के द्वारा होती है। वहीं जो जरूरतमंद वर्ग हैं, यानी कि हमारे यहाँ बीपीएल वर्ग है, बीपीएल के नीचे वाला यानी बिलो पॉवर्टी लाइन के नीचे वाले जो आते हैं समुदाय, जो लोग आते हैं, तो उनकी आवश्यक वस्तुओं की जो आपूर्ति है ये रियायती दरों पर सरकार द्वारा होती है। तो सरकार ने पीडीएस के माध्यम से, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के माध्यम से हमारे यहाँ गेहूं, चावल और मोटे अनाज देना स्टार्ट कर दिया है कम दामों पर। ये बात आप जानते होंगे, दो रुपये किलो चावल, तीन रुपये किलो, सॉरी, दो रुपये किलो गेहूं, तीन रुपये किलो चावल दिया जाता है इन वर्गों को। तो ये मिश्रित अर्थव्यवस्था में, यानी हमारे यहाँ कुछ चीज़ें क्या हैं ओपन भी कर रखी हैं। ओपन मतलब जिसको लगता है कि हमें बेहतर अच्छा अच्छा जो है चावल चाहिए या हमें चावल में और क्वालिटी चाहिए, वो बाजार से खरीद सकता है, सामर्थ्य है तो। और जिसकी सामर्थ्य नहीं है तो गवर्नमेंट ने प्रोवाइड करवाया है ताकि आपकी उत्तरजीविता की जो न्यूनतम जरूरतें हैं वो पूरी होती रहें। तो ये आपने यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये वितरण प्रणालियाँ हो गई यहाँ पर।
अगली हेडिंग आपकी जो है ये वाशिंगटन सहमति है। वाशिंगटन सहमति क्यों बनी है, इसका क्या रीजन है, प्रयोजन क्या है, वो भी मैं बता देता हूं स्टार्ट करने से पहले। देखिए, आपने देखा होगा कि जैसे जैसे जो उपनिवेशवाद समाप्त होता गया है, नई नई अर्थव्यवस्थाओं का उदय हुआ है। ये बात आपको पता है कि जैसे जैसे उपनिवेशवाद समाप्त समाप्त हुआ है विभिन्न देशों से, वहां पर नई नई अर्थव्यवस्थाओं का उदय हुआ है। उसी दौरान आप देखेंगे द्वितीय विश्व युद्ध के बाद तमाम ऐसी संस्थाएं या संगठन बने हैं जिनका उद्देश्य यही था कि पूरे विश्व का एक नई प्रकार से निर्माण करना है। तो इसमें सहयोग की जरूरत तो पड़ेगी पड़ेगी, सहयोग की जरूरत तो पड़ेगी पड़ेगी। तो ऐसे करके आप देखेंगे कि आईएमएफ, विश्व बैंक, ये सब बनाए गए हैं। अब यहाँ पर जो नए नए विकासशील देश जो बन रहे थे, अब वहाँ पर ग्रो करने के लिए, वहाँ की अर्थव्यवस्था को खड़ा करने के लिए इन्वेस्टमेंट की जरूरत भी थी। अब इन्वेस्टमेंट उनके यहाँ कहाँ से आए? भाई भारत जो है, मान लीजिए भारत आज़ाद हुआ है 1947 में, तो आपको पता होगा भारत की कंडीशन क्या थी उस समय। जरूरत बिल्कुल कंडीशन तो खराब थी ही थी, तो हमें पैसे की जरूरत थी। तो इन अंतर्राष्ट्रीय संस्थानों ने जो है ये वित्तीय सहायता दी है, अंतर्राष्ट्रीय संस्थानों ने वित्तीय सहायता दी है ताकि ऐसे देश ग्रो कर पाएँ। अब एक सोचने वाली बात यह है, कोई भी व्यक्ति पैसा फ्री में क्यों देगा? फ्री में क्या सबने भलाई का जिम्मा इन देशों ने, इन इन्हीं लोगों ने ले रखा है? ऐसा तो है नहीं, यानी कुछ तो इनका उद्देश्य निहित होगा। तो ऐसे करके इन्होंने उन उद्देश्यों की पूर्ति करने के लिए एक वाशिंगटन सहमति बनाई है। यानी कि हम जो डेवलपमेंट वाले कंट्रियों को पैसा दे रहे हैं उन पर कुछ अपनी बाध्यताएं भी तो थोपें ताकि हमें भी तो कुछ फायदा हो, क्योंकि इन लोगों की जो विश्व बैंक वगैरह है, आईएमएफ वगैरह है, इनकी भी तो फंडिंग कुछ विकसित देशों के द्वारा हो रही है। तो भाई उनका भी दबाव उनके ऊपर था। तो इन्होंने कहा कि भाई आप ऐसी गाइडलाइन तैयार करें ताकि जिन जिन देशों में आप अपना पैसा दे रहे हैं वहां पर एक मार्केट तैयार हो जाए, यानी हमारी वस्तुओं के बिक्री के लिए एक मार्केट तैयार हो जाए। तो इस तरह की इससे यहाँ पर एक वाशिंगटन सहमति तैयार की गई है। तो यहाँ पर वही देखेंगे 1985 में विकासशील देशों को आर्थिक संकट से उबारने के लिए आईएमएफ यानी अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, विश्व बैंक और अमेरिका के ट्रेजरी विभाग द्वारा ये सुझाया गया है। चूंकि ये तीनों निकाय जो आपके आईएमएफ, विश्व बैंक और वाशिंगटन जो ट्रेजरी विभाग है अमेरिका का, ये अमेरिका की राजधानी जो है वाशिंगटन डीसी वहां पर स्थित है, तो इसलिए इनका नाम भी वाशिंगटन सहमति पड़ गया। और यहाँ पर एक अर्थशास्त्री थे, इन्होंने ही इनका नाम, क्योंकि ये तीनों निकाय एक ही जगह स्थित हैं, इस वजह से इनका नाम जो है यहाँ पर वाशिंगटन सहमति रख दिया। यानी इन्होंने कहा कि वाशिंगटन सहमति इसका नाम रहना चाहिए। ये जो नीतियां थीं ये खास करके एलपीजी अप्रोच के लिए जिम्मेदार थी, जिसे हम लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन का नाम देते हैं, यानी उदारीकरण, निजीकरण और भूमंडलीकरण इनको कहा जाता है। यानी कि जो वाशिंगटन सहमति है, इसी सहमति से आपके यहाँ एलपीजी अप्रोच भारत में अपनाई गई है। आपको पता होगा कि हमारे देश में एक स्थिति ये आई थी कि हमें अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर तेल का दाम चुकाने के लिए, तेल का मूल्य चुकान, प्राइस चुकाने के लिए, कच्चे तेल का प्राइस चुकाने के लिए हमारे यहाँ पैसा नहीं बचा था। तो उस स्थिति में हमें जो है आईएमएफ से कर्ज लेना पड़ा है। तो आईएमएफ ने हमारे ऊपर वो वही बाध्यताएं थोपी हैं कि आप अपनी अर्थव्यवस्था को ओपन करेंगे, बंद नहीं रखेंगे। तो ऐसे करके हमारे देश में भी आप देखेंगे उन्नीस सौ इक्यानवे में जो आप देखेंगे रिफॉर्म आए हैं, यानी इकोनॉमिक रिफॉर्म आए हैं, जिसके तहत हमारे यहाँ एलपीजी अप्रोच को अपनाया गया है, यानी उदारीकरण, निजीकरण और भूमंडलीकरण वाली अप्रोच को हमारे यहाँ अपनाया गया है। तो आप ये यहाँ पर देखेंगे भारत में भी अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की शर्तों पर यहाँ पे आपके यहाँ शुरुआत हुई है।
वाशिंगटन सहमति की जो भी यहाँ पर इनकी जो सिफारिशें थी या वाशिंगटन सहमति की जो भी कंडीशंस थी, उनका पालन लगभग सभी विकासशील देशों ने किया जिन जिन लोगों ने इनसे कर्ज लिया। लेकिन सन 2008 में फिर से एक सब प्राइम संकट आ गया है, यानी कि एक छोटी सी महामंदी, छोटी सी तो नहीं थी, काफ़ी बड़ी महामंदी थी, लेकिन उस दौर में आपको पता होगा हमारे यहाँ मनमोहन जी थे प्राइम मिनिस्टर। तो ऐसा कहा जाता है, देखिए मैं तारीफ नहीं कर रहा हूँ, ये हकीकत भी है, ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, आप किसी भी चैनल को उठाकर देख लें, किसी भी गवर्नमेंट रिसोर्स को उठाकर पढ़ लें, तो वहाँ पर सब में यही बात है कि मनमोहन सिंह जी जो थे वो हमारे यहाँ सन 2008 में जो रिसेशन चल रहा था पूरे दुनिया में, उस रिसेशन से रिसेशन से Indian Economy को बचा ले गए थे। उनका एक अच्छा योगदान इसमें माना जाता है। इक्यानवे वाला जो एलपीजी आया है उसमें भी इनका मनमोहन सिंह जी का बहुत अच्छा योगदान था। तो यहाँ पर जो 2008 में सब प्राइम टाइम संकट आया है और इस संकट का लगभग पश्चिमी देशों पर भी असर पड़ा है और जो विकासशील देश जिन जिन लोगों ने इनसे कर्ज लिया तो उन पर भी असर पड़ा है। तो उसके बाद से वाशिंगटन सहमति वाली जो भी कंडीशंस हैं उनसे लोगों का विश्वास हट गया है, उनसे लोगों का विश्वास हट गया है। इसके विकल्प के रूप में लोगों ने फिर अन्य जो जो हैं प्रणालियां उन पर फोकस करना स्टार्ट कर दिया है, तो वो बाद में देखेंगे। पहले हम ये जान लेते हैं वाशिंगटन सहमति में क्या क्या था। वाशिंगटन सहमति में मूल रूप से 10 आर्थिक सुधार प्रस्तावित थे। सबसे पहला था वित्तीय अनुशासन, यानी आप जो भी फाइनेंस है, फाइनेंशियल से रिलेटेड जो भी आपके यहाँ ट्रांजेक्शन वगैरह हों, उनका एक यहाँ पर आपको लेखा जोखा अनुशासन होना चाहिए। यहाँ पर जो सार्वजनिक खर्च करेंगे उनकी प्राथमिकता को पुनर्निर्देशित करना है कि सार्वजनिक खर्च आपको कहाँ पर करना है, किन मदों पर करने हैं। ये तो नहीं है कि आप अर्थव्यवस्था में सार्वजनिक खर्चों को केवल और केवल आप रक्षा बजट पर लगा दें पूरा का पूरा, नहीं कल्याणकारी कार्य पर न लगा के रक्षा बजट पर पूरा लगा दें, ऐसा भी ना हो। कर सुधार करने हैं, कर सुधार का मतलब क्या है, तो टैक्स स्लैब वगैरह जो है, जिससे कि नई प्रणाली, नई जो है जो फर्म वगैरह है या फिर नई इकाइयाँ स्थापित होनी है उनको बाधा आ रही हो, तो ऐसे करों को आप हटाइए। ब्याज दर उदारीकरण कर करिए, यानी कि जो नई नई फर्में जो लोग खोलना चाह रहे हैं जिन्हें धन की आवश्यकता है, उनको आप ये कम दाम पर, कम जो है ब्याज पर या फिर कम कंडीशंस पर, यानी कंडीशंस ज़्यादा इतनी ज़्यादा स्ट्रिक्ट मत रखिए कि नई फर्मों को कर्ज मिल ही ना पाए, ब्याज दर उदारीकरण करिए। प्रतिस्पर्धापूर्ण विनिमय दर होनी चाहिए, यानी कि कहने का मतलब क्या है, देखिए आप सभी को पता होगा हमारे देश में भी बहुत सारी वस्तुओं को हम इंपोर्ट करते हैं। इंपोर्ट का मतलब होता है बाहर से मंगाते हैं। जैसे हमारे यहाँ सबसे कॉमन एग्जांपल क्या है, आपके हाथ में जो मोबाइल देख रहे हैं वो भी इंपोर्ट किया हुआ है, भारत का बना हुआ नहीं है। ये बात हम लोग जानते हैं, भारत का बना हुआ शायद हो किसी के हमारे पास हो, नहीं है, मोस्टली नहीं है, यानी मोस्टली हम बाहर से ही हमारा मोबाइल का इंपोर्ट होता है। अब एक मोबाइल जो बन रहा है भारत के अंदर, मान लीजिए एक मोबाइल जो है वो इंडिया के अंदर बन रहा है, उसकी कॉस्ट आ रही है नौ हज़ार रुपये, ठीक है। वहीं इंपोर्ट करने वाला जो मोबाइल है ये जो इंडिया में आके कितने का पड़ रहा है, ये सात हज़ार रुपये का पड़ रहा है। अब यहाँ पर मान लीजिए सरकार क्या करे, अपने भारतीय कंपनी को बचाने के लिए इस पर अच्छी खासी ड्यूटी लगा दे, अच्छा खासा यहाँ पर टैक्स लगा दे, तो क्या होगा? यहाँ पर ये मान लीजिए सरकार ने इस पर तीन हज़ार रुपये का लगा दिया आयात शुल्क, तो ये कितने का पहुंचा? ये तीन हज़ार रुपये के लगाने के बाद दस हज़ार रुपये का पहुंचा। यानी कहने का मतलब क्या है, ये प्रतिस्पर्धा हुई नहीं हुई। यानी सेम फीचर का मोबाइल जिसकी कीमत सात हज़ार रुपये विदेशी मोबाइल की थी, नौ हज़ार रुपये भारतीय मोबाइल की थी, गवर्नमेंट ये जरूर कर सकती थी कि कीमत में कीमत को समतुल्य करने के लिए दो हज़ार रुपये लगा देती तो तो जायज़ था, तो तो प्रतिस्पर्धा होती। अब गवर्नमेंट ने चूंकि इस पर इतनी ज़्यादा कस्टम ड्यूटी लगा दी है कि जिससे कि ये प्रतिस्पर्धा के मार्केट से दूर हो गया है प्रोडक्ट, तो ऐसा नहीं करना है, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। आप ये तो कर सकते हैं कि सेम फीचर वाला प्रोडक्ट है उसकी वैल्यू अपने यहाँ उत्पादित होने वाले उत्पादों के बराबर रख दें, ये तो हो सकता है, लेकिन आप ऐसा बिल्कुल नहीं कर सकते कि अपने यहाँ की प्रोडक्ट की वैल्यू कम दिखाएं और विदेशों से आने वाले प्रोडक्ट है उन पर बहुत ज़्यादा कस्टम ड्यूटी लगा लगा कर उनको महंगा कर दें। तो ऐसे में कहीं ना कहीं प्रतिस्पर्धापूर्ण जो मार्केट है वो क्रिएट नहीं होगा और कहीं ना कहीं विदेशी मार्केट, विदेशी जो उत्पाद है उनको एंट्री नहीं मिल पाएगी। तो यहाँ पर वही बात कही गई है, प्रतिस्पर्धापूर्ण विनिमय दर होनी चाहिए, यानी ऐसा नहीं होना चाहिए कि विनिमय दर गलत है। व्यापार का उदारीकरण हो, यानी कि व्यापार करने को अनुमति मिले, व्यापार जो करना चाह रहा है, चाहे विदेशों का व्यक्ति है, विदेशों की फर्में हैं जो व्यापार करने चाह रही हैं, उनको उदारीकरण मिले, उनके साथ ऐसा ना हो पक्षपात का व्यवहार हो। एफडीआई के अंतःप्रवाह का उदारीकरण हो, यानी कि जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है, प्रत्यक्ष विदेशी निवेश है, उसका भी यहाँ पर उदारीकरण हो, उसको भी यहाँ आने की अनुमति मिले। निजीकरण यानी प्राइवेटाइजेशन पर फोकस देना है। विनियमन, प्रवेश और विकास की बाधाओं को दूर करना है, यानी कि कैसे कंपनी जो आपने तमाम बाधाएं लगा दी हैं, जैसे आपने देखा छोटी कंपनियों के लिए आपको जो लाइसेंस लेनी है, लाइसेंस नीति को यहाँ पे हटा दिया गया था, तो वो सब चीज़ें यहाँ बताई गई हैं कि लाइसेंस नीति वगैरह खत्म कीजिए छोटी फर्मों के लिए, उन्हें डायरेक्ट जो अपनी फर्में स्थापित करने की यहाँ पर परमिशन दीजिए। इसके अलावा लाइसेंस जो प्रणाली है वो कुछ कुछ एक फर्में जो हैं उन्हीं तक सीमित रखिए, तो इस तरह की बात यहाँ पर कही गई। संपत्ति अधिकारों की सुरक्षा, यानी कि जो भी परिसंपत्तियाँ वो सृजन हो रहा है, ऐसा ना हो गवर्नमेंट अपने अपनी मनमर्जी से उन सब परिसंपत्तियों पर कब्जा जमा ले, ऐसा बिल्कुल ना हो। उनके संपत्ति अधिकारों की सुरक्षा, उनके असेट की सुरक्षा भी होनी चाहिए। तो इस तरह की बातें यहाँ पर वाशिंगटन सहमति में कही गई थी। अगली सहमति है अब आपकी बीजिंग सहमति। अब आपने ये तो देख लिया कि 2008 में जो सब प्राइम जो आया संकट आया, और उस संकट के बाद जो वाशिंगटन सहमति के विचार थे वो कहीं ना कहीं फीके पड़ गए। यानी सभी अर्थव्यवस्थाएं जो थी, यानी पश्चिमी अर्थव्यवस्थाएं हुई या विकासशील देश जिन्होंने जो है वहाँ से कर्ज लिया था आईएमएफ वगैरह से, विश्व बैंक से, तो उनका भी जो विश्वास था वो यहाँ से हट गया है, यानी वाशिंगटन सहमति से उनका विचार हट गया है। अब उनका ध्यान किसकी ओर गया है? उनकी उनका ध्यान गया है चाइना की ओर। अब चाइना की अगर हम बात कर रहे हैं तो आपको यह तो पता होगा चाइना में उन्नीस सौ उनचास से लेकर 1976 तक यहाँ पर साम्यवादी व्यवस्था रही है, साम्यवादी आर्थिक प्रणाली रही है। और यहाँ पर ये साम्यवादी आर्थिक प्रणाली लागू करने वाले व्यक्ति थे जिनका नाम था माओ जेडोंग। इनका नाम आपने सुना भी होगा इतिहास में, इनका नाम था माओ जेडोंग। तो माओ जेडोंग ने अपने यहाँ साम्यवादी व्यवस्था रखी है। तो साम्यवादी व्यवस्था के बारे में आप पहले ही पढ़ चुके हैं कि साम्यवादी व्यवस्था में क्या क्या खामियां थी और उन खामियों की वजह से जो है देश में भारी आर्थिक संकट भी क्रिएट हो गया। 1976 में होता यह है कि माओ जेडोंग की मृत्यु हो जाती है और माओ जेडोंग की मृत्यु होने के बाद डेंग जियाओपिंग यहाँ पर जो है सत्ता में आ जाते हैं और डेंग जियाओपिंग जो है इन्होंने जो है जो साम्यवादी व्यवस्था वाली पॉलिसी है उसको चेंज कर दिया है। उसको चेंज करने के बाद इन्होंने ओपन डोर पॉलिसी यहाँ पर लगा दी है। ओपन डोर पॉलिसी का मतलब क्या है कि अपनी अर्थव्यवस्था के दरवाजे हम सभी के लिए खोल रहे हैं। और ऐसे करके इन्होंने भारी भारी जो उपक्रम जो थे, जो कि अमेरिकन कंपनियां थी, यूरोपीय कंपनियां थी, उनको अपने यहाँ आमंत्रित किया। अब अमेरिकन और यूरोपीय कंपनियां चाइना में क्यों जाएंगी? चाइना में जाने के कई रीजन थे। पहला रीजन तो ये था यहाँ पर भारी वर्कफोर्स है और वो भी वर्कफोर्स जो है बहुत सस्ते दामों पर मिल रहा है, यानी हम कह सकते हैं कि लेबर जो है वहाँ पर लेबर हमें बहुत ज़्यादा मिल रही है क्योंकि जनसंख्या अच्छी खासी थी चाइना की, तो लेबर श्रम भी बहुत सस्ता था। तो इस वजह से एकदम कंपनियाँ जो अमेरिका में कंपनियाँ आती हैं, अमेरिका वगैरह वाली कंपनियाँ तत्काल वहाँ पर पहुँच गई हैं, तत्काल उन्होंने वहाँ पर अपने संयंत्र लगाने स्टार्ट कर दिए हैं। तो हमें यहाँ पर देखने को मिलता है चाइना एकदम आने वाले 10 या 15 सालों के अंदर अंदर एक बहुत बड़ा दुनिया भर में मैन्युफैक्चरिंग हब बनकर उभरा है। तो चाइना का जो विकास इस तरह का हुआ था, चाइना का इस तरह का जो विकास हुआ था वो कहीं ना कहीं दुनिया भर की अन्य अर्थव्यवस्थाओं को भी कहीं ना कहीं ललचा रहा था। सबके लिए एक प्रश्न तो खड़ा हो गया कि चाइना ने इतने कम समय में कैसे अपने आप को मैन्युफैक्चरिंग हब बना दिया, कैसे एकदम उभर के सामने आया जो कभी अर्थव्यवस्था साम्यवादी हुआ करती थी, अब एकदम कितनी बड़ी अर्थव्यवस्था कैसे बन गई। तो जब वाशिंगटन सहमति से लोगों का जो ध्यान कहीं ना कहीं कम होने लगा है, वाशिंगटन सहमति के विचार लोगों के गले में अब नहीं उतर रहे हैं, तो लोगों लोगों को लगा है कि भाई चाइना वाला जो मॉडल है वो कहीं ना कहीं अपनाया जाए। तो यहाँ पर बीजिंग सहमति में है कुछ नहीं, हम यहाँ पर वही सब चीज़ें देखेंगे कि बीजिंग सहमति अपनाने के विचार जो हैं कहाँ से लाए गए हैं, क्यों लाए गए हैं, वो हम यहाँ पर इसमें देखेंगे। तो यहाँ वही वही बताया गया है, इसके अंतर्गत उन आर्थिक नीतियों को शामिल किया जाता है जिसका अनुसरण डेंग जियाओपिंग द्वारा वर्ष 1976 से किया गया। यानी कि मैंने आपको बता दिया ओपन डोर पॉलिसी वाला जो इन्होंने किया था कॉन्सेप्ट, जिसके तहत अपनी अर्थव्यवस्था को इन्होंने ग्लोबली सभी के लिए खोल दिया था। और ऐसे करके आप देखेंगे चाइना जो है कहीं ना कहीं मैन्युफैक्चरिंग हब में पूरी दुनिया में छा गया है। इसे विकासशील अर्थव्यवस्थाओं के लिए वाशिंगटन सहमति के विकल्प के रूप में देखा जाता है। यानी कि जो बीजिंग सहमति है, बीजिंग सहमति में जो विचार रखे गए हैं चाइना के मॉडल को अपनाने के, वो विचार कहीं ना कहीं वाशिंगटन सहमति के विकल्प के रूप में देखे जाते हैं। सन 2004 में यहाँ पे एक व्यक्ति हुए हैं जिनका नाम है जोशुआ कूपर रेमो। तो इनके द्वारा बीजिंग सहमति का प्रस्ताव रखा गया है और इसे चीनी आर्थिक विकास का मॉडल भी कहा जाता है। यानी इन्होंने सबसे पहले प्रस्ताव ये रखा है 2004 में जोशुआ कूपर रेमो ने कि हम वाशिंगटन सहमति की जगह जो चाइना वाला जो आर्थिक मॉडल है उसको उसको क्यों नहीं अपना लेते हैं। अगर हम उसको अपना लें, जो विकासशील अर्थव्यवस्थाएं हैं, चाइना वाला मॉडल अगर अपनाने लगे तो हमें क्या लाभ नहीं मिलेगा। तो ऐसे करके यहाँ पर वाशिंगटन की जगह, वाशिंगटन सहमति के विचारों की जगह जो बीजिंग सहमति वाला विचार है ये पनपाने लगा है और कहीं ना कहीं लोग इसको वाशिंगटन सहमति के विकल्प के रूप में भी देख रहे हैं। अब बीजिंग सहमति के जो विचार थे, या बीजिंग कह सकते हैं चाइना का जो मॉडल है इकोनॉमी वाला, वो कैसे पनपाया वो भी देख लेते हैं। ये मॉडल जो है तीन स्तंभों पर आधारित माना गया है चाइना वाला।
पहला है अनवरत प्रयोग और अन्वेषण। देखिए एक बात आप ये बात तो देखेंगे, चाइना ने लगभग हर सेक्टर में, चाहे वो एक सुई की नोक हो या टेक्नोलॉजी का कोई भी आयाम हो, टेक्नोलॉजी की कोई भी गैजेट हो, उसने हर जगह अपने प्रयोग किए हैं, लगातार लगातार नई नई रिसर्च की है, इन्वेंशन किए हैं। यानी चाहे वो बेशक उसके जैसा प्रोडक्ट ना बना पाया हो, लेकिन उसने बनाने की कोशिश जरूर की है। ये सबसे इंपॉर्टेंट बात आपने देखी होगी, नोटिस भी किया होगा कि कोई भी सामान अमेरिका में बनता हो, चाइना ने तो तुरंत उसकी नकल जरूर की है, चाहे वो बिल्कुल वैसा बिल्कुल नहीं बना पाया हो एक्यूरेट, लेकिन उसने बनाया जरूर है। यही उसकी सबसे इंपॉर्टेंट बात है। तो चाइना ने क्या किया, दुनिया भर में जो भी सामान बनाया जाता था, जैसे खिलौने हैं, हमारे भारत के खिलौने हुए, उसने यानी यानी आप यहाँ तक देख लीजिए, चाइना ने इतना तक अवसर ढूंढ लिया कि भारत में जो दिवाली के मौके पर झालरें जो होती हैं, इलेक्ट्रिक झालर, उसने उस तक वो भी बनाना स्टार्ट कर दिया। और आपको ये अगर पूरा उठाकर देखें, अगर आप आर्थिक सर्वेक्षण वगैरह उठाकर देखें, तो झालर झालर दिवाली के टाइम पर लगभग नब्बे से पचानवे फीसद झालर जो है आपकी चाइना से ही आती है। अगर आप आंकड़े उठाकर देखें, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, आंकड़े बता रहे हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे चाइना ने किस तरह से लगातार प्रयोग अपने जारी रखे हैं और छोटी से छोटी, बारीक से बारीक चीज़ों पर भी फोकस किया है। उसका मानना यही है कि हमें कैसे भी करके बाजार पर एकाधिकार जमाना है, तो इसलिए उसने अपने आप की अनवरत प्रयोग और अन्वेषण अपने आप जारी रखे। दूसरी बात यह, शांतिपूर्ण आर्थिक वृद्धि के साथ साथ क्रमिक सुधार। देखिए आप सभी को ये मालूम है वहाँ पर उन्नीस सौ उनचास से लेकर छिहत्तर तक एक साम्यवादी मॉडल रहा है और साम्यवादी मॉडल में राज्य ने वहाँ पर भूमिका निभाई है। अब चूंकि यहाँ पर अब मिश्रित अर्थव्यवस्था वाला मॉडल अपना लिया गया है, तो मिश्रित अर्थव्यवस्था वाले मॉडल में इन्होंने क्या किया है, कुछ चीज़ें तो जो है प्राइवेट सेक्टर के लिए खोल दी हैं और बाद बाकी जो लोग हैं उनके लिए समाजवादी विचार जो है वो भी बन पाए हैं। समाजवादी जो कल्याणकारी योजना है वो भी जारी रखी हैं ताकि जो गरीब तबके के लोग हैं उनको भी कहीं ना कहीं जो कह सकते हैं उनका भी कल्याण हो सके, तो उनके लिए भी यहाँ पर क्रमिक सुधार ये लगा इन्होंने लाए हैं। थर्ड है यहाँ पर सौभाग्य निर्णय, यानी सेल्फ डिटर्मिनेशन के साथ ही चुनिंदा विदेशी विचारों को अपनाना। देखिए डिटर्मिनेशन का मतलब होता है यहाँ पर दृढ़ निश्चय। आप सभी को मालूम होगा जैसे जैसे आगे अर्थव्यवस्थाएं बढ़ी हैं सारी, तो दुनिया भर के तमाम अर्थशास्त्रियों ने अपने अपने तर्क दिए हैं, अपने अपने विचार दिए हैं अर्थव्यवस्थाओं को जो है कंट्रोल करने को लेकर, अर्थव्यवस्थाओं को विस्तार करने के लिए। तो चाइना वालों ने ये किया है, दुनिया में जितने भी अच्छे विचार रहे हैं अर्थव्यवस्थाओं में मॉडिफिकेशन से रिलेटेड या फिर अर्थव्यवस्थाओं को ग्रो करने से रिलेटेड, इसने उन विचारों को एडॉप्ट किया है, उन पर प्रयोग किया है। तो यही रीजन है चाइना आज की डेट में सबसे आगे पहुंच गया है। तो ये सब चाइना के बारे में है। तो चाइना के बारे में आपने ये देख लिया। अब देखिए ऐसा नहीं है कि भाई ये चाइना वाला जो बीजिंग सहमति वाला विकल्प था वास्तव में आइडल है, आइडल तो नहीं है, क्योंकि चाइना में आपने अगर यहाँ पर हम देखें चाइना का जो प्रोडक्शन वगैरह है ये अपने आप में दुनिया भर में कहीं ना कहीं एक अपने आप में स्पेसिफिक रोल रखता है। यानी चाइना के मुकाबले आप, यानी चाइना का मुकाबला कोई और देश कर ही नहीं सकता है। दूसरी बात यह, चाइना कई विचारकों का मानना ये भी ये भी है यहाँ पर कि चाइना का जो बाजार है वास्तव में बाजार है ही नहीं, यहाँ पे बाजार की मृत्यु है। क्यों? चाइना में पहली बात तो डेमोक्रेसी है नहीं, लोकतंत्र है नहीं, केवल एक ही पार्टी की सरकार है। तो एक पार्टी की सरकार जो भी आर्थिक नियम बना देती है वही लोगों को मान्य होते हैं। तो यहाँ पर एक तरह से हम देख सकते हैं चाइना के अंदर ओपन बाजार तो है ही नहीं, यानी पूरा राज्य का ही यहाँ पे कब्जा है। यहाँ पर तमाम जो अर्थशास्त्री वगैरह हैं उनका भी मानना था कि यहाँ पर राजनेतृत्व की वृद्धि का उदय हुआ है ऐसे करके। तो कुछ लोग इसे आइडल मॉडल मानते हैं, कुछ लोग इसमें भी आलोचना ढूंढते हैं। और मैंने आपको पहले ही बताया है, आप किसी भी मॉडल को उठाकर देख लें, कोई भी मॉडल अपने आप में आइडल नहीं है, आदर्श नहीं है, हर मॉडल में कुछ ना कुछ कमियां जरूर आपको मिल जाएंगी। तो वही यहाँ पर है कि यहाँ पर चाइना वाला मॉडल भी जो है चाइना चाइना के लिए तो सही है। अब चाइना वाला मॉडल अगर हम भारत में लागू कर दें तो ये कहना असंभव हो जाएगा कि भारत में भी ये मॉडल काम करेगा या नहीं करेगा। तो यही विचार तमाम अर्थव्यवस्था वाले जितने भी लोग हैं, जितना राज, जितने राजनेता हैं या अर्थशास्त्री हैं, उनके माइंड में बार बार यही विचार आ रहा है कि चाइना के मॉडल की बात तो की जा रही है, क्या वास्तव में चाइना वाला मॉडल हमारे देश में काम करेगा? तो ये बात स्पष्ट नहीं हो पा रही है। तो इसलिए चाइना वाले मॉडल पर भी बहुत सारी अर्थव्यवस्थाओं ने काम नहीं किया। हाँ, हालांकि कुछ विचारों को यहाँ से अडॉप्ट जरूर किया, लेकिन पूरी तरह से किसे अडॉप्ट नहीं किया किसी ने भी। आगे बढ़ते हैं, अगली सहमति है सेंटियागो सहमति। सेंटियागो सहमति भी बिल्कुल इसी तरह वाशिंगटन सहमति के विकल्प के रूप में इसको बाद में प्रपोज किया गया है और इसका प्रस्ताव जो रखा गया है वो विश्व बैंक समूह के नौवें अध्यक्ष थे जेम्स वोल्फेंसन, इनके द्वारा सेंटियागो शहर में इसका प्रस्ताव रखा गया है जेम्स के द्वारा। इनका मूल उद्देश्य क्या था? इसका मूल उद्देश्य यही था कि विकासशील अर्थव्यवस्थाओं के लिए सामाजिक और आर्थिक दोनों स्वरूपों का समावेश। यानी कहने का मतलब क्या है कि विकासशील अर्थव्यवस्थाएं जो है आर्थिक रूप से भी सशक्त बने, साथ ही साथ उनका सामाजिक जो है, सामाजिकता वाले जो काम है उनके, वो भी रुकावट उनमें ना आए। यानी कि कहीं ना कहीं जैसे हम देख सकते हैं मिश्रित अर्थव्यवस्थाओं में जो होता है, यानी कुछ हस्तक्षेप राज्य भी करता है, नहीं राज्य जो है, जो ऐसे लोग हैं जो वास्तव में खाद्यान्न नहीं खरीद सकते हैं या फिर अपनी उत्तरजीविता के लिए बुनियादी आवश्यकता वाली वस्तुएं नहीं खरीद सकती हैं, तो राज्य उनके लिए कुछ कल्याणकारी योजनाएं वगैरह चलाता है जिसको सामाजिक में रख सकते हैं। और आर्थिक में मतलब क्या है कि पूंजीवादी, आपने देखा होगा, सॉरी, मिश्रित अर्थव्यवस्थाओं में पूंजीवादी मॉडल को भी थोड़ा बढ़ावा दिया जाता है ताकि उनके यहाँ एक बैलेंस बना रहे। तो वही यहाँ पर उद्देश्य ये है कि यहाँ पर हमें सामाजिक और आर्थिक दोनों स्वरूपों का समावेश करना है इस मॉडल के तहत। और इस विकास के मॉडल को साकार रूप देने के लिए विश्व बैंक द्वारा आर्थिक सहायता देने के साथ साथ सूचना तकनीक की अपार शक्ति के उपयोग पर बल दिया गया। यानी कि ये जो सैंटियागो मॉडल है इसके लिए विश्व बैंक ने भी प्रपोजल किया, विश्व बैंक ने भी ये कहा कि भाई आप लोग ये मॉडल अपनाइए और कहीं ना कहीं वाशिंगटन सहमति के विकल्प के रूप में मॉडल पेश किया गया है। और साथ ही साथ इसके लिए विश्व बैंक ने सपोर्ट देने की बात कही, सूचना तकनीक यानी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी को बढ़ावा देने की बात की ताकि ये मॉडल जो है लगातार आगे बढ़ सके। कहीं ना कहीं हम ये इसे देख सकते हैं ये मिश्रित अर्थव्यवस्था के संदर्भ में एक संशोधित मॉडल के रूप में है। तो यहाँ पर इस दिशा में कार्य करते हुए विश्व बैंक के द्वारा एक नॉलेज बैंक की स्थापना की गई। यहाँ इसी के तहत यानी एक ज्ञान बैंक की संरचना का विकास भी किया गया इसके तहत। साथ ही साथ भारत ने भी इससे प्रेरित होकर, भारत सरकार द्वारा भी इससे प्रेरित होकर सन 2002 में यहाँ पर तीसरी पीढ़ी के आर्थिक सुधारों की शुरुआत की गई। यानी सैंटियागो सहमति के विचार भारत की, भारत के यहाँ पर प्रधानमंत्री जी को भी उस समय पसंद आए, तो उन्होंने उन्होंने भी क्या किया, इससे प्रेरित होकर उन्होंने भी इसके जो सुधार हैं वो अपने यहाँ अपने इकोनॉमी में अपनाए हैं। तो ऐसे करके हमारे यहाँ आप देखेंगे सन 2002 में तीसरी पीढ़ी के आर्थिक सुधारों की यहाँ पर स्टार्टिंग हुई है, शुरुआत हुई है। तो ये था आपका सैंटियागो सहमति।
अब आपकी अगली हेडिंग आती है राष्ट्रीय आय, नेशनल इनकम। वास्तव में नेशनल इनकम होती क्या है ये हम यहाँ पर देखेंगे। देखिए, नेशनल इनकम मापने का प्रयास जो है कई बार किया जा चुका है, लेकिन वो प्रयास सारे जो रहे हैं वो असफल रहे हैं। फिर एक अमेरिकी अर्थशास्त्री हुए थे साइमन कुजनेट्स, इनको नोबेल भी मिल चुका है। इनको आप इसी क्षेत्र में यानी राष्ट्रीय आय की गणना करने के लिए उन्नीस सौ इकहत्तर में नोबेल प्राइज से भी सम्मानित किया गया है, ध्यान रखना आप लोग। तो काफ़ी फेमस ये अर्थशास्त्री हैं साइमन कुजनेट्स। तो इन्होंने सबसे पहले प्रयास किया है, यानी कि सबसे पहले तो नहीं बोलेंगे हम, अमेरिका में एक सफल प्रयास इन्होंने ही किया है। इन्होंने देश की प्रगति का आकलन करने के लिए सबसे पहले इसी विधि का प्रयोग किया है, इस विधि का निर्माण किया है। तो कुजनेट ने जो इस विधि के प्रयोग में देश की जो घरेलू और राष्ट्रीय आय को सकल और निवल यानी ग्रॉस और नेट रूपों में माप करने के लिए चार स्पष्ट अवधारणाएं दी हैं, जीडीपी, एनडीपी, जीएनपी और एनएनपी। इनका विकास किया है, यानी देश की जो इकोनॉमी है या राष्ट्रीय आय है इसको हम कैसे मापें, तो इसको नापने के मापने के लिए इन्होंने चार तरह की अवधारणाओं का विकास किया, इसमें जीडीपी है, एनडीपी है, जीएनपी है और एनएनपी है। इन चारों के बारे में आप अभी आगे विस्तार से देखेंगे। सकल का मतलब होता है ग्रॉस, निवल का मतलब होता है नेट यानी शुद्ध प्योर रूप में कितना है। तो यहाँ पर हम अब वही चीज़ें चार जो इनकी अवधारणाएं इन्होंने बनाई हैं, जिनका विकास किया है, वो हम यहाँ पर अब देखेंगे। सबसे पहले बात करते हैं जीडीपी, जिसे हम सकल घरेलू उत्पाद यानी कि ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट के नाम से भी जानते हैं। कई बार, काफ़ी बार चर्चा में रहता है ये जीडीपी जीडीपी और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक भी है। जीडीपी होता क्या है? जीडीपी जो है किसी भी अर्थव्यवस्था में एक वर्ष में उत्पादित सभी वस्तुओं और सेवाओं का अंतिम मौद्रिक मूल्य होता है। देखिए यहाँ पर जो मैंने अंडरलाइन किया है वो आप ध्यान से पढ़ना कि जीडीपी क्या है। किसी एक अर्थव्यवस्था में पूरे एक साल के दौरान जितनी भी चीज़ें उत्पादित हो रही हैं उन उत्पादित होने वाली वस्तुओं और सेवाओं का अंतिम मौद्रिक मूल्य है। इसको हम कैलकुलेट करके जीडीपी की निकालते हैं। भारत की बात करें तो आप सभी को पता होगा कि भारत में हमारा वित्तीय वर्ष जो है एक अप्रैल से स्टार्ट होता है और इकतीस मार्च को हमारी एंडिंग होती है। हमारा वित्तीय वर्ष ऐसे ही चलता है, ये बात आपको पता होगी। जीडीपी की बात करें तो जीडीपी में ग्रॉस का मतलब क्या होता है? ग्रॉस का मतलब यहाँ पर वही होता है जो गणित में आपका टोटल यानी कुल। ठीक है, टोटल तो हम एक्यूरेट के लिए लगाते हैं, यानी कि हमारे पास मान लीजिए कोई संख्या है पाँच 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 प्लस पाँच दस होगा, ये तो एक्यूरेट संख्या है, इसके लिए टोटल यूज करते हैं। ग्रॉस का मतलब क्या होता है? क्योंकि इतनी बड़ी जीडीपी का आकलन कर रहे हैं, जीडीपी की माप कर रहे हैं, तो यहाँ पर आंकड़े ऑब्वियस सी बात है हमारे पास एक्चुअल तो आ नहीं सकते हैं, लेकिन फिर भी एक एग्रीगेट आंकड़े हमारे पास आ जाते हैं, उनको जोड़कर हम जीडीपी निकालते हैं, आकलन करते हैं, इसलिए हम यहाँ पर ग्रॉस शब्द का इस्तेमाल करते हैं। तो हम यहाँ पर टोटल मैंने लिख जरूर दिया है, लेकिन टोटल जो शब्द है वो मैथमेटिकल रूप से इस्तेमाल होता है, लेकिन अर्थशास्त्र में हमेशा ग्रॉस का इस्तेमाल होगा। यानी कि एक हम समतुल्य मान लेते हैं कि हाँ भाई हमने जो वैल्यू ली है समतुल्य है, पैरेलल है, इसके बराबर है लगभग, तो इसलिए हम ग्रॉस का इस्तेमाल करते हैं। डोमेस्टिक का मतलब होता है देश और उसकी पूंजी से होने वाली जो आर्थिक गतिविधि है उसको हम डोमेस्टिक में रखते हैं। प्रोडक्ट का मतलब आप जानते हैं वस्तु और सेवा होता है। और यहाँ पर अंतिम का जो आ गया यानी फाइनल जिसे हम बोलते हैं, इसका मतलब होता है किसी भी उत्पाद में अब वैल्यू एडिशन का कोई मौका नहीं है, यानी कि हम जो यहाँ पर अंतिम वैल्यू ले रहे हैं, यानी कि जो वैल्यू मार्केट में बिक रही है, जो जिस वैल्यू पे बिक रहा है प्रोडक्ट, हम वो अंतिम वैल्यू ले रहे हैं। अब इसमें कोई और वैल्यू एडिशन नहीं होगा, यानी ना तो और कोई चार्ज यहाँ पर ऐड होगा, ना ही चार्ज इसमें कोई घटाया जाएगा। तो ऐसे करके यहाँ पर जीडीपी में ये चार बातें समाहित हो जाती हैं। तो ऐसे करके जीडीपी की आपने यहाँ पर देख ली। अब जीडीपी की बात करें, जीडीपी का आकलन जो है ये राष्ट्रीय निजी उपभोग, सकल निवेश, सरकारी और व्यापारिक निर्यात आयात जो होता है, इनके योगफल के द्वारा किया जाता है। यानी जीडीपी आकलन सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि एक देश के अंदर कंजम्पशन कितना हो रहा है, कितनी खपत हो रही है, इसके अलावा इन्वेस्टमेंट कितना है, सकल निवेश ग्रॉस इन्वेस्टमेंट कितना है, ये सरकारी खर्चे कितने हो रहे हैं, व्यापारिक रूप से हम निर्यात आयात कितना कर रहे हैं और निर्यात आयात के बाद हमारा अधिशेष, हमारा जो निर्यात आयात को घटाने के बाद वो कितना निकल रहा है, इन सबको योगफल के द्वारा भी हम अपनी जीडीपी निकाल सकते हैं। भारत में बात की जाए तो भारत में एक सेंट्रल स्टैटिस्टिक्स ऑफिस है, यहाँ पर सीएसओ है, ये साल में चार बार यानी कि जीडीपी का आकलन करता है। यानी कि हर तिमाही में हमारे यहाँ जो है जीडीपी का आकलन किया जाता है और हर साल में भी ये सालाना जीडीपी ग्रोथ के आंकड़े जारी करता है। यानी सीएसओ जो है सालाना भी जीडीपी के आंकड़े जारी करता है और वैसे एक वर्ष में चार बार यानी हर तिमाही पर जीडीपी का आकलन करता है। ये बात आप ध्यान रखिए। जीडीपी का आकलन जो होता है वो नॉमिनल और रियल टर्म में होता है। यानी कि यहाँ पर हम कह सकते हैं एक तो वास्तविक टर्म में कि वास्तविक कीमतें कितनी है, वास्तविक का मतलब क्या है, चालू दर पर, चालू दर का मतलब ये है, देखिए यहाँ पर अभी आगे हम इसके चालू के बारे में और आधार वर्ष के बारे में पिछली बार जो आगे पढ़ेंगे, पिछली बार बोल रहा हूँ मैं, सॉरी। देखिए रियल टर्म में ये होता है कि हम एक साल ले लेते हैं, जैसे अभी मान लीजिए अभी आपका 2021 चल रहा है तो हमने मान ली 2020 में जो कीमतें हैं प्रोडक्ट की वो स्थिर हैं कीमतें हैं, 2020 की हमने कीमतें यहाँ पर ले ली और ये स्थिर कीमतें हैं 2020 की, और हमने 2021 में कोई भी प्रोडक्ट की कीमत हो उस पर उस पर जीडीपी नहीं निकाला बल्कि 2020 की कीमतों पर निकाला, तो ये रियल टर्म हो गया। नॉमिनल का मतलब क्या होगा, 2021 में जो कीमतें चल रही हैं किसी प्रोडक्ट की उसको ध्यान में रखकर हमने जीडीपी निकाला है तो ये नॉमिनल हो जाएगा। यानी कि यहाँ पर वही कहा गया है कि नॉमिनल टर्म में यह सभी वस्तुओं और सेवाओं की मौजूदा कीमतों पर वैल्यू है, यानी मौजूदा कीमत पर उनकी वैल्यू क्या है, यानी कि वर्तमान समय में उनकी वैल्यू क्या निकल कर आ रही है उस पर जीडीपी निकालते हैं। रियल टर्म में हम आधार वर्ष यानी कि जिसे हम बेस ईयर का कॉन्सेप्ट कहते हैं, तो बेस ईयर के संबंध में हम यहाँ पर महंगाई के सापेक्ष में एडजस्ट करके इसे निकालते हैं और ऐसे करके रियल जीडीपी हम निकालते हैं। तो ये अभी आगे आप डिटेल में देखेंगे नॉमिनल और रियल टर्म वाला कि ये गणना कैसे होती है, कैसे हम इसका वैल्यू निकालते हैं, वो हम आगे देखेंगे। देखिए यहाँ पर जीडीपी में कुछ और बातें भी मैंने ऐड की हैं। यहाँ पर जीडीपी का डेटा जो है आपका मेनली आठ सेक्टरों से इकट्ठा किया जाता है, जिसमें कृषि, manufacturing, electricity, gas supply, mining और इसके अलावा क्वेरिंग, वानिकी और मत्स्य, होटल, कंस्ट्रक्शन, ट्रेड और कम्युनिकेशन, फाइनेंसिंग, रियल एस्टेट और इंश्योरेंस, बिजनेस सर्विसेज, कम्युनिटी, ऐसे करके ये यहाँ पर लगभग आठ सेक्टर यहाँ पर निकल कर आते हैं समाहित होकर, और आठ सेक्टरों से यहाँ पर मेनली डेटा इसका कलेक्ट किया जाता है।
बात करें जीडीपी की, देखिए जीडीपी अपने आप में आदर्श मानक नहीं है, आदर्श मापन की इकाई नहीं है जीडीपी। जीडीपी की बहुत सारी खामियां हैं। पहली बात यह है जीडीपी में यहाँ पर जो आपका इन्वायरमेंट वाला इफेक्ट है इसकी परिकल्पना नहीं की जाती है कि भाई जो उत्पादन हो रहा है उससे हमारे पर्यावरण को क्या क्षति पहुंच रही है, पर्यावरण को क्या नुकसान पहुंच रहा है, इसकी परिकल्पना या इसकी जो मापन है वो इसमें नहीं किया जाता है। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है। दूसरी बात यह है, ये भी पॉइंट है कई कई बार इंपॉर्टेंट है और बहुत बार मैंने बताया भी है, नाइन टेंथ में कई बार बताया है, जीडीपी में अवैतनिक सेवाएं शामिल नहीं है। अवैतनिक का मतलब क्या होता है, घर में काम करने वाली आया हुई या घर में आपकी जो माता जी सुबह शाम आपको जो खाना बना के खिलाती हैं, उनकी जो कमा उनका जो कार्य है वो इसमें काउंट नहीं होता है। ये सबसे बड़ी इसकी खामी है और कई अर्थशास्त्री इसकी आलोचना भी करते हैं कि आप अवैतनिक क्रियाएं जो है वो शामिल क्यों नहीं करते हैं। तो अवैतनिक क्रियाएं इसमें शामिल नहीं होती हैं, इसमें वेतन वाली क्रियाएं जिसमें कहा जाए मुद्रा का परिगमन होता है वही क्रियाएं इसमें शामिल की जाती हैं। अगली बात यह है कि जीडीपी डेटा में असंगठित क्षेत्र की स्थिति का पता नहीं चलता है, क्योंकि यहाँ पर हमने पिछली अभी यहाँ पर स्लाइड में देखा है कि यहाँ पर मेनली आठ सेक्टरों का डाटा हम उठा लेते हैं। तो आठ सेक्टर तो बड़े बड़े सेक्टर हमने उठा लिए, लेकिन जो असंगठित क्षेत्र, असंगठित क्षेत्र का मतलब क्या है, मान लीजिए कोई रेहड़ी लगाने वाला है, कोई ठेले पे फल बेचने वाला है, कोई और छोटे से छोटा सा काम करने वाला है, तो वो क्या कर रहा है, वो कितने कमा रहा है, उसका आकलन इसमें नहीं किया जाता है। असंगठित क्षेत्र को हम इसमें ऐड नहीं करते हैं। अगली बात और अगला पॉइंट, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर यह है कि यह परिमाणात्मक दृष्टिकोण है, इससे देश के अंदर उत्पादों और सेवाओं की गुणवत्ता के स्तर का पता नहीं चल पाता है। देखिए जीडीपी का बढ़ना ये नहीं है कि हमारे यहाँ आर्थिक समृद्धि बढ़ रही है, कई बार आलोचना भी की जाती है जीडीपी का बढ़ना आर्थिक समृद्धि का बढ़ना नहीं है। यहाँ पर जीडीपी मान लीजिए जीडीपी देश की बहुत हाई हो गई, लेकिन हमारे देश में मान लीजिए जीवन की गुणवत्ता नहीं है, लोगों को बेहतर स्वास्थ्य सेवाएं नहीं मिल पा रही हैं, बेहतर जीवन की और भी विकल्प नहीं मिल पा रहे हैं, तो जीडीपी का हमारे यहाँ कह सकते हैं, जीडीपी का हमारे यहाँ जो आ, कह सकते हैं कल्याणकारी योजनाओं के लिए इससे कोई संबंध नहीं है। तो आप कभी ये आकलन ना करें कि जीडीपी हमारी बहुत बड़ी हो गई है तो हमारा देश एक कल्याणकारी देश होगा, सुखी देश होगा। जीडीपी का इन सबसे कोई संबंध नहीं है। तो यहाँ पर वही है, जीडीपी क्या है, एक परिमाणात्मक आंकड़ा दिखा रहा है। जीडीपी से हमें यह भी नहीं पता चलता है कि भारत के अंदर जो पैदा होने वाले उत्पाद हैं या फिर सेवाएं जो प्रोवाइड करवाई जा रही हैं वो कैसी, उनकी क्वालिटी कैसी है, ये भी पता नहीं चलता है। हमको एक मोटे मोटे रूप में हमें यहाँ पर क्या पता चल जाता है कि हाँ भाई अंक कितने आए हैं। यानी हम एक साफ साफ कह सकते हैं कि जो आपके किसी बच्चे का एग्जाम लिया जाता है पूरी साल में और एग्जाम के बाद आपके हाथ में जो मार्कशीट आती है तो मार्कशीट क्या बता देती है कि भाई फलाने सब्जेक्ट में आपने इतने अंक पाए, फलाने ने इतने पाए, फलाने में आपने इतने पाए। लेकिन वास्तव में बच्चे का व्यवहार का है, क्या व्यवहार का आकलन इससे हो जाएगा मार्कशीट से? नहीं होगा। तो वही जीडीपी का हाल है। जीडीपी से हमें ये आकलन तो पता चल जाता है कि भाई फलाने सेक्टर की ग्रोथ कितनी रही, ये, ये कितना रहा, लेकिन ना तो हमें इसकी गुणवत्ता का पता चलता है और ना ही ये पता चलता है कि लोग इसमें जो ये सेक्टर इतने ग्रोथ किए हैं क्या वास्तव में इन सेक्टरों में काम करने वाले लोग खुशहाल हैं या नहीं है, इस खुशहाली का भी पता नहीं चलता है। तो यहाँ पर वही है सेम जैसा स्टूडेंट के फेवर में है कि एक मार्कशीट जो है स्टूडेंट के बिहेवियर को नहीं दर्शाती है, तो वैसे ही जीडीपी जो है एक देश की समृद्धि को भी नहीं दर्शाती है। तो ये जीडीपी के ऋणात्मक तत्व हैं। तो जीडीपी के बाद बात होती है यहाँ पर शुद्ध घरेलू उत्पाद या निवल घरेलू उत्पाद, जिसे हम कहते हैं नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट एनडीपी।
एनडीपी कैसे प्राप्त होता है? देखिए, एनडीपी में हम क्या करते हैं, हम ये मान के चलते हैं कि कोई भी अर्थव्यवस्था हो और अर्थव्यवस्था में मौजूद जो मशीनरी वगैरह है, जो कोई उत्पाद वगैरह है, उसमें घिसावट होती है। घिसावट का मतलब क्या है? मान लीजिए कंपनी ने कोई मशीन लगाई तो ऐसा तो है नहीं कि मशीन वो है निरंतर काम करती रहेगी, उसमें खराबी भी आएगी, तकनीकी खराबी भी आएगी। कुछ साल बाद ये भी हो सकता है मशीन रिटायर हो जाए, मशीन काम करने योग्य ना रहे, आपको नई मशीन लगानी पड़े। तो इसे हम घिसावट बोलते हैं, जिसे हम डेप्रिसिएशन कहते हैं, यानी इसको हम घिसावट बोलते हैं, अर्थशास्त्र की भाषा में इसे डेप्रिसिएशन कहते हैं। तो एनडीपी में वही होता है। एनडीपी किसी अर्थव्यवस्था का वह जीडीपी है जिसमें से एक वर्ष के दौरान होने वाली घिसावट को घटाकर इसे प्राप्त किया जाता है। यानी एक वर्ष के दौरान अर्थव्यवस्था में कितनी घिसावट हुई है, कौन-कौन सी मशीनरी, कौन-कौन से उत्पाद अब काम करने योग्य नहीं रह गए हैं, तो उसको घटाकर हम यहाँ पर एनडीपी यानी कि नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट निकालते हैं। घिसावट की जो दर होती है वो वास्तव में सरकार निर्धारित करती है, यहाँ पर हम निर्धारित नहीं करते हैं। सरकार पूरी एक सूची जारी करती है, सरकार जारी करती है और भारत में सूची ये जारी करने का काम जो है ये केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय पूरी एक लिस्ट जारी करता है, सूची जारी करता है और इसके मुताबिक जो है विभिन्न उत्पादों में होने वाली जो गिरावट की दर है ये तय होती है कि कौन से उत्पाद में कितनी गिरावट की दर रहेगी। एक एग्जाम्पल ले लेते हैं हम यहाँ पर, जैसे हम एक घर के संदर्भ में ले रहे हैं एग्जाम्पल। आपके यहाँ जो घर की जो घिसावट है, हमारे यहाँ जैसे पक्का घर जो होता है, यानी कि जिसमें सीमेंट कंक्रीट वगैरह जो लगाया लगाकर सरिया वगैरह लगाकर घर बनाया जाता है, हमारे यहाँ हमारे यहाँ ये केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय मान के चलता है कि एक घर जो बनाया जा रहा है वो सौ साल तक रहेगा, सौ साल तक घर चलेगा। तो यहाँ पर घर की जो घिसावट रखी गई है वो एक परसेंट सालाना रखी गई है, यानी एक परसेंट की दर से यहाँ पर घर की घिसावट रखी गई है। ठीक है, यानी घर में आपका जो घर बना हुआ है, बिल्डिंग बनी हुई है, इमारत बनी हुई है, उसमें जो घिसावट की दर होगी, उसमें जो कमी आती जाएगी, उसकी गुणवत्ता में जो धीरे धीरे कमी आती जाएगी, वो एक परसेंट साल की दर से आती जाएगी, क्योंकि सौ साल रखा है इसका, यानी कि केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय ने इसकी लाइफ जो है सौ साल रखी है, सौ साल के हिसाब से एक परसेंट क्या हुआ, हर एक साल बाद एक परसेंट की गिरावट आती जाएगी यहाँ पर। तो ऐसे करके यहाँ पर यही जो केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय ये तय करता है कौन से वाहन की कितनी होगी, यानी कि जैसे आपने सुना होगा छः टायर वाले जो हैं वाहन हैं, बारह टायर वाले जो वाहन हैं, बड़े बड़े लोडर वाहन हैं, उनकी आयु कितनी होगी, एज कितने साल तक काम करेंगे, तो उन सब की घिसावट जो है ये केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय एक विस्तृत सूची जारी करता है और यहाँ पर उस अकॉर्डिंग ये बताता है कि इतनी इतनी घिसावट आएगी। तो ऐसे करके यहाँ पर यह दर तय की जाती है। एनडीपी हम निकालते कैसे हैं? एनडीपी में एनडीपी को हम जो जीडीपी होती है, यानी कि सकल घरेलू उत्पाद जो होता है जीडीपी, उसमें से इसमें घिसावट निकाल देते हैं। और घिसावट की दर कौन तय करता है? घिसावट की दर तय करता है केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय। तो ये घिसावट जो भी इनके घिसावट के आंकड़े रहते हैं उसको इसमें से घटा देते हैं। तो ऐसे करके हमारा निवल घरेलू उत्पाद या शुद्ध घरेलू उत्पाद हमें प्राप्त हो जाता है। बात करें यहाँ पर नोट वन की, तो यहाँ पर जो एनडीपी है ये किसी भी वर्ष में किसी भी अर्थव्यवस्था में जो एनडीपी हमेशा उस साल की जीडीपी से कम होगा। रीजन वही है, घिसावट हमेशा नकारात्मक ही होती है, घिसावट सकारात्मक थोड़ी ना होगी। भाई घर की आयु अगर घर की अगर पूरी एज जो है सौ साल आंकी गई है अब इसका मतलब ये थोड़ी ना घर जैसे जैसे ग्रो होगा वैसे वैसे उसकी एज और बढ़ती जाएगी, नहीं, कमी तो आएगी आएगी, यानी क्षरण तो होगा ही होगा। घर की जो गुणवत्ता है, घर का जो मटेरियल है उसमें क्षरण तो होगा ही होगा। तो यहाँ पर वही है, जब भी हम यहाँ पर एनडीपी निकालते हैं तो एनडीपी का जो फाइनल रिजल्ट रहता है वो जीडीपी से कम होता है। ये पहली बात नोट करने बात वाली बात यहाँ पर ये है। दूसरी बात यह है कि हम पूरी दुनिया भर की जो अर्थव्यवस्थाएं हैं, इवन एफ आईएमएफ है, यानी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड है, ये भी अर्थव्यवस्थाओं का कंपैरिजन करने के लिए एनडीपी का इस्तेमाल नहीं करता है। इसका रीजन है, देखिए एनडीपी का इस्तेमाल न करने का रीजन ये है कि दुनिया भर की जितनी भी अर्थव्यवस्थाएं हैं उन्होंने अपने यहाँ अलग अलग दर रखी है, घिसावट की दर जो अलग अलग रखी है, डेप्रिसिएशन की दर अलग अलग रखी है। अब जैसे एक एग्जाम्पल मैं यहाँ पर और लेता हूँ, घर का ही एग्जाम्पल लेता हूँ। आपके यहाँ आपके यहाँ लगातार अगर आप पूरे भारत का देखें तो मोस्टली आपके यहाँ भारत में जितनी भी जगह हैं वहाँ पर घर पक्के घर बनाए जाते हैं, यानी कॉन्क्रीट के घर बनाए जाते हैं। जबकि अमेरिका में ऐसा नहीं है, अमेरिका में घर लकड़ी से बनाए जाते हैं मोस्टली। वहाँ पर अमेरिका में घर, शहरों को अगर छोड़ दें तो जितने भी अमेरिका में घर आपको देखने को मिल जाएंगे लगभग सत्तर से अस्सी फीसद घर जो है वो लकड़ी से बनाए जाते हैं। तो ऑब्वियस सी बात है, लकड़ी से बनने वाले घर हैं या फिर अपने यहाँ कंक्रीट से बनने वाले घर हैं तो उनमें घिसावट की दर अलग अलग होगी। तो अमेरिका ने अपने यहाँ घरों की घिसावट की दर अलग रखी होगी, भारत ने अपने यहाँ अलग रखी है। तो ऐसे में अगर अमेरिका के आंकड़े भारत के आंकड़े से कंपेयर किए जाएंगे तो रिजल्ट हम यहाँ पे तुलना कर ही नहीं पाएंगे, क्योंकि अमेरिका की गिरावट दर अलग है, हमारे यहाँ गिरावट दर अलग है। तो इस वजह से इसका इस्तेमाल दुनिया की अर्थव्यवस्थाओं की तुलना के लिए नहीं किया जाता है, क्योंकि दुनिया की अलग अलग अर्थव्यवस्थाएं अपने यहाँ गिरावट के अलग अलग दर दरें निर्धारित करती हैं। इस वजह से हम इसका यहाँ पर तुलना नहीं करते हैं, इसको यूज करके तुलना हम नहीं करते किसी अर्थव्यवस्था की। ये आपके माइंड में क्लियर हो गया होगा। तो आपने एनडीपी भी अपने यहाँ देख लिया है। आगे बढ़ते हैं, अब है आपका सकल राष्ट्रीय उत्पाद यानी कि ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट जीएनपी जिसे हम बोलते हैं, इसको हम देखेंगे कि जीएनपी होता क्या है। देखिए जीएनपी जो है ये किसी भी अर्थव्यवस्था का जीएनपी जो होता है, सकल राष्ट्रीय उत्पाद, इसको जीडीपी में जो विदेशों से होने वाली आय होती है इसको जोड़कर हासिल करते हैं। यानी जीएनपी में हम क्या करते हैं, जीडीपी के साथ साथ जो विदेशों से आमदनी जो हमें हो रही है वो भी इसमें हम ऐड कर देते हैं और ऐसे करके हमारा सकल राष्ट्रीय उत्पाद निकल कर आता है। यहाँ पर हम देखेंगे इसमें देश की सीमा के बाहर होने वाली जो आर्थिक गतिविधियां हैं उनको भी शामिल कर लिया जाता है। यानी देश की सीमा के बाहर जो गतिविधियां हो रही हैं और उनके थ्रू हमें जो पैसा प्राप्त हो रहा है, हमें जो आर्थिक सृजन हो रहा है हमारे यहाँ, तो उसको भी इसमें ऐड कर लिया जाता है। ऐसे करके यहाँ पर जीएनपी निकाला जाता है। तो विदेशों से जीएनपी हमें कैसे प्राप्त होता है वो भी हम देख लेते हैं। यहाँ पर पहला है निजी प्रेषण। आपने देखा होगा कि आपके भारत की एक विशाल जनसंख्या जो है विदेशों में रहकर कार्य कर रही है। आप चाहे खाड़ी देशों की स्थिति देखें तो खाड़ी देशों में भी लगभग लगभग पंद्रह से सोलह लाख आपके यहाँ के वर्कर काम कर रहे हैं जो अपने परिवारों के लिए लगातार पैसा भेजते हैं। तो वो भी तो एक आय है, है या नहीं है। तमाम आप अगर अमेरिका की स्थिति देखें तो अमेरिका में लगभग चालीस परसेंट टेक ही जो है, चालीस परसेंट जो टेक जो जितने भी हैं, यानी गूगल, एप्पल, जितनी बड़ी बड़ी टेक्निकल कंपनियां हैं वहां पर सब भारतीय काम कर रहे हैं। तो जो जो भारतीय ये काम कर रहे हैं ये अपने अपने भारत को भी पैसा भेजते हैं। भारत में मतलब इनके परिवार हैं, फैमिली है, इनको पैसा भेजते हैं, तो सरकार को इनसे भी आमदनी होती है। तो इसको प्राइवेट रेमिटेंस कहा जाता है, यानी निजी प्रेषण कहा जाता है।
अगली बात है विदेशी ऋणों का ब्याज, यानी इंटरेस्ट ऑफ एक्सटर्नल लोन। अब ये क्या है ये भी जान लीजिए। जैसे मान लीजिए तमाम जो देश हैं, अब जैसे भारत से लोन लेने वाले देश कौन होंगे, यानी भारत से कम वाले होंगे देश, यानी छोटे छोटे देश जो भारत से लोन लेते हैं, जैसे मॉरिशस हुआ, भूटान हुआ, नेपाल हुआ। अब ये कुछ जरूरत पड़ने पर हमारे यहाँ से लोन ले लेते हैं, तो उस लोन पर जो इंटरेस्ट मिलता है वो इंटरेस्ट हमारी आय में जुड़ जाता है और वो भी हमारी एक आमदनी का जरिया बनता है। लेकिन ऐसा होता नहीं है प्रैक्टिकली, प्रैक्टिकली ऐसा होता नहीं है। क्यों? भारत भी विदेशों से ऋण लेता है, विदेशों से कर्ज लेता है, तो विदेशों से हम जितना कर्ज ले लेते हैं उतना हम किसी को दे नहीं पाते हैं। तो इस वजह से ये हमेशा ये वाला जो फैक्टर है वो ऋणात्मक ही रहता है, नेगेटिव में रहता है, ये पॉजिटिव में नहीं पहुंच पाता है। ये वाला जो फैक्टर हमारा हमारे यहाँ है यानी विदेशी ऋणों का ब्याज, ये हमेशा नेगेटिव में रहता है, हम इसमें पॉजिटिव में नहीं पहुंच पाते हैं। कहने का मतलब क्या है, हमारे यहाँ जो कर्ज का ब्याज है वो हमसे बहुत ज़्यादा पहुँच, हमें बहुत ज़्यादा चुकाना पड़ता है, तो इसलिए हमें ये प्राप्त हो नहीं पाता है इतना ज़्यादा। क्यों? प्राप्त तो हमें तब होगा जब हम कम किसी को लोन देंगे। हम हम उल्टा विदेशों से लोन ले रहे हैं, जब हम ही विदेशों से उल्टा लोन ले रहे हैं तो हम फिर क्या करेंगे, हम अपने आप जो ब्याज होगा उनको चुकाएंगे। तो इस वजह से ये हमारे यहाँ नेगेटिव में रहता है, पॉजिटिव में ये नहीं रह पाता है। विदेशी अनुदान, विदेशी अनुदान का मतलब क्या होता है, ये आपके संबंधों पर निर्भर करता है, किसी देश के विदेशों के साथ कैसे संबंध हैं। आपने देखा होगा तमाम जो विदेश, तमाम जो बड़े बड़े देश हैं वो, या फिर बड़ी बड़ी कंपनियां जो हैं ये अनुदान देती हैं, यानी कि डेवलपमेंट करने के लिए अनुदान देती हैं, और ये अनुदान दिए जाते हैं ताकि संबंध बेहतर बन सकें, किसी देश के साथ, किसी ग्रोइंग इकोनॉमी के साथ हमारे संबंध बेहतर बन सकें और भविष्य में हम एक बाजार की तरह उस इकोनॉमी का इस्तेमाल कर सकें। तो ऐसे करके ये अनुदान वगैरह भी मिलते हैं, तो ये अनुदान वगैरह ये भी हमारे यहाँ एक्सेप्ट किए जाते हैं। तो इस वजह से आप यहाँ पर देखेंगे कि ये तीन तरह से हमें यहाँ पर पैसा प्राप्त होता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है इनमें मदों में क्या है, इनमें धनात्मक होती है आमदनी, जबकि विदेशी ऋणों में जो है हमें ऋणात्मक ही होती है, वो हमने बता दिया, ऋणात्मक धनात्मक भी हो सकती है या फिर ऋणात्मक। वैसे अभी तक तो ऋणात्मक ही है। क्यों है? क्योंकि हमारे ऊपर कर्ज ज़्यादा है, हमने इतना ज़्यादा कर्ज बांटा नहीं है किसी देशों को, बल्कि कर्ज हमने विदेशों से लिया है, तो ये नेगेटिव में है। अब यहाँ पर ये अगर आप देखें तो यहाँ लिखा भी है नोट करके, इन तीनों अलग अलग मदों से होने वाली आमदनी धनात्मक या ऋणात्मक हो सकती है, धनात्मक भी हो सकती है या फिर ऋणात्मक भी हो सकती है। बात करें जीनी जीएनपी का जो कैलकुलेशन है वो कैसे होता है। जीएनपी का कैलकुलेशन, जीएनपी बराबर जीडीपी प्लस विदेशों से होने वाली आय, यानी विदेशों से आपके तीन स्रोतों से आय होती है वो आपको यहाँ पे ऐड कर रहे होंगे, और ऐसे करके आपका जो है जो जीएनपी है यानी सकल राष्ट्रीय उत्पाद है ये निकलकर सामने आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर यहाँ पर लिखा है नोट, भारत को विदेशों से ऋणात्मक आय होती है, लिहाजा भारत का जीएनपी हमेशा जीडीपी से कमतर होता है। यानी कहने का मतलब क्या है, क्योंकि भारत को मैंने बताया था आपको कि हम लोगों ने लोन इतना लिए ज़्यादा लिया हुआ है विश्व बैंक से, आईएमएफ से और संस्थानों से, तो हमें क्या उनका ब्याज देना पड़ता है, यानी उनका ब्याज हमें महीने महीने जो भी गवर्नमेंट का उनसे अनुबंध है उसके साथ ब्याज चुकाना पड़ता है। तो हमें हमारा जो जीएनपी है वो इस वजह से निगेटिव चला जा रहा है। तो यहाँ पर वही बताया गया कि भारत में भारत को विदेशों से ऋणात्मक आय हो रही है और लिहाजा भारत का जीएनपी जो है हमेशा जीडीपी से कमतर ही आपको निकलता है।
जीएनपी के उपयोग क्या है, जीएनपी के जो विभिन्न उपयोग है, जीएनपी हम क्यों मापते हैं, इसका रीजन क्या है, यानी कि सकल राष्ट्रीय उत्पाद को हम क्यों निकालते हैं, इसका रीजन क्या है। यहाँ पर सबसे पहला रीजन तो इसका बताया गया है, इसके आधार पर जो आईएमएफ है यानी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड है, देशों को उनकी क्रय शक्ति तुल्यता यानी परचेजिंग पावर पैरिटी के आधार पर रैंक करता है कि वास्तव में वो परचेजिंग पावर पैरिटी उनके यहाँ कितनी है। परचेजिंग पावर पैरिटी का एक सिंपल सा मैं कॉन्सेप्ट बता दे रहा हूँ। जैसे अमेरिका में एक किलो चीनी ग्राम, जो एक किलो चीनी है, एक किलो शुगर है, उसका मूल्य क्या है, एक किलो शुगर का वहाँ पे मूल्य है, हम मान के चल रहे हैं एक डॉलर है, ठीक है, वहाँ पे अमेरिका में एक डॉलर है। भारत में एक किलो चीनी का मूल्य कितना है, भारत में है चालीस रुपये किलो है, ठीक है, ये रुपए में है। तो ये, ये मान के चलती है परचेजिंग पावर पैरिटी कि जो भी आप सामान खरीद रहे हैं वो सामान है, यानी सामान से मतलब क्या है, मुद्रा तो अलग अलग हो सकती है लेकिन वो सामान का जो मूल्य है वो लगभग समान है। ये परचेजिंग पावर पैरिटी का सिद्धांत कुछ इस तरह से कार्य करता है। थोड़ा सा और हम यहाँ पर डीप में जाते हैं इसके बारे में। देखिए क्रय शक्ति जो तुल्यता है ये वाली, या क्रय शक्ति समानता जो है, ये डेवलप किसने की थी? एक आपके यूरोपीय अर्थशास्त्री हुए थे जिनका नाम था गुस्तान कैसल, नाम मैं लिख दे रहा हूं, गुस्तान कैसल हुए। इन्होंने क्रय शक्ति तुल्यता का सिद्धांत यहां पर प्रतिपादित किया है। इनका मानना यह था कि भाई इनका धारणा का यानी इनका जो मानना यह था यहाँ पर कि ये जो धारणा है वो इस नियम पर काम करती है कि बाजार जो है एक मूल्य के नियम पर काम करता है, यानी कि बाजार जो है, बाजार एक मूल्य के नियम पर यहाँ पर काम करता है, यानी कि समान वस्तुओं के जो मूल्य हैं विभिन्न बाजारों में समान होंगे। ऐसी इनकी एक कल्पना थी कि भाई जो समान वस्तुएं चीनी है, चीनी का मूल्य अमेरिका में भी समान होगा, भारत में भी समान होगा। तो समान तब होगा, समान तो तब होगा जब इन्हें एक साझी मुद्रा में मापा जाएगा। इनका मानना यह था कि ये समान तब निकल कर आएगा जब आप एक साझी मुद्रा, एक कॉमन मुद्रा में इन्हें मापेंगे, तब ये समान निकल कर आएगा। तो यहाँ पर ये सब चीज़ें क्या है, यानी कि हम यहाँ पर ऐसे करके आप देखेंगे जो एक्सचेंज रेट वगैरह है मुद्राओं का, वो इसके जरिए ही हम यहाँ पर कंपेयर करते हैं कि हम कितना खरीद पा रहे हैं, कितना सामान हम ले पा रहे हैं, उतना ही, यानी कि मान लीजिए एक डॉलर में हमारे यहाँ कितना सामान आ रहा है, अमेरिका में कितना आ रहा है, तो वो चीज़ ये दर्शाती है। तो ये आपकी परचेजिंग पावर पैरिटी यानी किसी मुद्रा के सही मूल्य को परिकलित करने की एक वास्तव में एक विधि है, और ये मुद्रा के बाजार विनिमय दर से भिन्न भी हो सकती है, ये आप जान लीजिए। तो यहाँ पर आपको मैंने यहाँ पर इसका बेसिक बेसिक कॉन्सेप्ट है वो समझा दिया है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर जीएनपी जीडीपी की तुलना में विस्तृत पैमाना है क्योंकि यह अर्थव्यवस्था की परिमाणात्मक के साथ साथ गुणात्मक तस्वीर भी पेश करती है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए ये इसलिए इंपॉर्टेंट है, पहली बात यह है कि यहाँ पर इसमें लिखा हुआ है कि परिमाणात्मक तो दे ही रहा है और गुणात्मक तस्वीर भी दे रहा है। गुणात्मक क्यों दे रहा है? यानी कि ये दर्शाता है कि एक देश के अंदर आपका जो मानव संसाधन है वो कितना ज़्यादा विकसित हुआ है। यानी कि मान लीजिए भाई हमारे हमारे भारतीय लोग जो है विदेशों में काम कर रहे हैं, तो ये क्या बात है, हमारे लिए गर्व की बात ही तो है, क्योंकि भारत में जो प्रतिभा है वो प्रतिभा जो है विदेशों में काम कर रही है, अपनी सेवा दे रही है, और ऐसे करके आय सृजन हो रहा है जिसके लिए, तो कहीं ना कहीं हमें गुणवत्ता का पता चल रहा है।
साथ ही साथ आपके देश की अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर छवि कैसी है, आपको लोग पहचानते हैं या नहीं पहचानते, आपका अंतर्राष्ट्रीय मेल मिलाप क्या है। अंतर्राष्ट्रीय मेल मिलाप आपका अच्छा होगा तो आपको विदेशी अनुदान वगैरह भी मिलेंगे, अच्छे खासे विदेशी अनुदान वगैरह भी मिलेंगे। तो कहीं ना कहीं ये कहीं ना कहीं हमारी एक अर्थव्यवस्था का परिमाणात्मक तो मूल्यांकन करता ही करता है, साथ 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 यहाँ पर ये गुणात्मक तस्वीर भी पेश करता है। अगला यहाँ बताया गया है, यह अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य में किसी भी अर्थव्यवस्था को अपने मानव संसाधनों, अपने अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के बारे में बताता है। यानी कि जो भी मैंने लाइन बताई थी कि आपके संबंध कैसे हैं, आपको अनुदान वगैरह कैसे मिल रहे हैं, आपके साथ कौन-कौन सी रियायतें दी जा रही हैं, तो ये इन सब चीज़ों की तस्वीर को ये पेश करता है। तो आपने यहाँ पर ये जीएनपी का कॉन्सेप्ट यहाँ पर अच्छे से समझ लिया है। अगली हेडिंग है जीएनपी में ही है, ये एनएनपी है, यानी नेट नेशनल प्रोडक्ट, यानी शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद या निवल राष्ट्रीय उत्पाद, इसके बारे में देखेंगे। तो जीएनपी जो है आपका, यानी सकल राष्ट्रीय उत्पाद है, इसमें से डेप्रिसिएशन यानी घिसावट को घटाने के बाद जो आय बचती है उसे ही अर्थव्यवस्था का हम क्या कहते हैं, निवल राष्ट्रीय उत्पाद कहते हैं। यानी एनएनपी बराबर जीएनपी माइनस घिसावट, या फिर एनएनपी बराबर जीडीपी प्लस विदेशों से होने वाली आय और माइनस घिसावट, यानी बात वही है। या या तो आप यहाँ पर इसको जो है एनएनपी को निकाल लीजिए, इसका सॉरी सॉरी जीएनपी निकाल लीजिए, या फिर ऐसे करके निकाल लीजिए, तो ऐसे करके आपको एनएनपी मिल जाएगा। तो एनएनपी जो है इसके विभिन्न उपयोग हैं। यहाँ पर पहली बात यह, एनएनपी के जरिए हम किसी अर्थव्यवस्था की जो है राष्ट्रीय आय निकाल सकते हैं, यानी नेशनल इनकम निकाल सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट रोल इसका यही है कि जो ये एनएनपी है यानी शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद है, इसके जरिए हम अर्थव्यवस्था की राष्ट्रीय आय कितनी है, सालाना स्तर पर राष्ट्रीय आय कितनी यहाँ पर हो रही है देश के अंदर, उसका हमें पता चल जाता है। दूसरी बात यहाँ बताई गई है, एनएनपी को देश की कुल आबादी से अगर भाग दे दें हम, तो हम प्रति व्यक्ति आय भी हमें पता चल जाती है कि देश में जितने रहने वाली जनसंख्या है उसमें प्रति व्यक्ति आय कितनी निकल कर आ रही है, ये भी हमें पता चल जाता है। ये एनएनपी के लाभ हैं। यानी एनएनपी से हमें एक तो राष्ट्रीय आय का पता चल रहा है, नेशनल इनकम का पता चल रहा है, साथ ही साथ प्रति व्यक्ति आय के बारे में भी पता चल रहा है। यानी अगर देश की कुल आबादी से भाग दे दें राष्ट्रीय आय को, तो हमें प्रति व्यक्ति इनकम कितनी आ रही है इसके बारे में भी पता चल जाता है। हालांकि ये पता चलना एक अलग बात है और लोगों को इनकम मिलना एक अलग बात है। यानी कि ये एक अनुमान पता चल जाता है कि हमारा जो जो जीडीपी है वो जीडीपी से हमारे लोगों की कितनी आय सृजित हो रही है, एक अनुमान लग जाता है हमें। वास्तविकता इससे कोसों दूर है, ये बात आप भी जानते होंगे। तो ये आपकी है शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद यानी कि नेट नेशनल प्रोडक्ट एनएनपी, और एनएनपी के बारे में भी आपने यहाँ पर देख लिया है। अगली हेडिंग है अब आपकी राष्ट्रीय आय की लागत और मूल्य। यानी हम यहाँ पर देखेंगे कि हम राष्ट्रीय आय जो निकालते हैं उसके लिए हम कौन सी लागत लें या फिर मूल्य लें। यानी राष्ट्रीय आय की गणना करते समय यह तय करना होता है कि कौन सी लागत पर आपको निकालनी है या फिर मूल्य के आधार पर आपको राष्ट्रीय आय निकालनी है। ये बात आपको तय करनी होती है। आपसे मतलब गवर्नमेंट तय करती है कि हमको यहाँ पर जो नेशनल इनकम है या राष्ट्रीय आय है इसकी गणना जो है लागत पर करनी है या फिर मूल्य पर करनी है। अब देखिए, आपको लागत और मूल्य तो एक जैसे लग रहे होंगे, लेकिन इनमें बहुत अंतर है। अगर हम अर्थशास्त्र के दायरे से सोचेंगे तो इनमें बहुत काफ़ी अंतर है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं लागत, कि लागत होती क्या है।
देखिए लागत जो है, लागत का वर्गीकरण हमने दो प्रकार से किया है। अर्थव्यवस्था में लागत को हमने दो प्रकार से रखा है। एक तो रखा है हमने कारक लागत यानी फैक्टर कॉस्ट जिसे हम कहते हैं, और दूसरा है बाजार लागत यानी मार्केट कॉस्ट। फैक्टर कॉस्ट में क्या आता है, निवेश की गई लागत जिसे उत्पादक उत्पादन प्रक्रिया के दौरान लगाता है। यहाँ पे एक एग्जांपल ले रहा हूँ, जैसे कि मैं बिस्किट बनाने वाली कंपनी है, यानी कि जो आप बिस्किट खाते हैं मॉर्निंग में यहाँ पे जो भी खाते हैं, तो बिस्किट बनाने के लिए क्या क्या चाहिए, रॉ मटेरियल चाहिए आपको, यानी कि मैदा चाहिए, आटा बोलते हैं, शुगर चाहिए, कुछ और इंग्रेडिएंट चाहिए, मशीनरी चाहिए उनको मिलाने वाली, एक आपको एक कह सकते हैं एक बेकरी चाहिए जहाँ पर बिस्किट को जो पकाया जाता है। तो ये क्या है, ये इन्वेस्टमेंट है जिसके जरिए बिस्किट तैयार हो रहा है, ठीक है। यानी कि मशीनरी वगैरह सब ये मिलाकर एक क्या है, एक एक जगह भी चाहिए, जगह से मतलब पूरा एक स्थान होना चाहिए जहाँ पर एक मैन्युफैक्चरिंग यूनिट लगी हो, जहाँ पर बिस्किट तैयार किया जाता है। तो ये क्या है, एक बिस्किट का पैकेट बनने में ये जो इतनी इतनी सारी इकाइयाँ, इतने सारे ये तत्व लग रहे हैं, ये वास्तव में फैक्टर कॉस्ट है, यानी ये कारक लागत है, ये निवेश की गई लागत जिसे उत्पादक उत्पादन प्रक्रिया के दौरान लगाता है, तो ये कारक लागत हुई। यानी ये चीज़ तो अब यहाँ से तो फाइनल प्रोडक्ट आपका क्या बन गया, बिस्किट बनकर तैयार हो गया, यानी कि यहाँ से आपका जो है बिस्किट जो है वो बनकर तैयार हो गया है फैक्ट्री में। अब बिस्किट मार्केट में भी जाएगा, बिस्किट मार्केट में जाएगा। अब बिस्किट यहाँ से फैक्ट्री से निकल दिया मार्केट के लिए। अब मार्केट के लिए अब निकलेगा तो ऑब्वियस सी बात है ट्रांसपोर्टेशन वाला चार्ज भी इसमें ऐड हो जाएगा, यानी कि जो किसी वाहन के जरिए या ट्रेन या जो भी मतलब साधन हो जिसके जरिए ये बाजारों तक पहुंच रहा है, ये ट्रांसपोर्टेशन चार्ज भी इस पर लगेगा। जीएसटी वगैरह भी लगेगा, यानी कि वस्तु और सेवा, वस्तु और सेवा कर वगैरह है, जीएसटी की कितनी दरें बिस्किट पर लगती हैं वो भी इस पर लगेंगी, ऐड होंगी, ये भी होगा। तो ऐसे करके बाजार लागत पर, यानी कि बाजार में ये चीज़ पहुंच जाएगी। जिस लागत पर वस्तु बाजार में पहुंचती है वो बाजार लागत होती है, मार्केट कॉस्ट होती है। तो ऐसे करके ये बाजार में पहुंच गई। अब ध्यान देने वाली बात यह है, ये लागत है दोनों, यानी एक तो एक यहाँ पर वस्तु को बनाने के दौरान जो हमारी लागत लग रही है वो, और वस्तु बनने के बाद फाइनल डीलर तक पहुंच रही है वो लागत, यानी ये बाजार लागत पर यहाँ पर पहुंच गई। अब बाजार लागत पर ये पहुंच गई है तो एक कॉमन सेंस की बात है, सोचने वाली बात है कि मान लीजिए एक बिस्किट का पैकेट यहाँ पर चार रुपये लग रही थी लागत, चार रुपये में बनकर तैयार हुआ और पाँच रुपये में ये यहाँ पर पहुंचा है, यानी पाँच रुपये पर पैकेट के हिसाब से यहाँ पर डीलर के पास बाजार में पहुंच गया है। अब भाई डीलर पाँच का पाँच रुपये में थोड़ी ना बेच देगा, वो भी तो कुछ इसमें कमाई करेगा, वो भी तो कुछ लगाएगा, कुछ अपने रुपए यहाँ पे लगाएगा, ऐड करेगा या नहीं करेगा। तो वो वास्तव में क्या होता है, फाइनल मूल्य होता है, वो वास्तव में क्या बनता है, प्राइस बनता है, जो प्राइस आपसे लिया जाता है, समझे। तो ये तो आपकी लागत लागत हो गई, फैक्टर कॉस्ट और मार्केट कॉस्ट हो गई। अब मूल्य पे आ जाते हैं। अगर हम अपने यहाँ पर एक नोट लगा हुआ है, यहाँ पर नोट की बात की गई है कि जनवरी 2015 से सीएसओ जो आपका है, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन जो है, इसके द्वारा राष्ट्रीय आय की गणना बाजार मूल्य पर की जा रही है, जो वास्तव में बाजार लागत पर ही है।
यानी पहले हमारे यहाँ क्या था, पहले हमारे यहाँ भारत की जो आधिकारिक तौर पर राष्ट्रीय आय की गणना जो होती थी वो कारक लागत पर होती थी। हमारे यहाँ पहले जो राष्ट्रीय आय की गणना पहले होती थी वो कारक लागत पर होती थी, यानी कि जो निवेश के दौरान किसी प्रोडक्ट के बनने के दौरान जो हमारी लागत लगती है उस पर हमारे यहाँ पहले गणना होती थी। लेकिन जनवरी 2015 से थोड़ा सा इसमें संशोधन किया गया और सीएसओ ने क्या किया है कि अब इसकी जो गणना है वो बाजार मूल्य पर कर दी, बाजार लागत पर नहीं की बल्कि बाजार मूल्य पर। सोचने वाली बात यह है, यहाँ पर लागत शब्द नहीं आ रहा है इसमें, मतलब यहाँ पर बाजार मूल्य आ गया। यानी कि हम यहाँ पर एक बात कर रहे हैं, जैसे मान लीजिए जो आपके प्रोडक्ट बनकर आया, बिस्किट बनकर आया, तो बिस्किट बड़े बड़े जो डीलर होंगे यहाँ पर, होलसेलर जिसे हम बोलते हैं, होलसेलर जिसे हम बोलते हैं, ठीक है, होलसेलर के गोदाम में पहुंच जाएगा बिस्किट, ठीक है, और होलसेलर से छोटे छोटे रिटेलर यहाँ से ले जाएंगे बिस्किट। तो होलसेलर यहाँ पर जो लागत तैयार करेगा कि भाई हमें इस पर इतना प्रॉफिट चाहिए, वो यहाँ पर बाजार मूल्य हो गया इनका, एक तरह से लगभग बाजार लागत के बराबर ही है ये। तो इस पर हमारे यहाँ अभी जो है वर्तमान में राष्ट्रीय आय की गणना की जा रही है। यहाँ पर एक चीज जो ऐड हो रही है मूल्य, उसे कहते हैं सकल मूल्य वर्धन, जिसे हम ग्रॉस वैल्यू एडिशन कहते हैं। तो इसमें उत्पाद कर वगैरह लग जाता है और ऐसे करके उत्पाद कर वगैरह लगने के बाद इसमें फिर बाजार मूल्य हमें ज्ञात होता है। यानी कहने का मतलब क्या है, जो बाजार तक पहुंचने में लागत लगी वो तो है ही है, अब वहां पहुंचने के बाद एक डीलर के ऊपर जो कर लग रहे हैं, डीलर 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 के ऊपर जो चार्जेस लग रहे हैं, जो गोदाम वगैरह का चार्ज वगैरह वो सब लगाकर इसमें वो सब चीज़ ऐड कर देता है। तो ऐसे करके यहाँ पर इसका ये ग्रॉस वैल्यू एडिशन इसमें हो जाता है। तो ऐसे करके हमें जो है बाजार मूल्य यानी ये वाला मूल्य हमें प्राप्त हो जाता है ग्रॉस वैल्यू एडिशन के जरिए, सकल मूल्य वर्धन के जरिए। देखिए समझने वाली बात बहुत आसान शब्दों में समझना आप कि कोई भी यहाँ पर उत्पादन की प्रक्रिया में या बिक्री की प्रक्रिया में लगा हुआ व्यक्ति है वो प्रॉफिट तो कमाएगा ही कमाएगा, कमाएगा, ऐसा थोड़ी ना कि अपना प्रॉफिट छोड़ देगा। भाई होलसेलर तक ये चीज़ पहुंची, बा, बाजार लागत पर होलसेलर के पास पहुंच गई, तो होलसेलर भी तो एक गोदाम तैयार करेगा जहां पर ये सामान रखेगा, उसका उस पर चार्ज लगेगा, टैक्स वगैरह भी भरेगा। ऐसा थोड़ी ना गवर्नमेंट का टैक्स छोड़ देगा, गवर्नमेंट का टैक्स भी लगेगा उस पर। तो ऐसे करके ये सारी चीज़ें उस पर जब लग जाएंगी तो ये सकल मूल्य वर्धन कर देंगे, यानी ग्रॉस वैल्यू एडिशन हो जाएगा यहाँ पर, यानी कि ये सब चीज़ों का टैक्स भी तो वो ऐड कर देगा अपनी प्रॉफिट निकालने के लिए। तो ऐसे करके हमें यहाँ पर ये बाजार मूल्य प्राप्त हो जाएगा। तो अब बात करते हैं मूल्य क्या होता है, यानी मूल्य यानी प्राइस। तो आय को हम यहाँ पर दो मूल्यों में हमने यहाँ पे डिवाइड कर दिया है, यानी कि जो फाइनल प्राइस है उसको हमने दो मूल्यों में डिवाइड कर दिया है। एक तो स्थायी है कांस्टेंट और दूसरा है चालू करंट, इनसे निकाला जाता है। स्थायी मूल्य के लिए मामले में हम मुद्रास्फीति जो है इसको पहले के किसी साल में स्थायी मान लेते हैं। मुद्रास्फीति मतलब क्या है, जो आप साल दर साल किसी वस्तु को खरीदते हैं उसमें जो मूल्यवर्धन होता है उसको हम मुद्रास्फीति के नाम से जानते हैं। मुद्रास्फीति का पूरा एक चैप्टर है, वहां पर हम और इसे डिटेल में पढ़ेंगे। अभी आप केवल इतना ही जान लीजिए क्योंकि इतना हमारे पास समय भी नहीं है, लेक्चर बहुत लंबा हो चुका है। तो यहाँ पर वही है, स्थायी मूल्य के मामले में मुद्रास्फीति को पहले के किसी साल में स्थायी माना जाता है, यानी कि जो आपका प्रोडक्ट है लगातार साल दर साल जो दरें बढ़ती हैं, जैसे मान लीजिए किसी समय में यानी कि सन 2019 में एक बिस्किट का पैकेट पाँच रुपए का था, ठीक है, 2020 में जो है ये आकर कितना का हो गया, साढ़े पाँच रुपए का हो गया, 5.5 का हो गया। तो ये यहाँ पर बताया गया है कि हम यहाँ पर एक आधार वर्ष मान लेते हैं, हम ये मान के चलते हैं कि 2019 में पाँच रुपए का बिस्किट का पैकेट था, इसी हिसाब से हमें इसकी आकलन करना है। वर्तमान में किसकी कितनी कीमत बढ़ गई है इसको हम नहीं देख रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये आधार वर्ष मान के चला है, तो इसको ये कांस्टेंट विधि बोलते हैं, यानी कि इसको मूल्य निकालने की कांस्टेंट विधि से हम बोलते हैं। वहीं वर्तमान मूल्य के लिए इसमें मुद्रास्फीति को जोड़ा जाता है, यानी मुद्रास्फीति का मतलब कितनी महंगाई बढ़ गई है, कितना प्रोडक्ट में महंगाई बढ़ गई है, वो भी इसमें ऐड कर लिया जाता है। और यह अधिकतम खुदरा मूल्य यानी एमआरपी जिसे हम बोलते हैं, मैक्सिमम रिटेल प्राइस, ये होता है। देखिए आपने पढ़ा होगा, आपने देखा भी होगा, किसी भी उत्पाद पर एमआरपी लिखा होता है। होता तो ये है कि कोई भी दुकानदार एमआरपी से कम पर ही सामान देगा, लेकिन ऐसा होता नहीं है। दुकानदार एमआरपी के एमआरपी में ही सामान देते हैं और बढ़ाकर देने की भी सोचते हैं। एमआरपी का मतलब क्या होता है, मैक्सिमम रिटेल प्राइस, कि मान लीजिए और ज़्यादा मूल्य वृद्धि हो जाती है, और ज़्यादा यहाँ पर लागत बढ़ जाती है या और ज़्यादा यहाँ पर चार्जेस बढ़ जाते हैं, तो आपको अधिकतम इतने रुपए में बेचना है। यानी कि मान लीजिए किसी प्रोडक्ट पर पचास रुपये लिखे हुए हैं, ठीक है, तो वो ये बता रहे हैं, अगर मान लीजिए लगातार मुद्रास्फीति बढ़ रही है, महंगाई बढ़ रही है और महंगाई बढ़ने से प्रोडक्ट का दाम भी बढ़ गया। अब जैसे मान लीजिए डीजल है, डीजल महंगा हो गया। अब डीजल महंगा होने की वजह से ट्रांसपोर्टेशन ट्रांसपोर्टेशन वाले जो है ये भी कहते हैं कि हम अपना जो किराया पहले भाड़ा चार हज़ार रुपये ले लेते थे, अब हम यहाँ पर पाँच हज़ार रुपये लेंगे। अब जो पाँच हज़ार रुपये में यानी एक हज़ार रुपये का जो भाड़ा एक्स्ट्रा बढ़ा है, तो ये कहीं ना कहीं तो ऐड होगा, तो कहीं ना कहीं जो ऐड होगा तो ऐसे करके मुद्रास्फीति भी बढ़ जाएगी, भाई बढ़ेगी कि नहीं बढ़ेगी, तो वही है यहाँ पर। तो ऐसे करके प्रोडक्ट वाले क्या होते हैं, यहाँ पर एक एमआरपी तय कर देते हैं कि भाई कितनी भी मुद्रास्फीति बढ़ जाए इतनी रेंज का तो रहेगा ही रहेगा, ठीक है, इतनी रेंज का तो ये रहेगा ही रहेगा, तो इसे हम एमआरपी कहते हैं। तो वही है यहाँ पर कि वर्तमान मूल्य के लिए इसमें मुद्रास्फीति को हम जोड़ देते हैं और ये अधिकतम खुदरा मूल्य यानी एमआरपी, मैक्सिमम रिटेल प्राइस ये होता है आपका, ठीक है। वैसे तो यहाँ पर यही होता है कि एमआरपी से कम पे खरीदा जाए, लेकिन एमआरपी के बराबर ही हमें चीज़ें मिलती हैं। तो ऐसे करके आपने देख लिया चालू कीमतों पर क्या होता है और आपकी जो कॉस्ट है, कॉस्ट पर कैसे निकाला जाता है, वो आपने यहाँ पर देख लिया है। यहाँ पर ऐसे करके आपका ये वाला जो है आय कैसे निकलती है वो आपने यहाँ पर समझ ली, आय का कॉन्सेप्ट क्या है वो भी आपने यहाँ पर समझ लिया है। और देखिए मैंने यहाँ पे पूरा अपना भरसक प्रयास ये किया है आपके माइंड में चीज़ें क्लियर हो जाएं, एग्जाम्पल भी लिए हैं। आगे यहाँ पर है राष्ट्रीय आय की संशोधित विधि। देखिए यहाँ पर यह दर्शाया गया है कि हमारे यहाँ जो सीएसओ है, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन है, इसने जो पहले कारक लागत पर आपके यहाँ राष्ट्रीय आय निकाली जाती थी उसमें परिवर्तन किया है। और अब यहाँ पर आय का आकलन जो देखेंगे आप, जो अभी अब आपको बताया था मैंने कि बाजार मूल्य पर निकाला जाता है, तो वही चीज़ें बताई गई हैं, यानी अभी यहाँ पर क्या क्या संशोधन किए हैं, क्यों किए हैं इसने, वो यहाँ पर बताया गया है। तो यहाँ बताया गया है कि केंद्रीय सांख्यिकी संगठन द्वारा जनवरी 2015 में राष्ट्रीय लेखा के नए और संशोधित आंकड़े जारी किए हैं और इसमें हमने दो परिवर्तन देखने को मिलते हैं। अब क्या कर दिया गया है कि 2004-5 को जो आधार वर्ष माना गया था पिछले साल वाले को, सॉरी पिछले साल बोल रहा हूँ, पहले वाला एक आधार वर्ष था हमारा 2004-5, अब इसे 2011-12 मान लिया गया है।
ग्यारह बारह कर दिया गया है। और ये जो आधार वर्ष हमने परिवर्तन किया है आधार वर्ष में, तो ये किया है हमने राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग यानी नेशनल स्टैटिस्टिकल कमीशन की अनुशंसा पर ही हमने किया है। और इसी ने राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग ने यह भी सलाह दी है कि आधार वर्ष आपको हर पाँच साल में बदलना है, आधार वर्ष आपको स्थिर नहीं रखना है बल्कि हर पाँच साल में संशोधन करना है। इसके हिसाब से इसकी अनुशंसा जो की थी इस हिसाब से दो हज़ार सत्रह अठारह किया जाना था, लेकिन अब तक दो हज़ार सत्रह अठारह हो नहीं पाया है, आधार वर्ष नहीं हो पाया है। अब देखिए आधार वर्ष का कॉन्सेप्ट मैं बता देता हूँ, आधार वर्ष का कॉन्सेप्ट होता क्या है एक सिंपल शब्दों में। देखिए गवर्नमेंट, कोई भी गवर्नमेंट ये होती है, हर गवर्नमेंट यही चाहती है कि हमारे ऊपर महंगाई को लेकर टीका टिप्पणी ना हो, हर गवर्नमेंट यही चाहती है। तो वो ये क्या करते हैं कि ये मान लेते हैं कि इस साल में कीमतें फिक्स हैं, यानी कि जो दो हज़ार चार पाँच का आंकड़ा चल रहा था इसका मतलब क्या था कि जैसे दो हज़ार चार पाँच में यहाँ पर आटे का प्राइस बारह रुपये होगा, मुश्किल से बारह रुपये ही होगा आटे का, अब वर्तमान में बीस रुपये पहुँच गया है। वर्तमान में लगभग आटा जो है बीस रुपये किलोग्राम बिक रहा है। मैं एक अमूमन फुटकर रेट बता रहा हूँ आपको। तो यहाँ पर ये क्या करते हैं, ये अर्थशास्त्री जो होते हैं या फिर जो भी आपका लेखा निकाला जाता है फाइनली, तो वो दो हज़ार चार पाँच की कीमतें ले लेते हैं कि बारह रुपये के हिसाब से आटा बिक रहा है। तो ऐसे करके ये जीडीपी तैयार की जाती है। ये इसके पीछे एक बहुत बड़ा लॉजिक ये होता है, गवर्नमेंट, कोई भी गवर्नमेंट हो, अपने यहाँ की जो आर्थिक तरक्की है या अपने यहाँ जो आर्थिक कमियाँ हैं वो दबाने के उद्देश्य से इस तरह की जो, जो स्थायी कीमतें लेती हैं, ताकि उनके ऊपर उंगली ना उठ पाए कि भाई कीमतें इतनी ज़्यादा बढ़ गई, महंगाई इतनी ज़्यादा बढ़ गई है, मुद्रास्फीति इतनी ज़्यादा ऊपर हो गई है, उनके ऊपर कीमत न, उनके ऊपर उंगली ना उठ पाए, इसलिए ये आधार वर्ष वाला कॉन्सेप्ट चल रहा है। फिलहाल इसको चेंज करने की बात चल रही है कि आधार वर्ष न लेकर अब स्थायी रूप से जो है पिछली साल के आंकड़े लीजिए। यानी अब ये बात चल रही है वर्तमान सरकार में कि आप जो आधार वर्ष का कॉन्सेप्ट था जिसमें आठ आठ साल पुराना हम आधार वर्ष मान के चलते थे कि इस, इस आधार वर्ष में कीमतें स्थिर होंगी, उससे क्या होता था हमें एक्यूरेट आंकड़े नहीं मिलते थे और हम जो अर्थव्यवस्था में सुधार लाना चाह रहे थे वो सुधार भी नहीं आ पाते थे। हकीकत बात है भाई, ग्यारह बारह के आंकड़े 2020 में अंतर कितना आ गया है भाई। भाई दो हज़ार ग्यारह बारह में एक, एक एग्जाम्पल के तौर पे मान के चलिए कि उस समय आटा पंद्रह रुपये किलो मिल रहा था, अब आटा की कीमत अभी बाईस रुपये किलो हो गई, अब आप पंद्रह रुपये के हिसाब से अनुमान निकाल रहे हो जीडीपी का, तो ये कहाँ की बात हुई? ये तो इसका मतलब ये हुआ गवर्नमेंट अपने आप को बचाने की कोशिश कर रही है। तो यहाँ पर इस वजह से अब सलाह ये दी गई है कि आप अब पिछले साल के आंकड़े लीजिए, जैसे दो हज़ार इक्कीस आ गया तो आप दो हज़ार उन्नीस बीस के आंकड़े उठा लीजिए, तो आपको सटीक एक जानकारी मिल जाएगी। यानी मान लीजिए आप इस साल की कीमतें तय नहीं कर पा रहे हैं तो पिछले साल वाली जो कीमतें रही हैं वो आप उठा लीजिए, तो आपको जो एक्यूरेट आंकड़े मिल जाएंगे और आपको सुधार क्या करने हैं वो आप सुधारों की रणनीति भी बना पाएंगे। तो अब आप आधार वर्ष वाला कॉन्सेप्ट समझ गए होंगे, I hope, मैं यही आशा करता हूँ आधार वर्ष का कॉन्सेप्ट समझ गए होंगे, वरना आधार वर्ष के बारे में आगे भी काफ़ी बार चर्चा होगी तो हम क्लियर कर लेंगे आधार वर्ष को और डिटेल में, वैसे मैंने यहाँ पर समझा दिया है। तो यहाँ पर इसने अनुशंसा ये कि हर पाँच साल में संशोधन किया जाए, लेकिन संशोधन हो नहीं पाया। ये ऐसा क्यों किया गया, इसके लिए बताया गया है कि राष्ट्रीय लेखा की गणना की कार्यप्रणाली में संशोधन कर अंतर्राष्ट्रीय मापदंड के अनुरूप राष्ट्रीय लेखा दो हज़ार आठ के उपाय की पूर्ति की गई है। यानी कि जो इंटरनेशनल जो आपकी अंतर्राष्ट्रीय संगठन है संगठन है, अंतर्राष्ट्रीय मापदंड है या अंतर्राष्ट्रीय जो प्रणालियां हैं जिनके द्वारा हम इनके सदस्य बने हुए हैं, वो लगातार अनुशंसा यही करते हैं कि नवीनतम आंकड़े लगाए जाएं। नवीनतम आंकड़े लगाकर आप अपनी जीडीपी का आंकलन तैयार करें ताकि एक तुलनात्मक अध्ययन के लिए एक सटीक अनुमान आपको मिल पाए, समझे। तो ये इस वजह से इनके दबाव में आकर ये आधार वर्ष चेंज किया गया और आधार वर्ष दो हज़ार ग्यारह बारह किया गया है। हालांकि इसके हिसाब से तो आधार वर्ष नया करना था, दो हज़ार सत्रह अठारह का करना था, लेकिन दो हज़ार सत्रह अठारह अभी हो नहीं पाया है, ये आप समझ लीजिए। अब यहाँ पर बताया गया है कि आधार वर्ष में जो संशोधन हुआ है और संशोधन में शामिल किए गए प्रमुख फेरबदल कौन कौन से हैं, बताया गया है आधार वर्ष में संशोधन करने के बाद कौन कौन से फेरबदल हैं। तो वर्तमान में विकास को स्थिर बाजार मूल्यों पर सकल घरेलू उत्पाद द्वारा मापा जाता है, यानी हमारे यहाँ जो जीडीपी, हमारे यहाँ जो अभी निकाला जाता है, राष्ट्रीय आय हमारे यहाँ निकाली जाती है स्थिर बाजार मूल्य, यानी हम बाजार मूल्य जो है हमारा उसको स्थिर कांस्टेंट मान लेते हैं, यानी एक आधार वर्ष लेकर बाजार मूल्यों को स्थिर मान लेते हैं और जीडीपी के जरिए निकालते हैं, यानी हम ना तो जीएनपी निकालते हैं, ना तो एनएनपी निकालते हैं, ना एनडीपी निकालते हैं, हम जीडीपी निकालते हैं यहाँ पे डायरेक्ट, ठीक है। इन सकल घरेलू उत्पाद में हम मापते हैं अपनी आर्थिक जो राष्ट्रीय आय है उसको जीडीपी में हम मापते हैं। सेकंड है, जोड़े गए सकल मूल्य का क्षेत्रवार अनुमान अब कारक लागत के स्थान पर मूल कीमतों पर किया जाता है, यानी कि यहाँ पर जो बेस प्राइस कितना है, यानी मूल कीमतें कितनी हैं, उसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पर क्षेत्रवार अनुमान लगाते हैं। यानी सकल मूल्य का क्षेत्रवार अनुमान हम हर क्षेत्र का, हर सेक्टर का अनुमान जो हम लगाया जाता है, मैंने आपको बताया था कि जीडीपी का अनुमान में मेनली आपके आठ सेक्टर लिए जाते हैं, तो हर सेक्टर का जो क्षेत्रवार अनुमान है ये कारक लागत पर ना लगाकर, फैक्टर कॉस्ट पर ना लगाकर हम जो मूल कीमतें हैं यानी बेस प्राइस जो बन रहा है, बेस प्राइस में भी थोड़ा सा वही डिफरेंस आ जाता है थोड़ी सी, और जो कंपनी लेवल पर फाइनल प्रोडक्ट तैयार होता है वहाँ पर जो टैक्स वगैरह और जुड़ जाते हैं, वो सब चीज़ें को मिलाकर हम यहाँ पर इसको मूल कीमतें बोल सकते हैं, ठीक है। यानी एक तरह से बाजार कारक के समान ही है ये। तो ऐसे करके ये आपका यहाँ पर आपका निकाला जाता है। अब मूल कीमतों पर आपका जीवीए यानी ग्रॉस वैल्यू एडिशन कैसे निकाला जाएगा, इसका फॉर्मूला बताया गया सीई प्लस ओएस या एसआई प्लस सीएफसी प्लस उत्पाद कर माइनस उत्पादन छूट। सीई का मतलब होता है कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय, कर्मचारियों की क्षतिपूर्ति। ओएस का मतलब होता है ऑपरेटिंग सरप्लस यानी परिचालन अधिशेष कितना है। एमआई का मतलब मिक्स्ड इनकम यानी कि मिश्रित आय। CFC consumption of fixed capital, अचल पूंजी का उपभोग। तो ऐसे करके आपका मूल कीमतों पर जीवीए निकल आता है, यानी सकल मूल्य वर्धन आपका यहाँ पर निकल आता है मूल कीमतों पर यानी बेस प्राइस पर। कारक लागत पर आपका जीवीए जो निकलता है उसका फॉर्मूला दिया हुआ है, मूल कीमतों पर जीवीए माइनस उत्पादन कर प्लस उत्पादन छूट। उत्पादन कर कौन कौन से हैं और उत्पादन छूट क्या क्या है, तो वो यहाँ पर बताया गया है। देखिए उत्पादन कर कौन कौन से होते हैं, जैसे भू राजस्व हुआ, स्टाम्प हुआ, पंजीयन शुल्क हुआ, व्यवसायिक कर हुए, ये उत्पादन कर हैं, ठीक है। उत्पाद कर कौन कौन से होते हैं, जैसे आपका बिक्री कर, सेवा कर, आयात निर्यात शुल्क, ये सब उत्पाद कर हैं। इनके बारे में हम आगे चल के डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। ये उत्पादन लिख गया है, ये सॉरी उत्पादन छूट ही है ये, यहाँ पर मैं गलती से काट दिया है मैंने, ये उत्पादन छूट ही है यहाँ पर, ठीक है।
जीडीपी कैसे निकलती है इसमें? समेशन मूल कीमतों पर जीबीए, मूल कीमतों पर जीबीए हम लेके चलते हैं, उत्पाद कर लगाते हैं और उत्पाद के दौरान जो सब्सिडी यानी छूट मिली है उसको इसमें से घटा देते हैं। ऐसे करके हमें यहाँ पर जीडीपी मिल जाती है। हालांकि मैंने ये अतिरिक्त तौर पर यहाँ पर ये लिख दिए हैं फॉर्मूले, आपको फॉर्मूले की जरूरत नहीं है। पहली बात समझ लीजिए, आप ना तो अकाउंटेंट हैं तो जो आपको ये निकालना पड़े, आपको केवल जो मोटा मोटा अनुमान है, मोटा मोटा यहाँ पर जो किस चीज़ पर जीडीपी का आकलन किया जाता है वो चीज़ आपको यहाँ पर मोटा मोटा कॉन्सेप्ट यहाँ पता चल गया है। ठीक है, तो आप इतना टेंशन ना लेंगे सर ये फॉर्मूला भी याद करना है, नहीं, फॉर्मूला तो मैंने लिख दिया है क्योंकि कुछ लोग आपके चैनल पर ऐसे भी हैं उनकी डिमांड आती है सर फॉर्मूला लिखा था, फॉर्मूला आपने बताया नहीं, तो फॉर्मूला का प्रयोग हम हमें कोई ज़रूरत नहीं है, ना तो हम अकाउंटेंट हैं ना ही हम कोई अर्थशास्त्री हैं जो फॉर्मूला लगाकर हम जीडीपी निकालेंगे। तो हमारे लिए केवल हम जो थ्योरेटिकल पार्ट है यानी हम एक मूल संकल्पना जो है वो समझ जाएं, ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप मूल संकल्पना आप समझ चुके हैं। आगे बढ़ते हैं। अब जो जीबीए है और जीडीपी है इसकी तुलना की गई है, यानी कि जीबीए का मतलब ग्रॉस वैल्यू एडिशन, ठीक है, सकल मूल्य वर्धन, और जीडीपी का मतलब आप जानते होंगे जो ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट है, इसके बारे में यहाँ पर आपको जो तुलना करनी है। यहाँ पर आर्थिक वृद्धि जो भी होती है हमारी, आर्थिक वृद्धि का अनुमान लगाने के लिए हम दो प्रमुख विधियों का इस्तेमाल करते हैं। इसमें भी हम एक तो मांग पक्ष देखते हैं और दूसरा आपूर्ति पक्ष के द्वारा हम अनुमान लगाया जाता है। यानी आर्थिक वृद्धि जो हमारी हो रही है इसका अनुमान लगाने के लिए दो प्रमुख विधियां हैं। एक तो हम मांग पक्ष की विधि देखते हैं और दूसरा सप्लाई, यानी डिमांड, जो आपकी मांग आ रही है, जहां से जो डिमांड आ रही है उसके बारे में, ठीक है, और सप्लाई के बारे में जो आर्थिक वृद्धि का अनुमान लगाया जाता है, तो इन दोनों पक्षों को हम देखते हैं। अब जो आपूर्ति विधि है यानी कि जो आपकी डिमांड वाली विधि है इसको देखते हैं। इसके अंतर्गत आर्थिक क्षेत्र को जोड़कर सकल वर्धित मूल्य यानी ग्रॉस वैल्यू एडिशन का अनुमान लगाया जाता है। यानी इस आर्थिक क्षेत्र को हम यहाँ पर जोड़ लेते हैं, यानी कि यहाँ पर ये आपूर्ति है, इसकी आपूर्ति विधि वाली जो है इसमें क्या करते हैं हम, जो आपकी विविध आर्थिक क्षेत्र जैसे होते हैं आपके, मान लीजिए कृषि हुआ, उद्योग हुआ, सेवाएं वगैरह हुई, इन सबको जोड़कर आपका वैल्यू एडिशन यहाँ पर निकल आ जाता है। यानी आप सकल वर्धित मूल्य आप यहाँ पर निकाल पाते हैं। ऐसे करके आप सकल वर्धित मूल्य यहाँ पर आप निकाल पाते हैं। मांग विधि में क्या होता है, देखिए मांग विधि के अंतर्गत सकल घरेलू उत्पाद जो है आपकी, इसकी गणना अर्थव्यवस्था में किए गए जितने भी व्यय हैं, जितने भी आपने एक्सपेंडिचर खर्च कर लिए हैं, जितना भी आपने खर्चा किया है उत्पाद को बनाने में, उन सबको जोड़कर आप इसकी गणना करते हैं। यानी कि आप कह सकते हैं कि अर्थव्यवस्था में जो व्यय होते हैं उनको इसमें से निकालकर आप मांग विधि पर ये प्राप्त करते हैं। यानी कि जो डिमांड विधि पर यानी मांग विधि पर देखिए चार तरह के एक्सपेंडिचर होते हैं अर्थव्यवस्था में, चार तरह के अर्थव्यवस्था में व्यय के स्रोत एक्सपेंडिचर हैं। एक तो निजी उपभोग है यानी कि आपका कंजम्पशन है, ठीक है, इसके अलावा सरकारी खर्च हैं, व्यवसाय जगत के जो खर्च हैं, निवल निर्यात यानी कि जो आप नेट एक्सपोर्ट कर रहे हैं, विदेशों को सामान एक्सपोर्ट कर रहे हैं, तो ऐसे करके आपके यहाँ पर ये पता चल जाते हैं आपके एक्सपेंडिचर कितने खर्चे आपके निकल कर आ रहे हैं। तो ऐसे करके यहाँ पे मांग विधि यहाँ पर लग जाती है। तो ऐसे करके मांग विधि के अकॉर्डिंग यहाँ पर जीडीपी की गणना होती है, ठीक है।
देखिए यहाँ पर ये सब डिफरेंस बताया गया है कि जीवीए और जीडीपी की तुलना कैसे करेंगे, यानी कि जो ग्रॉस वैल्यू एडिशन वाला कॉन्सेप्ट है, अगर जीडीपी से उसकी तुलना कर रही हो तो हम ये कैसे करके चलेंगे, ये बताया गया है। हालांकि इतना डीपली हमें जाने की जरूरत नहीं है, हम जीडीपी तक का कॉन्सेप्ट समझ गए वही हमारे लिए काफ़ी है। जीवीए का कॉन्सेप्ट ही मैंने आपको अभी पिछली स्लाइड में आपको क्लियर कर दिया था, जीवीए वाला ये वाला यहाँ पर हो गया था आपके माइंड में क्लियर, ठीक है। जीवीए कैसे निकलता है वो भी मैंने आपको बता दिया था। तो यहाँ पर वही जीबीए जीडीपी का कॉन्सेप्ट बताया गया है कि जीबीए और जीडीपी में डिफरेंस कितना है। जीडीपी अर्थव्यवस्था का तुलनात्मक अध्ययन के लिए उपयोगी है, वहीं जो जीबीए है यानी सकल मूल्य वर्धन वाली विधि है, इसके माध्यम से जो अर्थव्यवस्था के सेक्टर हैं, डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर हैं, जैसे आपका प्राकृतिक संसाधन वाले सेक्टर हैं या फिर आपके और भी हैं IT sector वगैरह हैं, बड़े बड़े सेक्टरों का हम जो है तुलनात्मक अध्ययन कर पाते हैं। जीडीपी के माध्यम से तो हम किसी देश की इकोनॉमी का दूसरे देश की इकोनॉमी से अध्ययन कंपेयर कर पा रहे हैं, वहीं जीबीए वाली जो सकल मूल्य वर्धन वाली विधि है, इसके जरिए एक सेक्टर का यानी एग्रीकल्चर सेक्टर का हमें मान लो IT sector से कंपेरिजन करना है तो हम वो जीबीए के माध्यम से करते हैं, ठीक है। तो ये यहाँ पर बताया गया है जीबीए और जीडीपी की तुलना में। आगे है ये बताया गया है निश्चित आधार और श्रृंखला आधार विधियां, ये भी आपकी जीडीपी मापन की विधियां हैं, यानी कि हम कह सकते हैं फिक्स्ड बेस और चेन बेस मेथड है। तो पहले आपका जो जीडीपी का आकलन होता था वो निश्चित आधार विधि के द्वारा होता था, जिसमें हम एक आधार वर्ष मान लेते थे, जैसे हमारा आधार वर्ष 2011-12 है, इसको आधार वर्ष मान लिया और ऐसे करके जीडीपी का आकलन किया। लेकिन लगातार अंतर्राष्ट्रीय संगठन भी दबाव बनाए हुए हैं कि ये ये तरीका है गलत है, क्योंकि 2011-12 में जो कीमतें थीं वो बहुत कम थी, अब कीमतों में मूल्य कीमतों में वृद्धि हो चुकी है, मुद्रास्फीति बढ़ चुकी है। तो यहाँ पर क्या है, भारत सरकार द्वारा वर्तमान में जीडीपी के आकलन के लिए निश्चित आधार विधि की जगह श्रृंखला आधार विधि के उपयोग में लाने का विचार किया जा रहा है, यानी अभी अप्लाई नहीं हुआ है, गवर्नमेंट विचार कर रही है कि अब श्रृंखला आधार विधि इस्तेमाल करें। यानी कि श्रृंखला आधार विधि का कॉन्सेप्ट क्या है, इस नई विधि में किसी वर्ष की जीडीपी की आधार वर्ष की जगह पिछले वर्ष की तुलना की जाएगी, यानी हम आधार वर्ष वाली कीमतें नहीं लेके चलेंगे, हम पिछले साल जो कित, कितनी क्या क्या कीमतें रही हैं प्रोडक्ट की, वो कीमतें हम यहाँ पर लेके चलेंगे और ऐसे करके यहाँ पर जीडीपी निकालेंगे। तो सरकार कोशिश ये कर रही है कि जो पुराने वाले आंकड़े चल रहे थे, पुराने वाली तकरीब तरकीबें चल रही थी, उनको हटाकर अब श्रृंखला आधार विधि के जरिए हम जीडीपी का आकलन करें। इसके द्वारा अर्थव्यवस्था में होने वाले संरचनात्मक बदलावों को जल्दी शामिल कर पाना संभव हो पाता है। बिल्कुल सही बात है। अब देखिए हर साल कितनी महंगाई बढ़ रही है, मुद्रास्फीति कितनी ऊपर जा रही है, ये आपको तत्काल पता चल जाएगा। तो आप सरकारें जो होंगी वो प्रभावी कदम उठा पाएंगी। अब आप एक अनुमान लगाइए 2011-12 के अकॉर्डिंग जीडीपी निकलती आ रही है, निकलती आ रही है। अब क्या पता कि 10 साल में क्या क्या बदलाव हो गए हैं, कोई आंकड़ा पता नहीं चल पा रहा है क्योंकि पुराने आंकड़े हैं। तो जब नए आंकड़े होंगे, नवीनतम आंकड़े होंगे, तो सरकारें भी काम कर पाएंगी, आपको भी पता चल पाएगा कि हमें क्या करना है, कैसे हम जो बदलाव हो रहे हैं उन बदलावों को कैसे हमें नियंत्रित करना है, लोगों को क्या क्या राहत देनी है, वो सरकार को भी पता चल पाएगा। तो इसलिए कहीं ना कहीं श्रृंखला आधार विधि जो गवर्नमेंट अपनाने की सोच रही है, या गवर्नमेंट अभी तो अपनाई नहीं है, जब तक मैंने वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तब तक तो अभी अपनाई नहीं है, ये बाद में अपना ले तो बेहतर बेहतर ही होगा, आप लोगों के लिए बेहतर होगा, देश की इकोनॉमी के लिए भी बेहतर होगा। तो यहाँ पर ये आपने पॉइंट समझ लिए हैं, निश्चित आधार और श्रृंखला आधार विधियाँ।
अगली हेडिंग है आर्थिक सांख्यिकी की स्थायी समिति, standing committee on economic statistics. ये जो समिति है आपकी आर्थिक सांख्यिकी पर स्थायी समिति, इसका गठन जो हुआ है वो 28 दिसंबर 2019 को सांख्यिकी और कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय के द्वारा किया गया है। तो ये जो है स्टैटिस्टिक्स पर समिति जो है 28 सदस्यीय समिति है, इसका गठन इन्होंने किया है, ठीक है। समिति का उद्देश्य क्या है? सरकार के डेटा में सुधार करना है और अध्यक्षता यहाँ पर एक प्रमुख सांख्यिकीविद कर रहे हैं प्रणब सेन, इसकी अध्यक्षता कर रहे हैं। तो ये काम इसका यही सौंपा गया है कि आपको ये तमाम जो चीज़ें हैं इनके आंकड़ों यानी कि जो अर्थव्यवस्था से जुड़े हुए विभिन्न सेक्टर हैं उनके आंकड़ों की छानबीन करनी है और ऐसे करके यहाँ पर ये बनाई गई है आर्थिक सांख्यिकी स्थायी समिति और उन आंकड़ों के आधार पर आपको नई तरकीबें, नए सुधार सुझाने हैं, इसलिए यह समिति बनाई गई है। तो ऐसे करके हमारा ये चैप्टर यहाँ समाप्त हो जाता है। आई होप आपको चैप्टर का जो मूल कॉन्सेप्ट है वो समझ में आया होगा। देखिए मैंने मूल कॉन्सेप्ट पे विशेष फोकस किया है, बाद में तो आपकी जो नवीनतम जो किताब है उसमें तो कोविड का प्रभाव क्या रहा है, एक अनुमान क्या रहा है अर्थव्यवस्था का, वो हमारे लिए पढ़ना इतना ज़्यादा उचित नहीं है। उसका रीजन मैंने बताया था, क्योंकि अर्थव्यवस्था आपकी एक करंट का विषय है, यानी अर्थव्यवस्था एक डायनामिक स्टैटिक पोर्शन तो है ही है, इसमें अवधारणाएं प्रिंसिपल तो स्टैटिक है ही है, लेकिन ये मोस्टली डायनामिक विषय है। अब आप यहाँ पर पुराने वाले अनुमान पढ़ें, पुराने वाले आंकड़े मैं आपको पढ़ा दूँ और अभी आपके नवीनतम आंकड़े चल रहे हैं तो वो आपको सामंजस्य नहीं बैठेगा। तो यहाँ पर इसलिए मैंने वो पोर्शन हटा दिया है। जो मूल मूल बातें थी वो आपके माइंड में जीडीपी की अवधारणा, जीएनपी की, ये सारी अवधारणाएं आपकी माइंड में क्लियर हो गई हैं और आप अपना समझ भी आपकी विकसित हो गई है कि जीडीपी कैलकुलेट कैसे होती है, लागत कौन सी लगाते हैं, मूल्य कौन सा लगाते हैं, ये चीज़ें आपके माइंड में अच्छे से क्लियर हो गई हैं। और गवर्नमेंट जो आधार वर्ष क्यों चुना है, आधार वर्ष और आधार वर्ष के अलावा आधार वर्ष को चेंज करने की बात क्यों चल रही है, श्रृंखला आधार विधि अपनाने की बात क्यों चल रही है, वो भी मैंने उसका यहाँ पर आपके जिक्र कर दिया है। तो आप लोगों को अब वीडियो पसंद आया हो तो आप लोग इसे लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। देखिए मेरी आप लोगों से उम्मीद यही है कि इस वीडियो को लाखों लोगों तक आपको पहुंचाना है, क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं और ये बात मैं भी जानता हूं, यूट्यूब पर एक सिंगल वीडियो हिंदी में नहीं है Ramesh Singh के ऊपर, सिंगल वीडियो नहीं है, सारे वीडियो अंग्रेजी में आपको मिलेंगे और भी चैनलों ने डाले हुए हैं, हिंदी में एक भी वीडियो नहीं है। तो मेरा मानना यह है कि हिंदी भाषी जितने भी अभ्यर्थी हैं, जितने भी यूपीएससी की तैयारी करने वाले अभ्यर्थी हैं, उन तक ये वीडियो अवश्य पहुंचना चाहिए, ताकि उनकी तैयारी में उन्हें आसानी हो, समझ उनकी विकसित हो और आसानी से वो इस विषय को जो अध्ययन कर पाएँ। क्योंकि एक इकोनॉमी को सबसे टफ विषय माना जाता है, यानी बहुत ही कम अभ्यर्थी जो ऐसे होते हैं यूपीएससी की तैयारी के दौरान जो इकोनॉमी में इंटरेस्ट दिखाते हैं। मोस्टली अस्सी फीसद जो अभ्यर्थी हैं इस विषय से दूर चले जाते हैं। ये मैंने अब तक अपने कैरियर में, अपने जो है आपको पढ़ाने वाले टीचिंग कैरियर में मैंने ये पाया है, अस्सी फीसद स्टूडेंट इसे विषय को पसंद नहीं करते हैं। तो मेरा मानना ये है कि आप उन अस्सी परसेंट अभ्यर्थियों के पास इस विषय को पहुंचाइए ताकि उनकी भी समझ इस विषय को लेकर क्लियर हो पाए और वो भी एग्जाम में इस विषय से रिलेटेड प्रश्नों को हल कर पाएँ, ताकि उनका प्रीलिम्स वगैरह छूटे ना और मेंस में भी अच्छे से आंसर राइटिंग कर पाएँ। तो आई होप आपको लेक्चर पसंद आया होगा। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद।